हाँ वे बच्चों जन्दी से बताइए क्या आडियो और वीडियो पूरी तरह से खिलिया है क्या मैं प्रॉफर सुनाई और दिखाई दे रहा हूं यदि सुनाई और दिखाई दे रहा हूं तो फिर तो फिर आज थर्मोडाइनमिक्स का भय है आज थर्मोडाइनमिक्स में आपकी महारत हासिल कराने की मैं कोसिस करूंगा मैं कोसिस करूंगा की चार से पांच घंटे में या छे घंटे में आप थर्मोडाइनमिक्स पूरा का पूरा सीख जाएं पूरा का पूरा सीख जाएं औ उसके टफ से टफ इजी से इजी कोशन कर पाएं पहले पस यह बता दीजे क्या और वीडियो क्लियर है सभी लोगों को मैं दिखाई और सुनाई दे रहा हूं कि नहीं यस यस ऑडियो और वीडियो यदि किलियर है जैसा कह रहे हो आप लोग तो बटा इस्टार्ट करते हैं क्या इस्टार्ट करना है कैसे करना है पहले कुछ रूल साफ रेगुलेशन बता देतों देखो आप कुछ घंटों में पूरा फर्मोडायमिक सीख जाएंगे मगर इसमे गंटे मैं आपके साथ रहूंगा यदि आप चार गंटे मेरे साथ लगातार बैठते हैं ठीक है तो पक्का है कि थर्मोडायमिक्स आपको आ जाएगा पहला पॉइंट दूसरा पॉइंट ये ध्यान नक्येगा ऐसा नहों कि आप 9 बज गया 10 बज गया तो सोने की और भाग सपना है वो अकेले आपका सपना नहीं है आपके माबाप का भी सपना है आपके भाई बहन का भी सपना और साथ साथ में वो सपना मेरा भी है क्योंकि ये जो सब को चला है कि यार इतना सारा कुछ आपको यूटूब पे कराया जा रहा है और इस लेक्चर के पीछी है किसी लेक्चर के पीछे दो तीन घंटे की पीपीटी वर्क होता है कि इतने कम समय में पूरा लेक्चर अच्छे से पढ़ाना है कोई भी चीज छूटने न पाए कोई भी चीज छूटने न पाए हर चीज का हर तरह का कोश्चन हो जाए तो उसके लिए पीपीटी बनाना और फिर sequence दिमाग में set करना ही इसमें time लगता है और यह सब सिर्फ आपके लिए किया जाता है तो जुम्मेदारी आपकी भी है जुम्मेदारी मेरी भी है यदि उस selection के gate तक अंदर जाना है यदि आपको select होना है तो यार दोनों को मैनद करनी पड़ेगी तो आपको लगातार chapter के साथ जुड़े रहना है एक कॉपी ले लिजिए पैन ले लिजिए पानी की बोटल ले लिजिए और अपने सपनों पर अपने जुनून पर आ जाईए और इस पूरे chapter को अच्छे से करते है ठीक है कुछ और बाते बता देता हूँ यह one-sort thermodynamics का है थर्मो कमिष्टी का one-sort एक अलग one-sort में आएंगे वो one-sort छोटा हुगा धाई से तीन घंटे के आसपस उसमें सब कुछ हो जाएगा थर्मो कमिष्टी वाला part आज thermodynamics का one-sort है ठीक है thermodynamics का one-sort है दूसरा point जब तक thermodynamics का one-sort आप देखोगे उसके तीन दिन तक बस एक काम और करते रहना कि thermodynamics की notebook को revise करते रहे जितना मैं कराऊंगा हां हां बिलकुल promise तो कर रहे हूं मगर यह promise निभाना भी पड़ेगा कि हां सार ठीक है ढटे रहेंगे आपके साथ तो thermodynamics की notebook का revision 2-3 दिन तक लगातार करते रहेगा ठीक है ना लगातार 2-3 दिन तक notebook का revision करते रहेगा हां आजव पुनि बाते कम करेंगे पढ़ाई ज्यादा करेंगे ठीक है आप भी पढ़ाई पर फोकस रखेंगे हम भी पढ़ाई पर फोकस रखेंगे बाते कम पढ़ाई ज्यादा हां तो जोस आई है यदि जोस आई है तो जल्दी से आप दिल बना दे थमसब बना दे इसमाईली बना दे य रो यह करके इस चैप्टर पर चलते हैं अब पूरा चैप्टर खतम करेंगे मिलकर कोश्चन करेंगे और त्योरी करेंगे एक त्योरी पढ़ाई जाएगी और एक पूरा चैप्टर कोई भी देख सकता है 11 class application भी देख सकता तो कोई भी बच्चा देख सकता है ठीके चूचरो सटाट करें तेयार हो सब लोग एक गुट मैं आ जाओ चलो इस्क्राज करते हैं तो देखो या सबसे पहले थर्मोडाइनमिक्स में करते क्या है तो क्या होता है थर्मोडाइनमिक्स कोई बच्चा बता सकता है कि थर्मोडाइनमिक्स का मतलब क्या है बताओ तो देखूITHर्मोग डायनमिक्स का मतलब क्या होता है आपके chapter का नाम है thermo और फिर है dynamics फिर है dynamics इतका मतलब क्या होगा है गौर से दिखूँ थर्मोग का मतलब है.. contenido और highlandáis here और dynamic का मतलब है.. motion transfer मतलब हमें इस चैक्टर में पढ़ना है हीट का transfer किसके किसके बीच में हो रहा है हीट के transfer की बात करनी है कि हीट किस से कहां कैसे transfer हो रही है उस पूरी चीज का analysis इस चैक्टर में करना है thermodynamics हीट का transfer कहा हीट जा रही है कौन हीट दे रहा है कौन हीट ले रहा है कैसे हीट जन्रेट हो रही है ये सारा discussion करना है तो इस chapter में हम इसका ये करेंगे हम क्या करेंगे quantitative और qualitative दोनों analysis करेंगे quantitative का मतलब amount निकालोगे qualitative का मतलब उसका nature भी बताओगे quantitative और qualitative दोनों analysis करेंगे clear है clear है और यदि clear है तो पहले question का जवाब पहले question का जवाब दो एक-एक question कराऊँगा सब पढ़ा दूँगा बद आप इसी तरह से डटे रहे हैं कि बताओ भाई answer दो थर्मोडाइनमिक्स इस concerned with total energy of system energy change in a system rate of chemical change mass in nuclear reaction तो हम किसकी बात करेंगे thermodynamics में energy change of system की बात करेंगे कि energy का क्या change हो रहा है कैसे change हो रहा है हीट transfer है ना तो transfer का मतलब क्या है heat change होगी भाई मेरे से heat निकल गई तो heat change होगा है ना मेरी heat में कुछ कमी आई कुछ कमी नहीं आई तो थर्मोडाइनमिक्स में क्या करते हैं energy transfer या energy change in a system इसको discuss करना है तो पहला बात हो गया अब एक एक करके discuss करते हैं तो अब मेरी बात को जड़ा समझे है पहली heading आती है system surrounding and boundary system क्या होता है surrounding क्या होता है boundary क्या होता है इस ते पहले पढ़ाई चालू हो आपको एक कहानी सुनाता है वो कहानी जो आप लोग ने बाई लोजी की भूकों में पढ़ी है उसी कहानी को सुनाता है आज से लाखों करोनों साल पहले मत्तब universe universe में thermodynamics कहता है कि universe में दो लोग है पस कौन-कौन है universe में thermodynamics का कहना है कि पूरा universe दो लोगों से मिलके बनाए एक का नाम रख दिया अगया system इलू का नाम रख दिया गया system और तीलू का नाम रख दिया गया surrounding कि चाफे तीलू का नाम रख दिया है सिस्टम और स्राउंडिंग सिर्फ दो लोग पाए जाते हैं कौन कौन सिस्टम और सरॉंडिंग अब यदि घर में दो और हैं मटरा ज़ार्म मोहबत, खाना पीना, लेना देना, किन के बीच में होगा? उनी दो के बीच में होगा ना, जब दो ही लोग है, तो पूरे यूनिवर्स में दो लोग है, एक को हम लोग सिस्टम कहते हैं, एक को कहते हैं सराउंडिंग, और तीसरा कोई है नहीं, इसका मतलब जो भी कुछ लेन देना होगा इन्हीं दोनों के बीच में होगा ? system heat निकाला है ? तो लेक और होगा ? surround system heat gain कर रहा है ? तो दें का कॉंडरा होगा ? surrounding क्यों ? क्योंकि दुनियां में दो ही लोग है तो थर्मो डाइमिक का μानना है कि पूरे universe में दो लोग पाय जाते है ? एक को system सिश्टम कहा गया को सराउंद है हजम हुई बात प्रभू बात हजम हुई क्या पूरा यूनिवर्स दो पार्ट में डिवाइड है सिस्टम एक स्टेम क्या होता है देखो बैच्चों सिश्टम क्या होता है अभी हम टर्मलोजी पढ़ा रहे हैं टर्मलोजी में बहुत सारे इ इसलिए आप इनको आप इनको याद करते जाना मतलब अगले दो तीन दिन नोट बुक को रिवाइस करते रहिएगा ठीक है दो को सिस्टम क्या होता है एनी स्पेसिफाइट पोर्शन ऑफ यूनिवर्स अंडर इन्वेस्टिगेशन इस कॉर्ड सिस्टम एंड रेश्ट ऑफ यूनिवर्स इस कॉर्ड सराउंडिंग मतलब क्या हुआ मैं बताता हूँ यार ये बहुत टफ लाइंग्वेज है है ना साइन्स वाले बहुत टफ लिखते है और जबकि बहुत छोटी सी बात है देखो ये पैन है इसकी लेंथ निकाल ला हूँ यार इस पैन की लेंथ 12 सेंटीमीटर है तो किसकी लेंथ निकाल ल गया मतलब यूनिवर्थ के जिस पार्ड की कोई वैलू कल्कुलेट करते हो या कोई क्वार्टी बताते हो तो उसी को सिस्टम बोल दिया जाता है जैसे जैसे तुम के जो उसके बाल बड़े लंबे हैं हाना इलू टीलू में खोया रहता है तो तुम इलू की क्या है तो पूरी दुनिया क्या है सराउण्डी है उसका चेहरा है चांद जैसा है तु तुम किसकी क्वार्टी बता रहे हो इलू की तो इलू क्या है सिष्ठम और रेश्टाप यूनिवर्स क्या है सराउण्ड़िग एलू को छोड़ दो बाकि सब स्ब्स राव्रांड़िग से वो बताते समय, वो बताते समय, मम्मी का एक थपड़ तुम्हारे उपर पड़ा, तो पहला टमप्रेचर तुम्हारा 20 था, अब 21 हो गया, तो तुमने क्या कल्कुलेट किया, टमप्रेचर किसका, गाल का, तो गाल हो गया सिस्टम, रेश्ट आप यूनिवर्सरा हो, तो है, और उसको छोड़कर पूरी दुनिया सराउंडिंग है, क्यों? क्योंकि भाई का कहना है, यूनिवर्स दो पार्ट में डिवाइड है, सिस्टम है, सराउंडिंग, मैं भी कहता हूँ, कि यार इस बोर्टल में, आधा लीटर पानी है, तो तुमने किसके बारे में बताया पानी के बारे में, पानी सिस्टम, पानी को छोड़कर सब सराउंडिंग, पानी को छोड़कर सब सराउंडिंग, उसकी नीली नीली आँखें, तो बताओ सिस्टम कौन है, इलू है, इलू का फेस है, या इलू की आँखें है, तो इलू की आँखें है, तुमने क्वार्टी की आँखों की बतार के तो वो क्या सिस्टम रेश्ट आप यूनिवर्ज सराउंडी है वारत तो बास्तिम्हार सब्सक्राइब तो सिस्टम क्या है यूनिवर्स का वो पोर्शन जिसकी किसी एक क्वालिटी या क्वांटिटी का एनलीसिस करते हो तो वो सिस्टम है उसको छोड़कर पूरा यूनिवर्स सराउंडिंग है ठीक है बच्चों ने काता ठीक है तो मैंने का जब इतना ठीक है तो एक कोश्यन कर लेते हैं। बैड़ कि अब इतना ठीक है यह कॉश्यन कर लेते हैं। बच्चों ने खाएग पूश्ट नहीं.. तो मैंने पूचा देखो.... एक ये समय कंटेनर है.... यह कंटेनर है.. ठीक है ? सभी लोग देखीएस। और इस पर ये piston ये पिश्टल ऐसे और इस पर ये गैस है ये गैस है ऐसे है आप मुझे बताई ये था ठीक है मैंने कहा गौर सुनिये है टमप्रेचर ओफ गैस इस थ्री हंडड़ कैल्विन ठीक है टमप्रेचर ओफ गैस इस थ्री हंड़ड कैल्विन मेजर at one atmosphere प्रेचर तो आपको बताना है what is system इसमें system क्या है बताईए आपके इसाफ से सिस्टम कौन है गैस आपके इसाफ से सिस्टम कौन है पिश्टन आपके इसाफ से सिस्टम कौन है कंटीनर आपके इसाफ से सिस्टम कौन है औल सभी के सभी सिस्टम है बताओ आपने किसकी प्रॉपर्टी मेजर की है खिसकी मुन्ना किसकी सब लोग कमंड ओ जलदी से बताओ system कौन है तो system कौन है yes very good system कौन है gas क्यों क्योंकि तुमने property measure की है gas की बहुत सही बहुत सही good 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 बहुत सही बहुत सही मुन्ना बिलकुल सही लगे हो सभी लोग सबी लोगों ने सही answer दिया बास वेरी कूल सिस्टम कोई है गैस एट póल कॉण हो गैस कि तुमने गैस का करना को तो सिस्टम गैस तुमने गैस का टमप्रीचर में जर कि आए तो सिस्टम गैस तो है अच्छा अब झालतरु जीनल देखो अब system और surrounding को जो separate करता है उसे boundary कहते है वो real भी हो सकती है imaginary भी हो सकती है मैंने कहा यार यह आधा लीटर पानी है तो पानी क्या हुआ system अब पानी और मेरे बीच में गयप है पानी मुझे टच नहीं कर रहा है तो boundary कौन है wall of bottle bottle की जो यह wall है यह boundary है bottle की जो यह wall है यह boundary है तो system और surrounding को कौन separate कर रहा है wall of container wall of bottle और यह देखो visual है आपको दिख रही है ऐसा है की नहीं दिख रही है दिख रही है तो यह boundary कैसी है real अब गौर सुनो camera और मेरे बीच में camera और मेरे बीच में भी separation है मैं system हूँ तुमने का service की जो length है height जो है वो 5 foot 10 inch के आसपास है तो तुमने किस की height बताई service district की height बताई तो service district क्या होगा है system और हमको फोड़ कर सब surrounding में तो क्या मेरे और camera के बीच में कोई wall है नहीं मगर suppression तो है suppression तो है यह तो तुम जामते हो तो यह कैसी boundary है imaginary boundary है यह कैसी boundary है imaginary तो boundary विजवल भी हो सकती है real भी हो सकती है और non-visual भी हो सकती है clear clear मगर हमें जो boundary की जरूरत पड़ेगी हमें इस बात की जरूरत पड़ेगी हमें type of boundary discuss करनी है in basis of heat transfer type of boundary in basis of heat transfer क्यों क्योंकि यह question में use होगा visible और non-visible boundary है या नहीं है यह बात question में use नहीं होगी तो देखो boundary दो तरह की होती है बच्चों boundary क्या है दो तरह की है एक दो तो एक boundary होती है विजिवल एक स्वारी conductor क्यों हम heat के transfer के basis पर boundary डिफाइन कर रहे हैं तो एक होती है conductor और एक होती है insulator कंड़क्टर किसको कहते हैं कंड़क्टर में क्या होता है heat का transfer होता है system और घंडा हो जाएगा यह आप गर्मी में देखते हो आप ठंडी बॉटल निकाल के लाते हो कुछ देर बाद गरम हो जाती है इसका मतलब heat का transfer हो रहा है तो वह वाल कैसी है conductor क्यों क्यों क्योंकि वह heat को transfer कर रहे हैं वह boundary कैसी है conductor तो conductor boundary क्यों होती है यह क्या करते है transfer heat transfer between between कौन कौन बताओ बिटवीन कौन अरे यार दुनिया में दो ही लोग पाए जा रहे है system और surrounding इलू और टीलू दुनिया में सिर्फ दो लोग है प्रभू इलू और टीलू और कोई है नहीं तो heat transfer between system and surrounding तो ऐसी boundary जिन से heat का transfer होता रहता है उनको conductor boundary कहते है और जिन में नहीं होता है उनको insulator boundary कहते है heat does not transfer between system and surrounding system और surrounding के बीच में heat का transfer नहीं हो रहा है तो उसको हम insulator boundary कहते है और हो रहा है तो conductor boundary कहते है कि इत्ती बाद clear हुई बच्चों ने का हा सर clear अब कहानी को थोड़ा और आंगे बढ़ाते हैं कहानी को थोड़ा और आंगे बढ़ाते हैं अब बात करते हैं type of system के कि system कितनी तरह को होगा system यह छोटे छोटे term है system कितनी तरह को होगा तो देखो system में हम क्या देखते है system को mass और energy के basis पे तीन part में divide किया है system divided in three part basis of mass and energy transfer mass and energy exchange यह transfer जो चाहूँ लिख लो mass और energy के exchange के basis पर system तीन तरह के है पहला open system दूसरा close system तीसरा isolated system यदि heat यदि mass और energy दोनों का transfer हो रहा है तो उसको open system बोलेंगे transfer हो रहा है मतलब किसके किसके बीच में किसके किसके बीच में फिर मार्क हो गए दुनिया में दुनिया में दो ही लोग है यस बिलकुल सही बिलकुल सही अमित बिलकुल सही कह रहा हूं दुनिया में दो ही लोग है इलू और टीलू system और surrounding तो यदि system और surrounding के बीच में mass और energy दोनों का transfer हो रहा है तो हम open system बोलते है open system is defined as in which the mass and energy can be transferred to its surrounding मतब system और surrounding के बीच में mass और energy दोनों का transfer हो रहा है मास और energy दोनों का transfer यदि system और surrounding के बीच में हो रहा है तो open system तो open system ठीक है close system जब सिर्फ energy का transfer हो रहा हो एक close system is defined as in which the mass is fixed मतब नो mass can across the boundary of the system and the energy can transfer to its surrounding तो यहाँ पी क्या है close system क्या होता है जब system और surrounding के बीच में सिर्फ energy का transfer सिर्फ energy का mass का transfer ना हो तो close system जैसे पानी की bottle आप market में जाओ कर दो एक लीटर के पानी की bottle दे दो तो वो bottle कम से कम तीन महिने पुरानी होगी फिर भी वो एक लीटर की होगी और एक किलो की होगी मगा ठंडी गरम हो चुकी होगी आप bottle लो एक लीटर की तो वह एक की लीटर पानी रहता है एक साल रखलो चाहें डस साल रखलो क्यों bottle see Lب जब bottle see तो mass का transfer होई नहीं रहे है मगर वो ठंडी गरम होती रहती है गर्मी के मास अं में घरम हो जाएगा है ठंडी के मासमम में ठंडी हो जाएगी हीट तो हीट का तो ट्रांसपर हो रहा है मगर मास का ट्रांसपर नहीं हो रहा है मास का ट्रांसपर नहीं हो रहा है तो ये close system होगा close system में स्रिफ heat का ट्रांसपर होगा energy का ट्रांसपर होगा मास का ट्रांसपर नहीं होगा, isolated system जिसमें दोनों में से किसी का transfer हो ना तो mass का transfer हो और ना heat का transfer हो, किसके किसके बीच में किसके किसके बीच में देखो ये किसके किसके बीच में term, तो आपको सोच नहीं नहीं है, दुनिया में दो ही लोग है illu, anti-illu, मतलब system and surrounding तो इसका मतलब हुआ कि system and surrounding के बीच में किसी तरह का कोई transfer नहीं है ना तो heat का transfer हो रहा है और ना mass का transfer हो रहा है energy और mass दोनों का transfer नहीं हो रहा है तो isolated system तो दोनों का transfer हो रहा है open सिर्फ energy का हो रहा है close और दोनों का नहीं हो रहा है isolated mass और energy दोनों का हो रहा है open सिर्फ energy का हो रहा है close दोनों का नहीं हो रहा है isolated अब तुम्हारा मन कर रहा होगा कि तुम example पूछोगे तुम्हारा मन कर रहा होगा कि तुम सर्क कोश्चन पूछो हम question बताएंगे मन कर रहा है कि नहीं तुमारा तो इस question का answer दो सब लोग इस question का answer दो आपके हिसाफ से इसका answer क्या आएगा दीजिये answer दीजिये आपके हिसाफ से क्या आएगा हाँ भाई बातें नहीं करो answer दो well-stopped thermos flocks contain some ice cube this is example देखो thermos flocks में हम क्या मान के चलते हैं कि heat और माथ दोनों का transfer नहीं होता है कुछ समय के लिए तो वो कैसे बोले जाते हैं isolated system बोले जाते हैं जिसमें आप गरम चाय लेके जाते हो हाँ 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 हुन कहों के सर यार बोटल कित्ती रखते हैं इसमें heat और मास दोनों का transfer कुछ समय के लिए नहीं लियाता है तो बिदिन 9 सेकंड या बिदिन 10 सेकंड 20 सेकंड या isolated system की तरह काम कर रही है अब 2-3 गंटे रखोगे तो चाय ठंडी होई जाएगी हाँ हाँ मगर यदि हम एक से एक मिनट की बात करें दो मिनट की बात करें तो लगभग isolated system की तरह काम करेगा ना तो मास का transfer करेगा ना heat का इनर्जी का transfer करेगा तो ये isolated system होगे अच्छा मानोगे यह नहीं एक कोश्चन और करोगे हाँ इसमें मेरी गलती नहीं है यह अमित की गलती है यह पांडे जी जो है ना बहुत बदमास है पांडे जी की गलती है पांडे जी ने कहा है कि एक कोश्चन और करूंगा अब पंडेज ने गहाँ तो करना पड़ेगा अंसर वार्मिंग अमोनियम कुल्राइट सोडा सोडियम है इसे इसे अग्जामपल आप पहली बात ट्रेस्ट्यूब क्या है ओपन होती है तेस्ट्यूब कैसी होती है ओपन होती है तो जब ammonium chloride NOS से reaction करेगा तो यार ammonia gas निकलेगी ये तो निकल जाएगी NaCl बनेगा और water बनेगा तो gas तो इसकिप हो रही है तो mass का भी transfer हो रहा है और energy का भी transfer हो रहा है mass और energy दोनों का transfer हो रहा है तो ये open system होगा घर में चाय बन नहीं है कौन सा system है open system है मम्मी कहती नहीं ये चाय जल गई है ना कहती नहीं और फून पे लगे रहो फून पे अपने निकम में दोस से बात कर लो या इलू टीलू से बात कर लो जिसके चक्कर में तुमने मेरी चाय जला दी चाय जला दी का मतलब क्या पानी उड़ गया वैपराइज हो गया नहीं तो सुगर थोड़ी जलती है ना सुगर वैपराइज होती है हा ना दूज जल गया इसका मतलब ये सब open system है मास भी क्या हो रहा है transfer हो रहा है मास भी transfer हो रहा है तो ये जितना भी खाना भरनना है यह सब open system है, यह सब open system है, clear, clear है ना, भाई, clear है, क्या हुआ, गौर से मैं, जल्दी से 5 मिनट में summarize कर देता हूँ, system क्या होता है, universe का वो portion, जिसकी कोई quality, या quantity का measurement आप करते हो, वो system, rest of universe, surrounding, system और surrounding को जो separate करता है, boundary, boundary, यदि heat का transfer हो रहा है, तो वो boundary conductor, heat का transfer नहीं हो रहा है, तो वो boundary insulator, system तीन तरह के होते हैं, mass और energy दोनों का transfer कर रहा है, तो open, शिर्व energy का कर रहे हैं, तो close, और दोनों का नहीं कर रहे हैं, तो isolated, आंगे आजाओ, बच्चों ने कासर ठीक है, अब देखो, ये important चीज़ है, intensive and extensive property, क्या होता है, intensive, क्या होता है, extensive property, देखो, ऐसी thermodynamics, ऐसी property of system, system की वो property, जो mass पे depend करती हैं, उनको कहते हैं, extensive, और system की वो property, जो mass पे depend नहीं करती हैं, उनको क्या कहते हैं, intensive, system की वो property, जो mass पे depend करती है, in an extensive property of a system depends on the mass and size of the system, जो mass और size of the system पे depend करेंगी, वो क्या होंगी, extensive, जो mass आप system पे depend करती हैं, उनको बोलते हैं, extensive, उनको क्या बोलते हो, extensive, और जो mass पे depend नहीं करती हैं, उनको क्या बोलते हो, that does not depend upon, mass of the system, is known as intensive, is known as intensive, बच्चे इत्ती देर से सोच रहे होंगे, कि यार सर आप CSD नहीं दे रहो, खाना, यहीं सोच रहे होंगे, सुकला जी को चैन नहीं पढ़ रहा है, ढटे पढ़े है, पढ़ाई ढ़ाई नहीं करनी, मगर हाँ बाते करनी है, तो जिर देखो, जो property mass पे depend करती हैं, उनको extensive कहते हैं, जो नहीं करती हैं, उनको intensive कहते हैं, आपको यह summary, मतलब आपको CSD ध्यान दखने हैं, पढ़ाते समय तो मैं पूरा explain करता हूँ, ठीक है, time लेता हूँ, मगर आपको जब revision कर रहा हूँ, तो आप CSD revise करो, सब कुछ इसमें लिखा होगा, देखो, universe दो चीजों से मिलके बना है, एक system, एक surrounding, सुनते जाईए, आपको सब इसी में लिख जाएगा, system क्या होता है, system क्या होता है, system क्या होता है, जिस portion का आप measurement करते हूँ, portion of universe, universe, undergo measurement, किसी भी तरह के measurement में, जो portion चला जाता है, उसको system कहते हैं, और surrounding किसको कहते हैं, rest of universe को, rest of universe को, surrounding कहते हैं, boundary क्या होती है, system और surrounding को जो separate करता है, system and shortcut में सब लिखा होगा, surrounding को जो separate करता है, separate करता है, system और surrounding को जो separate करता है, उसको boundary कहते हो, हाना, फिर इसके बाद, boundary दो तरह की होती है, conductor के basis पर, एक, conductor, एक, insulator, conductor का मतलब, जो heat का transfer करती है, हाना, heat, transfer, bit beam, system and surrounding, insulator का मतलब, जो heat का transfer नहीं करती है, heat, not transfer, bit beam, system and surrounding, clear, तो उसको क्या कहते हो, boundary कहते हो, यह, boundary दो तरह की, अब देखो, अगला point, type of system, आप revision इससे करो के, आपको revision करना है, इससे करो के, open, close, isolated, open system क्या है, system और surrounding के बीच में, system और surrounding के बीच में, होई है, system और surrounding के बीच में, एक minute बच्चो, हाँ, system और surrounding के बीच में, हाँ, आप सोच रहे होगे, कि सर्थ बार-बार यहीं क्यों बोलना है, एक में रुप जाओ, इसकी setting कर दे रहा है, देखो, type of system ज़रा समझो, system और surrounding के बीच में, यदि mass, और energy दोनों का transfer हो रहा है, mass कभी हो रहा है, energy कभी हो रहा है, तो open system, इसमें सिर्फ energy का transfer होगा, mass का transfer नहीं होगा, close में किसी का transfer नहीं होगा, isolated में, ना energy का transfer होगा, ना mass का transfer, इसमें, इसमें दोनों का transfer होगा, किसके बीच में, system और surrounding के बीच में, यदि system और surrounding के बीच में दोनों का transfer हो रहा है, तो open, सिर्फ energy का हो रहा है, close और दोनों का नहीं हो रहा है, तो isolated, अब बात आती है, intensive और extensive, intensive and extensive property, देखो यह important heading है, इससे question आते है, आप गौर समझे, जो definition लिखी है, उससे यार तुम question नहीं कर पाओगे, जो mass पर depend करता है, वो extensive, जो नहीं करता है, system के mass पर depend, वो intensive, इससे question करना tough है, लिखना तो easy है, मालो इस पूलों में लिखने को आती है, तो तो लिख दोगे, हाँ ना, मगर यदि question आएंगे तो तुम नहीं कर पाओगे, तो question कैसे किये जाते हैं, ज़र देखो, आप क्या करो, system को by part करो, by part का मतलब एक से जादा part में divide, यह देखो, जैसे तुमने system को कई part में divide कर दिया, मैंने तीन part में divide कर दिया, यह देखो, अब यह तीन part में हमारे पास system आ गया है, ऐसे, देखो, यह तीन part में मैंने divide कर दिया, मालो, एक part यह है, एक पार्ट यह है यह दिन पार्ट में डिवाइड कर दिया है अब system को काई पार्ट में डिवाइड करने से यदि value change हो जाए तो extension, ना change हो तो intense हो system को bipartisan करने से यदि value change हो गई उस property की वैलू चेंज हो जाए तो extensive और यदि वैलू ना चेंज हो वैलू ना चेंज हो तो intensive बच्चों ने का सर समझ में नहीं है आप क्या कहना चाहे रहे हो तो मैंने का मुन्ना तुम सुनो सब लोग यहां से important है पकड़ना यह system है यदि मैं इसको दो पार्ट में डिवाइट कर दो दो में तीन में चार में तो बताओ अभी length 12 cm दो पार्ट में डिवाइट करोगे तो length change होगी कि नहीं हो जाएगी इसका मतलब extensive है mass change होगा कि नहीं हो जाएगा इसका मतलब extensive है number of molecule change होगे कि नहीं जिससे मिलके बनाए हो जाएगे मतलब extensive है यह देख यह page है इसकी कुछ length है ठीक यह system है अब इसकी length है सपोस करो 15 cm है दो पार्ट में डिवाट के लिए length change होगी कि नहीं हो गई mass change होगा कि नहीं अब आधा हो गया है है carbon की जितने molecule से carbon की जितने atom से मिलके बना था उनके number change होगे कि नहीं हो गए तो यह सब extensive इसका मतलब क्या है mass length number यह सब extensive है क्यों divide करने से change हो गया अब बताना इसकी density change होई कि नहीं इसको तुम एक बार और divide कर दो तब भी density वही है चेक कर लो density में change आया नहीं density वही है तो इसका उनके density क्या है intensity क्या है intensity होगे यह देखो पानी वैलूम कितना लीटर है आदा लीटर system का value change हुआ mass change हुआ तो यह क्या है extensive मगर क्या गाढ़ापन change हुआ गाढ़ापन मतलब प्रभू concentration क्या concentration change हुआ comment करो ना नहीं हुआ yes concentration change हुआ नहीं हुआ तो इसका बादब concentration क्या है intensive तो system को कई पार्ट में divide करो और यदि value change हो जाए तो extensive हुआ और ना change हो तो intensive change हो जाए तो extensive और ना change हो तो intensive clear है definition clear है बच्चों ने का sir yes तो मैंने का देखो यार इसके question पूछे जाते हैं तो मैं थोड़ा molecule change होंगे number of molecule या item yes यदि by part करोगे तो change होंगे यह होंगे mole change होंगे yes बिलकुल होंगे अभी यह मालो दो mole से मिलके बनाए अब इसको कई part में डिवाइड कर दिया तो mole change हो जाएंगे होगा कि नहीं area change होगा yes volume change होगा yes जब length change हो जाएगी तो volume अपने आप change हो जाएगा LBH होता है तो यह सब क्या है extency होए यह change होते जा रहे है क्या density change होई pen की नहीं क्या पानी का गाढ़ापन change होगा नहीं किसी भी तरह का concentration intensive होई वो कभी नहीं change होता है molarity concentration है नहीं change होगा normality concentration है नहीं change होगा मास परसंटेज कंसंट्रेशन है, नहीं चेंज होगा मोल फ्रेक्शन कंसंट्रेशन है, नहीं चेंज होगा किसी भी तरह का कंसंट्रेशन नहीं चेंज होता है पानी का गाड़ापन चेंज होता है नहीं, नहीं तो दूद वाले ना हमसे तुमसे क्या मदब दुनिया में सबसे अमीर वही हो जाए अनि लंबानी चे उपर उनका नाम चलता है क्यों दूद वाले सराब वाले ऐसा क्यों जला संजो ठीक है उन्होंने का कि यार एक ड्रम पानी है उसमें एक बाल्टी डूद डाल दिया अब उस एक बाल्टी से कम हो रहा है तो डालने से बढ़ेगा है और निकालने से बढ़ रहा है तो पता चला एक ड्रम पानी में दूद मिला दिया गया अब उसको एक एक गलास निकाल रहे तो उसका कंसंट्रेशन बढ़ता चला जा रहा है तुम को गया रहे वाह क्या मलाई जमी है पता चला व किसी भी तरह का कोई भी कंसंट्रेशन हो इंटेंसिव है अब जरू लिए इस पर कितना प्रेसर लग रहा है प्रभू कितना लग रहा है वन अट्मास्पेर लग रहा है कि इसको दो पार्ट में कर दो अब कितना लग रहा है वन अट्मास्पेर कितना प्रेसर लग रहा है वन अट्मास्पेर आप कितना लग रहा है वन अट्मास्पेर तो यह क्या है कि इंटेंसिव वैलू चेन नहीं हो रही ही ना तो क्या है इंटेंसिव क्या है इंटेंसिव अब जब रहता हो इनर्जी किसी भी तरह की इनर्जी एक्स्टेंसिव होती है काइनेटिक इनर्जी मास्पेर डिपेंड करती है हाफ एंबी स्कुएर होती है पोटेंसियल इनर्जी MGH होती है इंटर्नल इनर्जी किसी भी तरह की इनर्जी एक्स्टेंसिव है अभी इंटर्नल इनर्जी की डिटेल हम लोग देंगे गिफ्स प्री इनर्जी किसी भी तरह की इनर्जी एक्स्टेंसी हुए मास्ट डिपेंडेंट कॉंटिटी है गिफ्स प्री इनर्जी इंटर्नल इनर्जी इन्थल्पी इन्थल्पी भी एक इनर्जी का ही रूल है इनर्जी का ही एक फॉर्म इन्थल्पी है अभी आंगे तुमको फसाता हूँ पहले एक रूल जानलो नहीं तो तुम रोते दोते घुम होगे फस जाओगे देखो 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 अब इस पर एक रूल गॉर्थ देखें यदि दो extensive property का कोई ratio हो तो वो always intensive होता है extensive property का ratio क्या होता है इंटेंसिव होता है, ध्यान रगता, एक्स्टेंसिव प्रॉपर्टी का रेशियो इंटेंसिव होता है, for example, for example, इधर देनो, for example, ठीक है, दो एक्स्टेंसिव प्रॉपर्टी का रेशियो हमेसा इंटेंसिव होता है, देखो, density, density क्या होती है, mass upon value, mass क्या है, extensive, value क्या है, extensive, density क्या है, intensive, देखना, concentration, किसी भी तरह है का concentration, आप अभी पीछे लिख क्या है, क्या होता है, mole upon value, यह क्या है, extensive, यह क्या है, extensive, यह क्या है, intensive, तो दो extensive property का ratio, intensive होता है, देखना, अब डरना नहीं, क्योंकि रोने धोने वाले हो, atomic mass, mass क्या है, mass क्या है, extensive, atomic mass क्या है, intensive, बच्चों ने का रहे, यार सर यह क्या रहता पहलाया, आपने, क्या रहता पहलाया, हाणा, क्यों, हाँ, doctor, दुबा छोड़ दिया, atomic mass, intensive, ऐसे, atomic mass होता है, एक mole का mass, वो mass नहीं होता है, एक mole का mass होता है, मतलब mass divided by mole है, तो यह extensive, यह extensive, atomic mass, intensive, molecular mass, intensive, क्योंकि यह एक mole mole का mass होता है, इसकी unit देखो, लिखी होती, gram per mole, gram per mole, तो mass extensive है, atomic mass, molecular mass, intensive है, प्रभू समझ पा रहे हो, गेम हो जाएगा नहीं तो, अब इधर पकड़ो, internal energy, extensive है, मगर energy per mole, energy per gram, intensive है, क्योंकि दो extensive property का ratio हो गया है, दो extensive property का ratio हो गया है, तो यदि दो extensive property का ratio कोई चीज है, तो वो क्या है, intensive है, जैसे देखो, pressure, pressure क्या हो पाए, p equal to f upon a, extensive, extensive, pressure क्या है, intensive, तो दो extensive property का ratio, always intensive होता है, इसको ध्यान लखना बहुत जरूरत पड़े गिया, बहुत जरूरत पड़े जैसे, देखो, इसके example इत्ते क्यों दे रहा हूँ, क्योंकि ये paper में आता है, देखो, electrode potential, आप electrode potential बहुत सारे बच्चों को नहीं बता होगा, कि electrode potential क्या होता है, तो मैं आपको simple form में बताता हूँ, क्या होता है, पहले ये बता हो, charge, intensive है या extensive है, extensive है, इस पर minus 2 charge है, तो पूरे surface पर फैला होगा, minus 2 charge, अब इसको 1000 पार्ट में divide कर दिया, तो अब सब के उपर minus 2 तो होगा नहीं, अलग-अलग होगा न, system को दो पार्ट में divide कर रहा है, value change हो रही है, तो charge क्या है, extensive, अब इधर देखो, electrode potential, delta g equal to होता है, minus nf e, e ये electrode potential है, तो e equal to क्या होगा, delta g upon nf, ये nf जो होता है, ये charge होता है, और ये energy है, तो ये extensive है, gives free energy है, और ये charge है, extensive, तो electrode potential क्या होगा, intensive, तो electrode potential क्या होता है, intensive होता है, है, charge क्या है, extensive, अब देखो, किसी भी तरह का boiling point, melting point, freezing point, vapor pressure, ये सब intensive होए, किसी भी तरह का constant, equilibrium constant, solubility constant, dissociation constant, ये सब क्या है, extensive है, ये सब क्या है, extensive, कर लोगे, निकालो, जन्द ही निकालो, तो बात समझ में आगी, इतनी बात के लिए रहे, तो intensive, extensive पैचान लोगे, पैचान लोगे ना, तो ज़रा बात समझ में आगी, क्या करना है अपने को, यदि system को by part करने से value change हो रही है, तो extensive, नहीं हो रही है, तो intensive, जैसे surface tension, अब यदि surface tension की बात करो, viscosity की बात करो, यह सब क्या है, रिफ्रेक्टिव इंडेक्स की बात करो, यह सब by part करने से change नहीं होते, पानी का refractive index जितना है, वह उतना है, चाहे वह एक लीटर पानी हो, चाहे आधा लीटर पानी हो, विस्कोसिटी जितनी है वो उतनी है, चाहे एक लीटर पानी हो, चाहे आदा लीटर पानी हो, चाहे जितना पानी हो, सर्फेस टेंसन जितना है, उतना है, तो इन बातों को बहुत अच्छे से आपको देखना है, अब तुम्हारा मन कर रहा होगा कि सरा हम कोस्टन करेंगे, त जो intensive property है वो additive nature की नहीं होती है not in additive nature additive nature मतलब क्या होग है मतलब इनको जोड़ और subtract नहीं कर सकते हो और extensive property को आप add और subtract कर सकते हो यह additive nature की होती है वो तकता है यह बात तुम्हें हजमी नहीं होई हो तो चलो हजम कराते है चलो हजम कराते है मुन्ना गौर से देखो देखो यह एक रॉड है ठीक इसको मैंने दो पार्ट में डिवाइट करती है यह रॉड कितने मीटर की है दस सेंटि मीटर ले ले तो 10 मीटर की है ठीक दस मीटर की है ठीक है इस रॉड की density कितनी है एक ग्राम पर एमल है अच्छा अब ब्रेक होने के बाद यह रॉड कैसी हो गई ऐसी हो गई देखो यह मालो है 4 cm और यह वाला पार्ट है 6 मीटर अब density कितनी है इस वाले पार्ट की density इनसीटि 1 ग्राम परेमल इस वाले पार्ट की फिक टेस्टी 1 ग्राम परेमल क्यों क्यों क्योंकि लेंट एक्स्टन स्यों तो तुमने बाइप ट्रड़ किया वीलूचेंज उगई और डेंसीटि इंटर मॉधे रहां और गो रहेगे यह स्वें मैं निखा यह क्लियर को अब कोई नापने ना लग जाना यार हार ऊपना मिस्रा जी समझ न तुम से हमें यह उमीद है किस तार यह चार सेंटीमीटर कैसे है चार मीटर कैसे है तो कम आ रहा है मगर अलग लग है ना तो अब ज़रो देखो अब यदि इनको जोड़ो तो यह मिल जाएगा चार प्लस छे देखो 10 मिल गया क्यों एक्स्टेंस एक्स्टेंसिव था अब इंटेंसिव को जोड़ो सॉर्य क्या मिला नहीं यार वह डिवाइडी नहीं हुआ तो जुड़ेगा कैसे है वह डिवाइडी का हुआ वन था वन है प्रभू वन था वन है इलू टीलू ना चालू करो पढाई पर धेहंद दो सब लोग वन था वन तो जब 1 था 1 है तो value change ही नहीं हो रही है तो इसी लिए मैंने का कि intensive property additive nature की नहीं होती है और extensive property additive nature की होती है अब इस question को करो अब हम question पर आते हैं हाँ बाई सब लोग answer बताओ in which of the following set all properties belong to same category सारी की सारी property same category से बिलाउं करनी चाहिए जैसे देखो extensive extensive intensive pressure है प्रेसर intensive होता है तो इसका मतलब यह answer नहीं है intensive intensive extensive यह answer नहीं है heat capacity density entropy यह भी answer नहीं है अब इसको मुझे समझाना पड़ेगा क्योंकि आप मेंसे बहुत सारे बच्चे यह term जामते नहीं होंगे इसका reason ही यह term अभी इसी chapter में आँगे आएंगे यह term इसी chapter में आँगे आएंगे ठीक है density आप जामते हो अब मैं heat capacity बताता हो औरे भाई वह बहुत बड़ी बतल है इसको बताता है heat capacity क्या होता है जैसे यह पानी है इस पानी का temperature एक degree centigrade मुझे बढ़ाना है तो एक degree centigrade temperature बढ़ाने के लिए जो मैं heat दूँगा उसको कहते है heat capacity एक degree centigrade temperature बढ़ाने के लिए जो आप heat देते हो उसको कहते है heat capacity तो यह बताओ मुझे एक कप चाय बनाने में ज्यादा इनर्जी लगती है यह चार कप चाय बनाने में ज्यादा इनर्जी लगती है मंदब गैस खर्च होती है एक कप चाय बनाने में ज्यादा गैस खर्च होती है बता वही प्रवेश बच्चे गहेंगे सार यार आपके सारे एक्जाम्पल किचिन के आसपास ही रहते हैं लगता है खुब टाइम गुजारते हो किचिन में यस बिलकुल सारे कांब अच्छे होते हैं तू बताओ तो यार सिम्पल सी बात है एक कप चाय बनाने में कम इनर्जी लगेगी चार कप हीट कैपिसिटी एंप होगे तो हीट कैपिसिटी क्या है एक और हीट नावरं हेिप और ज्यादा आएगी यहादी है मौण तो यार यह extensive है और यह intensive है तो इसका वजब यह भी आंसर नहीं हो सकता अब देखो यह किसी भी तरह की heat extensive होती है तो यह extensive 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 तो answer is D, answer is D, इसको करो, इसको करो, what is the intensive property, temperature yes, इसको दस पार्ट में काट दो, temperature same ही रहेगा, density yes, viscosity yes, मतलब all answer, मतलब क्या है, all answer, what is the extensive property, temperature intensive है, density intensive है, mole fraction intensive है, internal energy, internal energy है, किसी भी तरह की energy extensive होती है, अच्छा तुम मानूगी नहीं, और question करोगी, यार, तुम लोग की आदते बड़ी गंदी है, और question करेंगे, और question करेंगे, what is the extensive property, भाई, जल्द यल्दी करो, पास साथ होता है, तो साथ होता है, अब इसका क्या pH change होगा, दो चार घुट पी लूँगा, तो क्या pH change हो जाएगा, नहीं, system कुछ आज इतने पार्ट में करो, pH change नहीं होगा, enthalpy extensive होए, internal energy extensive होए, मगर per mole लिख दिया है, intensive हो गया, दो extensive property का ratio बन गया, और दो extensive property का ratio, intensive, हाँ, इसको बताओ, इसको बताओ, select the correct statement, extensive property are additive in nature, यस, intensive property are additive in nature, नो, ratio of two extensive property are intensive, यस, तो answer क्या हुआ, A और C, इसके दो answer है, extensive property क्या होती है, additive nature क्यों होती है, और दो extensive property का ratio, intensive होता है, ये भी सही है, अब तुमारी और इच्छा कर रही हो, तो ये लोग, बहुत सारे कोश्य हों है, इसको करो, ये बहुत साही कोश्यन है, करो, in which of the following properties, the number of extensive and intensive property are respectively, extensive और intensive property निकाल नहीं है, किसी भी तरह का boiling point, amount पर depend नहीं करता, intensive है, density, intensive है, surface tension, intensive है, force per unit area होता है, heat capacity, extensive है, अभी पढ़ाया है, किसी भी तरह की energy, extensive है, किसी भी तरह का mass, extensive है, refractive index, intensive है, entropy, extensive है, entropy क्या ओपी है, amount पर depend करती है, amount ये तो value है, electrode potential अभी बताया था, intensive है, ये ये भी electrode potential है, cell potential, intensive है, specific heat, intensive है, vapor pressure, intensive है, specific heat, intensive कैसे है, तो ये भी आदे गंट एक नहीं, एक से देड़ या दो घंटे बाद आपको मैं खुद पढ़ाऊँगा, आप चाहो, तो अभी सुनो, मगर अभी सुनोगे, तो अच्छे से बताऊँगा नहीं, वहाँ पर पूरा explain करूँगा, कि specific heat intensive कहते है, तो आप बता दूँगा, अब count कर लो, count कर लो, तो count कर लो भाई, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, आठ, इंटेंसिव हैं, तो इंटेंसिव आठ, यह है, तो extensive चार होंगी, एक, दो, तीन, चार, चार intensive, समझ गए, और तुम्हारी practice के लिए, यह लिखा है, यह सारा question आप इस table को भरो गया, है, यह homework है, amount, mass, mole, density, heat, force, work, mole percentage, यह सब भर के लाओगे, यह मैं छोड़ रहा हूँ, हाना, बहुत सारे, हजारो question मैंने दिये हैं आपके, यह आपका homework है, यह आपका homework है, clear, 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 अब देखुए, एक आपको note देता हूँ, note, heat, and work, not intensive, nor extensive, ना तो यह intensive property है, ना extensive property है, कौन, heat और work, heat और work, intensive भी नहीं है, extensive भी नहीं है, heat और work जो होती है, boundary property होती है, यह बात आपको समझी में नहीं आई होगी, अब ही मैं पढ़ाऊंगा, तो समझ में आएगी, यह क्या है, boundary property है, boundary property है, इसका मतलब क्या है, जर्ण गौर से, देखो, intensive और extensive, system की property है, और chemistry में कहा जाता है, कि work और heat, system में story नहीं होते हैं, कैसे, समझाता हूँ, मेरा phone किदर है, बच्चे कहेंगे, समझाने इक बात कर रहे है, phone से समझाओंगा, ठीक है, आप tension बिल्कुल ना लो, देखो गुरू, हाँ बई, किसको phone लगाएं, तुम सम्में से किसको phone लगाएं, बताओ, जल्देली comment मारो, किसको लगाएं, हाँ, चलो, चलो अच्छा, ठीक है, चलिए, ओके, चलो, पुनिया को phone लगाते हैं, अब मैंने यहां से phone लगाया, अब कितनी धीरी आवाज हूँ बोला, उनके पास तक आवाज गई, तो क्या आवाज गई है, नहीं, sound wave इतना travel करती नहीं है, थोड़ी physics पढ़ लो, sound wave इतना travel करती नहीं है, यह तो इस कमरे के बाएर नहीं गई होगी, उनके घर तक जाना तो दूर की बात है, तो फिर उनको आवाज आई कैसे, अब गौर सुना, energy जो होती ना, बहुत घमंडी होती है, मेरे करे तो घमंड है, मैं नहीं travel करूँ थी, मैं system से surrounding तक नहीं जाओंगी, energy घमंडी होती है, मैं travel नहीं करूँ, उसी तरह sound wave है, sound wave travel नहीं करती है, बहुत दूर तक, तो फिर यार मैं mobile में बोलता हूँ, hello, तो वहाँ तक कैसे जाती है, इलू और टीलू के बीच में ये जित्ता जामा चलता है, ये कैसे चलता है, बतातो हूँ, sound wave पहले convert हुई किसमे, electromagnetic wave में, जब मैं phone पे hello बोलता हूँ, तो sound wave convert हो गई electromagnetic wave में, electromagnetic wave tower to tower जाती है, और तरुन सर के घर के पास वाले tower पे गई, फिर उसके बाद उनके mobile में गई, तो travel किस ने किया, electromagnetic wave में, मगर system को, इसको क्या मिला, sound wave, sound wave convert हुई electromagnetic wave में, electromagnetic wave में दौर लगई, खट कर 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 और जैसे ही तरुन सर के mobile के अंदर गई, वो sound wave convert हो गई, और सॉरी, वो electromagnetic wave convert हो गई sound wave में, और सुनाई दिया, हाँ सर, मस्त है, बढ़ी आए, हमने का चलना है न, कल कला से, तो हमने का हाँ, सर, तैयारी पूरी है, तो, क्या sound wave travel कर रही है, नई, electromagnetic wave travel कर रही है, इसी तरह से, क्या होता है, इनर्जी होती है, इनर्जी को बहुत घमंड होता है, इनर्जी कहती है, ना मुन्ना ना, हम travel ना कर वे, यह system है, और यह surrounding है, दुनिया में दो ही लोग है, दुनिया में दो ही लोग, अब system से surrounding तक, इनर्जी का transfer कौन करे, यह system की energy है, और यह surrounding की energy है, तो जैसे ही system से निकलती है energy, तो energy convert हो जाती है work में, work travel करता है, और जैसे ही surrounding में घुशता है, फिर convert हो जाता है energy में, system से जैसे ही निकलती है, तो energy convert हो जाती है heat में, heat travel करता है, और जैसे ही surrounding तक पहुशता है, heat convert हो जाता है energy में, तो energy को एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाने का काम करते है heat और work, जैसे sound wave को किस ने convert किया, ले जाने का काम किस ने किया, electromagnetic wave ने, तो क्या sound wave मेरे पास थी, sorry, क्या मैंने electromagnetic wave छोड़ी, नहीं, क्या तरुन सर ने electromagnetic wave absorb की, नहीं, sound wave छोड़ी, sound wave absorb हुई, वैसे ही heat हो दा है, heat निकली, sorry, energy निकली, energy मिली, मगर उस energy को यहां से वहां तक किस form में लेगा है, work के form में, वो energy work में convert हुई, टक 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 हीट और वर्क यह सिस्टम में स्टोरी नहीं होते हैं यह बॉंडरी डूरिंग डा प्रॉसेस जनरेट होते हैं इसी लिए इनको बॉंडरी प्रॉपर्टी कहते हैं यह बॉंडरी पर अपेर होते हैं जैसे ही सिस्टम की बॉंडरी से बाहर आई इनर्जी वैसे ही वह वर्क मे कमेश्टि में कमेश्टि में बोल लाओ हीट कि एंड वर्क टियूरिंग दा प्रॉसेस जनेरेट होते हैं डियूरिंग दाप्रॉसेस generate होते हैं store रहते ही नहीं है इसी वज़े से गौर्ज सुनना डरना नहीं क्योंकि physics में अलग बताते हैं इसी वज़े से कमेश्टी में W या DW Q या DQ same बात है same बात है जबकि ये physics में same बात नहीं है क्यों हम ये मान के चलना है ये during the process generate हुआ है अब क्यों during the process generate हुआ है उसको आप चाहे W बोल दो चाहे DW बोल ठीके क्यों ऐसा नहीं था कि यहाँ पर W1 था यहाँ पर W2 था तो delta W equal to W2 minus W1 कमेश्टी वाले कहते हैं ये बावाल नहीं है during the process work आया है during the process work generate हुआ है during the process heat generate हुई है energy store होती है energy लिखेंगे E2 minus E1 work में हमारे यहाँ जब तक कमेश्टी चलेगी तब तक उनना भ्यान नकना W और DW सेम है Q और DQ सेम है क्योंकि Q जो represent कर रहा है वही DQ represent कर रहा है Q भी change को represent कर रहा है W भी change को represent कर रहा है DW भी change कर रहा है क्योंकि initial में तो वो था ही नहीं final में भी वो था ही नहीं वो तो during the process आया है तो आप चाहिए उतको W बोल दो चाहए DW लो बोल दो यह आपकी भावना है हाँ ना ELUA को चाहए वह Cornel Ayron के तो नाम रखते हो सोना बाबु टाबू कितने दिरा किसे नाम रखचते टेते हो की वह पैस तो कुछ भी बोल दो है acesso आज तो है तो थे तुम्हें वह सोना बाबु दिखाए देता है मम्मी को वही गदा देता है पड़ता पढ Craig तो ये क्यों कि आखुुन का फरका है चलि अच्च ये तह मजाग था इसको मजाग में लिए ठीक है तो ये बा समझ खात वा करी यूडे वपांडरी प्रॉपरटि है क्यों कि वह बॉंडरी पे अपियरस होते हैं अंदर नहीं सिस्टम में श्टोर नहीं होते हैं, surrounding में store नहीं होते हैं, यह जो energy है उसको इतना घमन होता है, वो एक जिगे से दूसरी जिगे जाती नहीं है, उसको ढोते कौन है, work or heat, clear है, clear है मुन्ना, यदि clear है, तो कहानी को और आंगे बढ़ाते हैं, अब कहानी में term आ रहा है, क्या, यह, process, type of process and state variable, process क्या होता है, type of process क्या होता है, state variable क्या होता है, जर अब इसको समझो, process का मतलब होता है, कुछ होना, कुछ होने को process कहते हैं, जैसे मैं पढ़ा रहा हूं, तो process हो रहा है, मैं पानी पी रहा हूं, process हो रहा है, तुम lecture देखते देखते बाते कर रहे हो, process हो रहा है, मम्मी खाना बन तो कमेश्टी में थोड़ा जरावने सब्स रख्थे जाते हैं जैसे साइन से लोग डरें और जब कि फर्जी चीजह कुछ भी हो रहा हूं इसको प्रॉसेस कैसे इसमें इतना बड़ा नाम क्या है प्रॉसेस और पूझ हो आएक जब कुछ तो कुछ झाएगा तो कुछ ने हैं मैं पढ़ारा हूं में रिवी ठाखान बन रही है तो कोई ना कोई रिजग तो मेरी गला दर्द करता है नंब में अ कुछ को बसी को बहुत है कि की एफ़ जाता है किक कि प्रोसेज होगा तो उनका कहना है कि जब कोई प्रोसेज होता है तो कोई ना कोई चीज़ चेंज होती है तो इसका मतलब उसकी state change हो गई जैसे तुम state change होने कोई यहां से यहां तक कहते हुए अभी हम इस state पे थे हैं अभी यहां पे आ गए कोई भी एक value change हुए इसका मतलब state change हुए pressure change हुए, temperature change हुए, mass change हुए इनर्जी चेंज हुए एक नए श्टीट आ गए नोंका कहना भर गए तो उनका कहना ह면 यहन्य से दूसरी स्टेट पर जा रहा हूँ इसका मतलब प्रोसेस का मतलब समझता है कुछ होने को प्रोसेस कहते हैंilde अब कुछ होते समझे रहा देखो, मैं पढ़ा रहा हूँ, पढ़ा रहा हूँ ना, बताओ मेरे उपर पूरे एक घंटे हो गए, कितना प्रेसर लग रहा है, पढ़ाते समय प्रेसर कॉस्टेंट रहा है, one atmospheric, मेरे उपर one atmospheric pressure लग रहा है, मगर मेरा temperature चेंज हो रहा है, पहले ज process, यदि pressure constant है, तो उस process का नाम रख दिया, isobaric process, during the process temperature constant है, तो isothermal process, during the process volume constant है, तो isochoric process, during the process heat का कोई लेने देना नहीं है, तो adiabatic process, तो कुछ होने को क्या कहोगे, process, अब जब कुछ हो रहा है, तो कुछ constant रहता है, कुछ होते समय temperature constant है, Isothermal, कुछ होते समय प्रेसर constant है, Isobary, एकशोल होते समय, वैलूम कॉस्टेंट है, एसोपोरिक, कुछ होते समय, लेना देना नहीं हो रहा है, एडियावैटिक, थिक, तो अब टाइप आप प्रोसेस पे आ गए, देखो, टाइप आप प्रोसेस, आईसो थर्मल प्रोसेस तो आईसो थर्मल प्रोसेस का मतलब डियूरिं दा प्रोसेस टम्प्रेचर कॉस्टेंट है जब टम्प्रेचर कॉस्टेंट है तो चेंज इन टम्प्रेचर कितना आएगा? जीरो, भाई चेंज इन टंपरेचर कितना आएगा, जीरो आएगा, अब देखो, adiabatic process, during the process, heat का लेना देना नहीं है, तो जब heat का transfer नहीं हो रहा है, तो q equal to 0, dq equal to 0, क्यो heat का transfer नहीं हो रहा है, ध्यान नकना q भी change है, dq भी change है, यहाँ पर बच्चे confused होते हैं, कि सर absolute value कैसे 0 है, तो उसका reason, कि q और dq दोनो चेंज है, यह दोनो चेंज को रिप्रिजेंड कर रहे है, अभी इसकी पंदरा मियट कहानी सुनाई है, अभी इसकी पंदरा मियट कहानी सुनाई है, इसलिए दोनों 0 है, तो adiabatic process क्या है, प्रासेस होते समय, heat का exchange नहीं तो adiabatic process, आइस्टोबेरिक प्रोसेस होते समय प्रेसर कॉस्टेंट हो प्रोसेस होते समय प्रेसर कॉस्टेंट है तो एडियावेटिक है process होते समय value constant है तो isoporic v equal to constant और dv equal to 0 या dell v equal to 0 cyclic process जिस जगह से चले हो उसी जगह पे वापस आ जाओ तो cyclic process मतलब initial state यह हम यहाँ से चलना है तो यह हमारी initial state अब मैं चला में पहुंचा फिर मैं बी पहुंचा फिर मैं टी पहुंच गया अब फिर यहा पर अ तो यार हमारा ओर अधिन्हीर इस सिम यह एज अधे हम और दोनों कि हैं सी में है談 liar तो ऐसे process को cyclic process कहते है. जब initial stage और final state सेज़ उँ. cyclic process ऐसे process को cyclic process कहते है. उसमें यह दोनों कैसे जीरों हैं. यह मैं आपको एक गंडे में बताओं. इसलिए मैं इसके बारे में कुछ बताई ही उपा. मैं बस इतना कह रहा हूं cyclic process का मतलब इतना है कि जब initial और final stage सेम हो, मतलब जहां से चलो वहाई पे आज़ो जहां से चलो, वहाई पे आज़ो तो cyclic process सबको clear है सबको clear है क्या, कुछ होने को process कहते है कुछ होते समय temperature constant है isothermal, कुछ होते समय pressure constant है isobaric, कुछ होते समय volume constant है, isocoric कुछ होते समय heat का exchange नहीं हो रहा adiabatic, और जहां से चलो, वहाई पे वापस आज़े cyclic, अब ये कुछ होगा कैसे भाई, तुमने का कुछ होने को process कहते है, वो कुछ कैसे करोगे process करने के तरीका क्या है भाई, हम कह रहा हैं कि हम यहां से, यहां तक जाएंगे तो temperature constant रहेगा जाएंगे कैसे process करने के तरीके को क्या कहते है mon of process और वो दो तरीके के होते है process करने का तरीका तो पूरी दुनिया में word में पूरे universe में दो ही तरीके से कोई भी process हो सकता है इनका यह कहना है इनका यह कहना है कि पूरे universe में दो ही तरीके से कोई process हो सकता है process करने के 100-200 तरीके ही नहीं दो तरीके हैं उसमें से एक real है और एक hypothetical है गौर समझो reversible process और irreversible process यह process करने के तरीके हैं कुछ होना process है अब यह कुछ होगा कैसे तो वो जो कुछ करते हो उसका कुछ करने के तरीके एक तरीका है reversible एक तरीका है irreversible इसमें से जो irreversible तरीका है वो real तरीका है मतलब real process है natural process है हम लोग यही process करते है natural process मतलब क्या हुआ गौर से समझेगा गौर से समझेगा इर्रिवर्सविल प्रॉसेस जो होता है फाइनाइट टाइम में खतम होता है फाइनाइट टाइम में खतम होता है और फाइनाइट स्टेप में खतम होता है यदि फाइनाइट टाइम में खतम हो रहा है जैसे मेरी क्लास क्लास चल लगी है चाहर 5 घंटे बाद कर दो ऑगी गो utiliz एन रिवर्स Фटो से वेए कि इन निकल ना रॉर्फोड प्रांसेश रात हो ऩॉनकिर अइए टाइम में कहत रहा है। वह फाइनाइट हाए रहा आपlus हें कि सिंद्दी है बारी सोना irreversible process बंदी हो जाती कुछ देर बाद एंगा यह जितना कुछ है वो सब irreversible process है तो जितने भी natural process है वो सब irreversible process है क्यों क्यों कि finite time में होते हैं आप cœur around chopτε आप वह समने तीन होता है आपके सामने कोई वह highness होता है आप सब irreversible process है ये सब irreversible process है जो finite time में खतम हो finite step में खतम हो वो irreversible होता है वो irreversible process है clear इतनी बात clear तो all natural process are example of irreversible process ये real process है finite time में खतम होगा finite step में खतम होगा और गौर समझो जब irreversible process चला होगा तो पी external जो होगा गौर सुनिएगा irreversible process का पी external जो होता है वो constant होता है जैसे ये guys है अब ये piston उपर जाना चाहता है ये दिखो ये piston है अब कोई कह रहा है कि सर यार इसको उपर ले जाओ इस piston तो मैंने का चला जाएगा ऊपर ऐसी क्या बात है अभी ले जाता हूँ अब ये piston उपर की ओर जा रहा है तो ये finite step पे जा रहा है finite time पे जा रहा है और इस पर जो pressure लग रहा है वो P external है और जो gas है वो जो pressure लगा रही है वो P internal है, वो pressure आप gas है, pressure आप gas उपर क्योर लग रहा है, तो कहा जा रहा है कि जो P external होता है, वो constant होता है, किसका? irreversual process, finite step पे खतम होगा, finite time लेगा, all natural process are example of irreversual process, real process होता है, यह real process होता है, clear रहती बाद, अच्छा, और यह directional होता है, एक direction में चलता है, यह कैसा होता है, directional होता है, यह directional, अब इधार आदो, यह process देखू ज़रा कैसा है, इसके बारे में ज़रा समझू, जो हमारा, यह process है, कौन सा, ओ, सॉरी, जो हमारा, reversible process है, वो जो है, एक hypothetical process है, वो हमेशा equilibrium में रहता है, वो हमेशा equilibrium में रहता है, पहली बाद, यह कैसा है, hypothetical process है, सॉरी, हाइपो, hypothetical process है, यह real process है, यह real process नहीं है, यह सुरी pen copy भी मिलता है, reality में ऐसा कोई process ही नहीं है, यह सुरी pen copy भी मिलता है, infinite time लेता है, इसको खतम होने में कितना time लगता है, infinite time, और infinite step लेता है, और always, all time, equilibrium में रहता है, all time equilibrium में रहता है, इसका मतलब, यह directional नहीं होता है, दोनों तरब move करता है, equal, tendency, to move both direction, क्योंकि हमेशा एक प्लूब्रियम में है, और इसका पी external variable होता है, इसका पी external variable होता है, इसका पी external constant होता है, यह important चीज़ है, हमें अभी future में काम आएगी, इससे हम question को यह पकड़ेंगे, यह किस तरह के process से काम कर रहा है, तो जड़ा गौर से देख लो, reverse evil process, hypothetical process है, हमेशा इक प्लूब्रियम में रहता है, हमेशा और infinite time में खतम होता है, infinite step में, क्या हम तुम infinite time के लिए जिन्दा है, क्या हम तुम infinite time के लिए जिन्दा है, हमाएं सामने यह process खतम ही नहीं होगा, जैसे, जैसे, प्रत्वी का नश्ठ होना, अर्थ कब नश्ठ होगी, हमाएं सामने होगी, नहीं, तो हमारे लिए वो reverse evil process है, क्योंकि हमारे सामने होई नहीं पाएगा, हमारे सामने होई नहीं पाएगा, तो reverse evil process एक hypothetical process है, इसमें क्या होता है, जो process की speed है, वो बहुत धीरी होती है, ना के बराबर होती है, जो opposing force और driving force, कि बीच में difference बहुत कम है यह देखो मतलब उस process को करने वाला कि a process in which the driving force जो कर रहा है infinitesimally greater than opposing force जो उसको रोक रहा है जो रोक रहा है और जो process को कर रहा है उसके बीच में difference ना के बरापर है तो इसलिए process बहुत धीरे-धीरे खिसकेगा, बहुत धीरे-धीरे, पता चला पूरी जिन्दिगी निकल गए, तो हम तो limit time के लिए जिन्दा रहते हैं, तो हमारे respect में ये सब क्या है, hypothetical है, क्यों? जब तक हम लोग जिन्दा रहेंगे, दिखेगा यह नहीं process, मान लोग किसी, साइद, मुझे तो को इत्ती बाइनोची आती नहीं है, लोग कहते हैं, मच्छर की life एक दिन की होती है, एक या दो दिन की, पता नहीं, एक दिन की, अब मच्छर को तो हम लोग क्या दिखते होंगे, reversible process, जिन्दा है, जिन्दा ही है, इसमें तो कुछ change ही नहीं है, एक दिन तो उसको इंसान कैसा लग रहा होगा, reversible process जैसा लग रहा होगा, infinite time में खतम होगा, क्यों, हम लोग जितने साल दिएंगे उसके लिए तो वह infinite time है, उसकी life एक दिन की है, तो reversible process क्या है, जो hypothetical process है, जो infinite time में खतम होते हैं, infinite step में खतम होते हैं, और इनका P external variable होगा, ठीक है, ब कर देता हो, process कुछ होने को process कहते हैं, कुछ होते समय temperature constant है, isothermal, कुछ होते समय pressure constant है, isobaric, कुछ होते समय volume constant है, isocoric, कुछ होते समय heat का chain नहीं हो रहा है, adiabatic, कुछ हो गरा है, मगर जहां से चले, वहीं पर आ गए, cyclic, कुछ होने के तरीकों को, reversible, irreversible, irreversible process, infinite time में खतम होत होता है, real process है, all natural process इसी को follow करते हैं, p external constant होता है, directional होता है, irreversible process, hypothetical है, infinite time लेता है, infinite step लेता है, हमेशा equilibrium में रहता है, p external variable होता है, इसको बताओ, क्या answer आएगा, इसको बताओ, इसका answer क्या आएगा, बताओ, इसका answer बताओ, सारे बच्चे answer बताएगा, कि answer क्या आएगा, देखो, in thermodynamics, a process is called reversible, when? Reversible process क्या है, system and surrounding change into each other, मैंने तो नहीं बताया, कि system और surrounding एक दूसरे में change हो जाते है, there is no boundary between system और surrounding, ये भी मैंने नहीं बताया, हमने जो example दिया तो उसमें तो boundary थी, the system, the surrounding, always in equilibrium with system, मैंने काया, equilibrium होती है, तो equilibrium होती किसके बीच में है, दुनिया में कित्ते लोग, thermodynamics के साब से दुनिया में कित्ते लोग, प्रभू, दो, एक system, एक surrounding, तो equilibrium भी उनी के बीच में होगी, the system change into the surrounding spontaneously, तो answer क्या होगा, किलियर है, yes या no, किलियर है, किलियर, अब आ जाओ ज़र, अच्छा है, एक question मैं पूछ नूँ, बतावे, वैसे इतना पढ़ा दिया है, बताई ले जाओगे, तुमारी preparation, तुमारे doctor बनने का सपना, तुमारी preparation क्या है, एर्रिवर्सिविल प्रोसेस है, कि रिवर्सिविल प्रोसेस है, बताओ, answer, तुमारी preparation, एर्रिवर्सिविल प्रोसेस है, कि रिवर्सिविल प्रोसेस है, सिंपल सी बाद है, एर्रिवर्सिविल प्रोसेस है, वैरी गुड बस देखा इस पर कोई गलत नहीं बतायेगा कि नहीं तर हम दस साल करेंगे हम तो करते ही रहेंगे पूरी जिंदिगी इस पर सारे बच्चे सही आंसर देना है कि चल आंगे बढ़ते हैं आंगे बढ़ते हैं इसको देखो बताओ इस्टेट फंसन और पात फंसन क्या होते हैं क्या है इस्टेट फंसन क्या है पात फंसन बताईए इस्टेट फंसन क्या है पात फंसन क्या है यह टर्मोलोजी है जल्दी खतम हो जाएगी पहुंच रहे हैं लोग क्या होता है इस्टेट फंसन क्या होता है पात फंसन देखो ज स्टेट फंशन क्या है पाफ फंशन क्या है कि सिंपल जी बता दो आप अपने आप समझ जाओंगे किसने कहां से प्रेशन की किसने कैसे प्रेशन की इस ते उसको फरक पारता है नहीं बस नीट का इतना कहना है कि भाई देखो जिसके 600 से उपर नंबर आ जाएंगे वह और जिसके इससे नीचे रहेंगे वह नहीं सलेक्ट होगा इससे कम मार्क्स वाला नौट सलेक्ट और इसके उपर मार्क्स वाला सलेक्ट प्रेशन कैसे की है कितने साल में की है उसको इससे कोई लेना देना नहीं है उसको सिर्फ लेना देना है जीरो से लेके 600 नंबर कि 0 से लेके 600 नंबर तक तुम कैसे पहुंचते हैं कोई लेना देना नहीं है चीटिंग की है उससे भी लेना देना नहीं है उसको बस देखना है कि तुम्हाई इत्य नंबर आये हैं कि नहीं आये तुमने यदि इस खयाल से नंबर लगाए है काली वाली चटनी है तो C होगा हरी वाली चटनी है तो B होगा है ना अकड़ बकड़ भंबे बोल खोला है कुछ भी खेलाओ यार है ना ELU के नाम पे टिक किया हो TELU के नाम पे टिक किया हो किसी के नाम पे बी टिक किया हो यह भी 600 से उपर आ गए तो select मतलब path से लेना ही देना नहीं है कि तुमने use कौम सा path किया है cheating वाला path यूज किया है hard work वाला path यूज किया है यह 10 साल preparation करके रटने वाला path यूज किया कि 10 साल में हमें सब कुछ रट गया जैसे teacher teacher क्या है normal आदमी है मतलब तुम से कमजोर होता है teacher मेरा अपना personal मानना है ठीक है बहुत सारे लोग गुसा हो जाएंगे इस बास से teacher बच्चे से हमेसा कमजोर होता है यार तुम जो साल 20 साल में 15 साल में 8 साल में सीख रहे हो वह छे मैने में या एक साल में दो साल में सीख के 720 नंबल लाता है और तीन सब्जेक्ट सीखता है तो यार वह talented है हम लोग थोड़ी talented है यह तो बच्चों का पहार है जो दिखाते हैं वह कि हां सर हमारे अच्छे talented है यह talent कौन है तुम यार समझ रहे हो आप खूस हो गया तो पहरा सुकला जी पांड़े जी डॉक्टर साब इस्ट्राइलिन इन सब के देखो दाब निकल आयोंगे अच्छा अरे सर अब आपने बताया है कि मैं talented हुए चल दर देखो मकार नो हाँ अगर बास सई है तो देखो आपके जीओ से लेके 600 नंबर के उपर कैसे आते हैं कौन सा पाथ यूज करते हो कोई लेना देना नहीं है उसको साथ 600 से उपर है इसलिए तुम selected हो तो state function क्या होता है उसको पास से कोई लेना देना नहीं है उसको बस इस बास से लेना देना है कि initial कहा है और final क्या है बस state function वो होता है जिसको पास से लेना देना नहीं है कि यहां से यहां तक आप ऐसे पहुंशते हो या आप ऐसे पहुंशते हो या आप ऐसे पहुंशते हो या पूरी दुनिया में घूम के पहुंशते हो उसको कोई लेना देना नहीं है आपका initial और final same है तो इस पास से जाओगे को और सुनना इस पास से जाओगे चाहे तुम इस पास से जाओ और चाहे तुम इस पास से जाओ, value सेम रहेगी, value में change नहीं आएगा, क्यों? तुमने पास से लेना ही देना नहीं है, सब लोग इस जगह से चालू हुए, सब लोग इस जगह पर खतम हुए, बस बात खतम हुए, बस बात खतम हुए, रेस इतनी जी, 0 से चालू करना है, 600 से उपर लाना है, कीटिंग करके लाते हूँ, तुम्हारी जगह दूसरा बच्चा पेपर देता है, कोई बता नहीं, पास से कोई लेना देना नहीं, तो state function वो फर्मो डाइनमिक्स प्रॉपर्टी होती है, state function वो प्रॉपर्टी है, जो प पर भी depend करती है, और initial और final दोनों पर depend करती है, वो path function है, यह क्या है, यह path पर भी depend करेंगे, and initial और final state पर भी depend करेंगे, initial and final stage, इस पर भी depend करेंगे, दोनों पर डिपेंड कर रहे हैं तो पाथ फंसन और सिर्फ इस्टेज पर डिपेंड कर रहे हैं सिर्फ इनीश्यल और फाइनल इस्टेट पर डिपेंड कर रहे हैं तो सिर्फ इनीश्यल and final state पे depend कर रहा है तो state function अब बच्चों ने कहा कि sir हमको कैसे पता लगेगा कौन path function, कौन state function हमको थोड़ी पताने आएगा मैं path function हूँ मैं state function हूँ यार हमको कौन पताएगा हमको कैसे पता लगेगा हम तो pen copy पे खेलेंगे हमको experiment थोड़ी कर रहे है कि हमने देख लिया हम तो pen copy पे खेलेंगे ना तो गौर सुनो इस बात को याद रखना इस problem का solution देखो distance heat capacity work heat यह हमारे path function है distance heat capacity work heat यह हमारे path function है इसके अलावा कुछ भी दिखे state function शाबदो इसके अलावा कुछ भी दिखे state function साबदो आप से कोई कहता है value state function क्या यह work है क्या यह heat है क्या यह heat capacity है क्या यह distance है नहीं condition temperature प्रेशर इस्टेट फंसर इंटर्नल इनर्जी इस्टेट फंसर आप बस इतनी चीज़ देखो उन चार में से कुछ है नहीं है तो बस इस्टेट फंसर गिप्स फ्री इनर्जी इस्टेज फंसर एलक्टोर पोटेंशियल इस्टेट फंसर यह देखो आप बस यह देख लो क्या वह चार में से है वर हीट हीट कैपसिटी डिस्टेंस पाथ फंसन इसके अलावा कुछ भी इस्टेट फंसन डिस्प्लेस्मेंट इस्टेट फंसन इंट्रोपी इस्टेट फंसन ठीक कुछ भी तो क्या है क्या ध्यान लख होगे वर हीट हीट कैपसिटी डिस्टेंस पाथ फंसन इसके अलावा कुछ भी इस्टेट फंसन वर हीट हीट कैपसिटी पाथ फंसन इसके अलावा कुछ भी इस्टेट फंसन मतलब आइए पाधडेपेंड कर रہा है हीट डिष्टन्स और सास साथ में इनीइशील और फाइंवल इस्टेट परिफट इपन करने हैं मगर इसके अलावा सब कुछ इनीशीएल और स्टेट पर इपन करता है पर डिपेंड ही नहीं करता तो इसको तो बस इस मतलब है कि अच्छा एक डिगरी टंप्रेचर बढ़ा टंप्रेचर इस्टेट बंसन है तो उसको इस बात से मतलब ही नहीं है कि पात कौन सा यूज हुआ है कि गैस में रोटी बनाते बनाते चीम्टन तुम्हां च्छिवा दिया गया कि अच्छा सर्वेश सर्व वन सौट ले रहें पढ़ा रहें तुम दूसरी वाली बिंडों में इलूटी लू कर रहें यह यह लू टंप्रेचर तुम्हारा दो डिगरी बढ़ गया कैसे बढ़ा ह पाथ से कोई लेना देना है वर्क कहेगा नहीं यार दूसरे वाले में वर्क बहुत हुआ है मम्मी ठक रही है इत्ति ठपड़ रहे है और पहले वाले में बिलकुल वर्क नहीं हुआ था खट कैसे उठाया और बस ऐसे चुखा दिया है तो वर्क की बात आएगी वर्क अच्शलिस्टि परिफन करें ौत्फ पारे हैं तो ध्यान नक्ख़भी क्या स्थैनन नक्ख़गी वर्क हीट हीट कैपसिटी डिस्टनικά इसके अलाव कुछ पुरुछ भी है इस के अलावा कुछ भी है इस टेट फिन्स खलिए डर 0 जल्दी से ऊंसर प्रता हो गड़ियो ढ़ता रता देको वर्ट पास फंस रखी फास फंसन फैलूट हेळू इस्टेट फंसन प्रेश ए श Lite Sense no in darauf No mo series where heat velocity distance इसके अलावां जो दिको श्याप्ते चले जो तुम्हारा मन कर रहा है मैं क euch Sn करूंगा कर लो यार एक तो तुम बहुत गंदे हो मांते नहीं हो Golden हाँ सें आवई विच्वण इस नॉटे स्टेट फंसर इन में से स्टेट फंसर कौन नहीं है मतलब वह इनमे से स्टेट फंसर कौन नहीं है इस कहले बढ़े संसर पूछ रहा तो वर्क हीट हीट कैपिसिटी एंड डिश्टेंस इसका पाथ फंसन को नहीं है अच्छ ये बताओ विच वन इस टेट फंसन अब इस्टेट फंसन पूछ रहा है तो हीट वर्क और हीट और वर्क क्या है पाथ फंसन इंथल्पी स्टेंस दो आंसर है सी ओडी सी ओडी दो आंसर है वार्क और हीट हीट कैपिसिटी और डिस्टेंस पाथ फंसन इसके अलावाद सम इस्टेट कर लोगे क्या तुम यह बात कर लोगे, इसको बताओ, इसको बताओ, जल्दी से बताओ, work is a state function, temperature is a state function, change in the state is completely defined, when the initial and final state are specified, work appears as the boundary of the system, देखो, ये true है, work boundary of the system पे अपेर होता है, ये भी true है, चेंज इन स्टेट तभी कम्प्लीटली डिफाइन होगी जब इनीशिल और फाइनल बता दोगी टमप्रेचर इस्टेट फंसन होता है ट्रू है वर्ट पात फंसन होता है तो ए अंसर होगा कर लोगे कर लोगे अब बच्चों आते हैं खतरना चीज पे बताओ वर्ट क्या होता है जादू हो गया अब इसको सही करता है चलो पीसी पे आओ एंड्राइड में चला क्या अब एक बार और जादू होगा क्योंकि पेंड्राइब भी लगी है ना तो वो भी भी खुलेगी अब खुल जासे इन से इसको भी बंद कर देता हो हां मुन्ना बताओ वाट इस दफ़ार्क अब धीरे धीरे थर्मोडाइंस में जा रहे अब इत्ते सारे टर्म पढ़ा दिये हैं यह सब रिवाइस कर लेना समझे रोड़ा यह रिवाइस कर लिए हो बताओ को डिफिनीशन वाइस बताता हूं वर्क बच्चों होता है मोशन अगेंजड अपोजिंग फोर्स किसी अपोजिंग फोर्स के अगेंजड किया गया मोशन वर्क है किसी अपोजिंग फोर्स के अगेंजड किया गया मोशन यैसे तुम मुझे रोक रहा हो मैं ऐसे आ रहा वर्क हुआ है और कोई मुझे रोक ही नहीं रहा है तो वर्क किस बात का हमें वर्क क्यों करना पड़ेगा अपने आप हो रहा होगा तो देखो मोशन अगेंट अपोजिंग फोर्स इस वर्क अच्छा हमें कौन सा पढ़ना है अउनली पी वी वर्क पढ़ना है हमें अउनली पी वी वर्क कल्कुलेट करना है कमेस्टी में वर्क बहुत तरह एक होता है आप जानते हो पिजिक्स में एलेक्ट्रिकल वर्क हमें नहीं कल्कुलेट करना है हमें स्रिफ प्रेसर वैलूम वर्क कल्कुलेट करना है स्रिफ प्रेसर वैलूम वर्क कैस है कि यार हम कमेश्टी पढ़ा रहे हैं तो कमेश्टी में फोर्स थोड़ी चलता है और ना displacement चलता है हमको तो पढ़ना है कैसा वर्क प्रेसर वैलूम वर्क तो जब मुन्ना आपको प्रेसर वैलूम वर्क पढ़ना है तो यार इस फार्मूले से तो हमारा कोई कोश्चन ही नहीं निकलेगा तो हमें क्या है इसको प्रेसर वैलूम वर्क में करना पढ़ेगा देखो यह है हमारा इनीशियल वैलूम यह है फाइनल वैलूम और यहां तक आप आपने इसको डिस्प्लेस किया है डियस एक्सपेंड हम लोग क्या कर रहे है इसको एक्सपेंड कर रहे है ऐसे इस तरह से तो आप expand कर रहा है, तो ds displacement हुआ है, और work कितना है, यह w equal to f into d, तो मैं इसको यह लिख लेता हूँ, हमें बच्पन में पढ़ाया गया था, p equal to f upon a, तो f equal to p into a, a क्या है, यह cross section area a है, अब p क्या है, इसके उपर लगने वाला pressure, p external, तो हमने यहाँ पर रख दिया, p into a into ds, तो work equal to आ गया, p into dv, dv क्या हुआ, value change, area into length क्या होता है, value होता है, और length कैसी है, change in length है, तो change in value आ गया, यह देखो, area into length, तो work का formula यह आ गया, in term of pv, क्योंकि chemistry में कौन सा work calculate करना है, pv work calculate करना है, तो यह देखो, pv work हमारा यह आ गया, clear है, तो work कितना आ गया, w equal to p into dv, w equal to कितना आ गया, p into dv, clear, बच्चों ने का सर clear, मैंने का चलो, अब तुम्हें कुछ और कहानी बताते है, सुनते जाओ, और समझते जाओ, यह मैंने दिये csd, यहां से csd कि आपको जरूरत बहुत परदेवादी है, देखो, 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 work, ठीक है, क्या है definition, motion, against, opposing force, अच्छा, अब अगला point, work कैसी property है, अभी मैंने पीछे पड़ाया है, extensive property है, कि intensive है, बताओ, यह boundary property है, ना तो intensive है, ना extensive है, पहला point, यह कैसी property है, boundary, boundary, दूसरी बात, यह state function है, यह path function, तो यह path function है, तीसरी बात, इसका formula क्या है, p equal to minus, p external dv, अब गौर सुनना, बच्चे कहेंगे, सर, आपने formula तो यह निकाना है, w equal to p into dv, और यहाँ formula क्या लिख रहे हो, w equal to p external dv, तो यह minus क्यों लिख रहे हो, तो अब गौर सुननों, हमें वो sign convention लाने हैं, जो chemistry के हैं, chemistry के sign convention और physics के sign convention में मुन्ना difference है, तो हम को chemistry के sign convention लाने हैं, इसलिए आप जब भी chemistry में formula लगाए हैं, तो यह लगाए है, क्या, w equal to minus p external dv, क्योंकि chemistry के sign convention चाहिए, तो जो कुछ आएगा, वो सब chemistry के sign convention आएंगे, ठीक है, और किसके sign convention सही है, किसके गलत है, इस पर हम लोग बहस अभी नहीं करेंगे, और किसी दिन time होगा, तो धड़ाके की बहस करेंगे, बताएंगे, कि chemistry के sign convention कैसे सही है, देखो, w equal to minus p external dv, और dv क्या हुआ, v final minus v initial, clear, v final minus v initial, अच्छा, अब एक और बात, देखो, unit of work, अब यार work जो है, एक energy का form है, तो यहाँ पर unit जो आ रही है, वो atmosphere लीटर में आ रही है, और option में atmosphere लीटर दिया नहीं होगा, तो one atmosphere लीटर equal to ध्यान लखना 100 joule, unit conversion की जरुवत आपको पढ़ेगी, one bar liter equal to 101 joule, यह approximate 100 ही डाल देते हैं, one newton meter equal to 1 joule, यह तो आप जामते ही हों क्योंकि physics में यूद होता है, one calorie equal to 4.18 joule यह 4.2 joule, जिसकी जिसकी आपको जरुवत पढ़ेगी, वो सब चीजे मैं आपको explain करता चला जा रहा हूँ, आप देते हूँ, work done on the system, work done on the system का मतलब क्या हुआ है, system per work हुआ है, तो system per work हुआ है, तो system को work इसका मतलब मिला है, work done on the system का मतलब system को work मिला है, और यदि system को work मिला है, तो बताओ work का sign कैसा हैगा, positive, भाईया हमें कुछ मिल लाई है, तो हमें positive आएगा न, हम system के respect में statement लिखते है, physics वाले statement surrounding के respect में लिखते है, तो हम system है, हमें कुछ मिला, तो क्या होगा, plus sign, हमें तो मिल ला है न, work done on the system, system पे work किया गया है, तो हमें तो मिल ला है, तो work done on the system होगा positive, और आप चेक कर लो, यहाँ positive हुआ है, जब system पे work करोगे, तो इसका मतलब क्या है, compress कर रहा है, भाई, gas को दाब रहे हो, तो जब gas को दाब होगे, तो value कम होगा, value कम होगा, तो dv की value negative, और negative negative, positive, negative, negative, positive, तो work done on the system positive होगा, अच्छा, अब देखो जरा और, एसका मतलब क्या होगा, compress हो रहा है, इसका मतलब क्या हो रहा है, compression हो रहा है, मतलब final value कम है, इनेसियल value जदा है, इसी वज़े से dv की value क्या आ रही है negative आ रही है और इसी वज़े से work की value positive आ रही है क्योंकि work का formula आपने लिखा है पी external dv है तो minus minus मिलके क्या हो गया है प्लस हो गया है अच्छा अब देखो work done by the system अब system ने काम किया है तो जब system काम करेगा तो क्या होगा मैं काम करूंगा तो मेरी energy निकल जाएगी तो work assign कैसा हैगा negative मतलब system ने काम किया system ने काम किया तो जब system ने काम किया तो उसको work निकला इनर्जी निकली क्योंकि energy नाइधर भी क्रियर नौट भी डिस्ट्रॉय होती है तो इसका मतलब energy खर्च हुए और energy travel नहीं करती अभी पीछे बढ़ाया है energy को गवंड है ना मैं नहीं जाओंगा मैं नहीं जाओंगा तो जाएगा कौन वर्ट जाएगा कौन वर्ट तो इनर्जी वर्ट के फार्म में निकल गए इसलिए वर्ट का साइन कैसा है निगेटिव और यहां पर क्या हो रहा होगा expansion क्यों गैस ने piston को उपर उठाया होगा बैस system काम कर रहा है तो गैस क्या कर रही होगी पिश्टन को उपर उठाएगी तो और डीवी की वैलू पास्ट क्यों आएगी तो वर्ट की वैलू निगेटिव आएगी तो वर्ट की वैलू कैसे आएगे निगेटिव क्या इस बास ते सब लोग साहिमत है क्या ये बात मुन्ना समझ पाए हो भाई क्या है ये बात आप समझ पा रहे हूं सिंपल सी बात है आप बताओ देखो मैं ये लिख बना भी देता हूं मैं बना भी देता हूं देखो एक में हम लोग क्या कर देते हैं हूं अब देखो अब देखो यार बच्चो यहां पर क्या हो रहा है कंप्रेस हो रहा है यह देखो वी इनीशियल वी फाइनल पर डारेक्शन ऐसी है यह कंप्रेस हो रहा है अब यह क्या हो रहा है एक्स्पेंड हो रहा है अब बताओ, दोनों पर external pressure लग रहा है, तो piston को उपर कौन ले जा रहा है, पिस्टन को उपर कौन ले जा रहा है, गैस ले जा रही है न, और यहां piston को नीचे कौन ला रहा है, atmosphere ला रहा है, तो यह पहला है, यह दूसरा है, work done on the system, work done by the system, तो यदि work done on the system, work system पर हो रहा है, तो work का sign होगा past two, और यदि work system कर रहा है, system work करेगा तो negative, और system को work मिलेगा तो past two, प्रभू sign का ध्यान लखना है, sign convention use होंगे, मैं बार बार फोकस कर रहा हूँ, इसका मतलब यह use होंगे, इनकी जरुरत पढ़ेगी, नहीं तो question में दिक्कत आएगी, question में क्या होगी, दिक्कत आएगी अपने को, तो इस बात को क्या समझ पा रहे है, कि work मिलेगा system को, तो plus, system work करेगा, तो minus, clear है, clear है यह बात, इतनी बात clear है, बच्चों ने का सर clear है, मैंने का यार अभी clear है, थोड़ा और आम या जाओ, अभी खतम नहीं है, अभी आपको CSD देने बाकी है, CSD देने बाकी है, अब जड़ा देख, work done, work done, against vacuum, work done, against vacuum, अब मुझे बताओ, vacuum का मतलब क्या होता है, vacuum का मतलब गैस नहीं है, और यदि गैस नहीं है, तो peak external की value कितनी होगी, जीरो, और जब peace tunnel की value 0 होगी, तो work done, against vacuum, कितना आएगा, 0 आएगा, भाई, जब बाहर गैसी नहीं है, तो हमें work क्यों करना पड़ेगा, piston अपने आप भगेगा, क्योंकि अंदर pressure ज्यादा है, गैस का pressure ज्यादा है, तो piston अपने आप भगेगा, हमें क्यों काम करना पड़ेगा, piston को हमें थोड़ी भगाना पड़ेगा, piston अपने आप भगेगा, उसकी पूझ में अपने आप आग लगी है, वो अपने आप भाग से क्योंकि वर्कके टन अगेंज है क्यों बाहिर गयस नहीं है तो इक्सटर्न ₹0 और खंशन वर्कक्यू रो क्योंकि मौलक का फार्मूला यह है descended g那我們 यही आई है ये यह रही प्रमूला expansion का मतलब क्या होता है यार यही होता है दोनों एक ही चीज़े फिरी expansion का मतलब है expansion बहुत तेजी से हो रहा है उसको रोकने वाला कोई नहीं है इसका मतलब ही होता है कि external pressure tends to zero है तो work done in free expansion भी zero आएगा भाई जब कोई free expansion का मतलब होता piston बहुत तेजी से उपर जा रहा है और piston बहुत तेजी से उपर कब जाएगा जब उपर contest नहों तो दोलों लगभग एक की बात ओपर गैसी नहीं तो जब भाईया अपोस्ट करने वाला कोई हैं नहीं तो वर क्यों करना पढ़ेगा वर की वैलू zero क्यों कि पी एक्सटरनल किया है जीरू अपिरी एक्सपेंसेर का मतलब क्या है कि पिस्टन सरसर मारे उपर जा रहे है सरसर मारे उपर सलक्षार एक्सटरनल प्रेशर ही नहीं है उसको रोखने वाला कोई प्रेशर नहीं है तो üst तरनल की बार्यू जीरो तो वर्क की बार्यू जीरो वर्क कर लाहीं पड़ेगा अच्छा अगला पॉइंट वर्क डन अगेंज्ट वर्क डन दूरिंग वर्क डन वर्क डन एक सोटंट वेल्यू यदि वर्क करते समय वेलूम चेंजी नहीं हो रहा है तो तो भाई डीवी इक्वल टू जीरो हो गया क्यों क्योंकि आप कह रहे कोश्टेंट है तो जब यौन कोश्टेंट है तो वर्क हुआ ही नहीं होगा कि वर्क की वयroph कि इसे होगा हमें पीवि खोनसरी होगा में कॉल्गे करना पर जब यौन को और क्य क्या आएगा क्योंकि वर्क फार्मूला तो प्रभू क्या है पी इस्टर्नल डीवी है और डीवी क्या है कि दीवी क्या है हाँ बाई चैप्टर बहुत बड़ा है तो बहुत कम ध्यां दे रहा हूं डीवी क्या है कि तुम लोगों पर जी रूख क्यों कॉस्टन वैलूम कह रहे हूं और ऐसे कोश्टन को सजाया जाएगा ना ऐसे कोश्टन को सजाया जाएगा कि तुम कहोगे अच्छा पुछना कुछ तो वर्क होगा अच्छा और बताओ वर्क डन एट आइसो कोरिक प्रोसेस का वर्क डन बताओ जब आइसो कोरिक प्रोसेस है तो आइसो कोरिक प्रोसेस की डिफिनीशन ही यही होती है बुटक एकोई सब्सक्राइब रितने 3 ओ सब्सक्राइब आई सब्सक्राइब बात एक है कि व्यव disent लिए पोड़ी को बात तो ही किये भच्चों ने का सर यार आप जो है ना परेशान कर रहे है अब हमें कोस्चन दो हम कोश्चन साल करेंगे हम आपकी बात मानेंगे नहीं हम सिर्फ कोश्चन साल करें क्यों यही कह रहा हूं ना हाँ भाई पहलवाल इलू टीलू चलो इलू इलू टीलू कोश्चन बताओ बताओ पाइड मोल आप आईडियल गैस एड वन बार एंड 298 कल्विन इस एक्सकेंड़ एंटू वै क्यूं डौर डवल्ल्य वैक्यूं टू डवाटन इस अब देखो इसको पढ़ो जहन से निख कर रहा है अगेंस्ट अगेंस्ट वैक्यूण से आएगा जीळो अब देको उसने कैसे ऑप्षুन लगे और सब कुस्च दे रख आ ये मोल ने र कोई ना कोई तो फार्मूला लगेगा कुछ ना कुछ तो वैळू निकालनी पड़ाएगी क्यों इती सारी चीज दिए इती सारी चीज इसलिए जैसे तुम क्या हो। अधा तो रोने दोने लगो क्या रोने कुछ तो निकले का थीड़ा है तो यार जब अगें दर आगक्यूम वर्क है तो जीरो अनसर कितना आएगा ऑंसे अप्धा आपको वर्क करना ही नहीं पड़ एक नोगे क्लियर है कि लिए रहे ना बच्चों इसर किलियर चलो अब बात कर लेते हीट की अब हीट बताओ क्या थो हीट क्या होता है देखो है मैंने आपको बताया था कि एनरजी घमंडी यह बच्चों ने का यह आपने बताया था सब्सक्राइब है अब system से surrounding तक energy को ले कौन जाएगा यह energy है और यह energy है यह system की energy है और यह surrounding की energy है अब इनको एक दूसरे में transfer कौन करेगा या तो energy work के form में जाएगी या energy जाती है heat के form में अब यार heat के form में कब जाएगी work के form में कब जाएगी जड़ा समझो energy heat के form में तब travel करती है जब दोनों के बीच में temperature difference वा है the energy that flow across the boundary of a system during the change in its stage by virtue of a difference in the temperature between difference in the temperature between system and its surrounding flow from a point of higher to lower point of temperature तो यार heat जो है system और surrounding में जो heat होगी जब दोनों के बीच में temperature difference होगा तब energy heat के form में फ्लो करेगी तो इसकी condition क्या है इसकी condition है कि temperature difference होना चाहिए sorry energy जो है heat के form में कब flow करेगी जब temperature difference होगा नहीं तो नहीं करेगी वो वर के form में जाएगी temperature difference होना चाहिए तो यदि system और surrounding के बीच में temperature का difference है तो energy heat के form में flow करेगी यदि system और surrounding में temperature का difference है तो energy heat के form में flow करेगी तो अब heat के बारे में बता देता हो और हीट के भी हम लोग CSD इसी जिगापे लिखनेते हैं तो जब देखो क्या system and surrounding के बीच में यदि temperature difference है क्या है temperature difference है system और surrounding के बीच में यदि temperature difference है then energy flow in term of heat तब heat के term में energy का flow होगा किदर से किदर होगा हाई temperature से low temperature के हो हाई temperature से low temperature के और heat क्या है extensive property है अभी पाथ function है अभी पीछे पढ़ाया है कि यह क्या है boundary property है यह क्या है path function है हना ना तो intensive है ना extensive है अच्छा du और dq सेम बात है do and dq दोनों क्या है same बात है दोनों ही change को सो करते है यह ना q and dq both so change of heat दोनों के दोनों heat के change को ही सो करते है तो q और dq सेम बात होगी जैसे work में मैंने बताया हूँ ऐसे इसमें के लिए रहे चलो अब इसके और point बताता हूँ देखो कि वर्क और हीट के सारे main point एक जिगे पर हैं को देखना हूँ कि अब ज़र दो यह system है भाई यह system है system का temperature T1 है यह surrounding है दुनिया में दो ही लोग है इसका temperature T2 है अब T1 greater than T2 है इसका मतलब क्या है कि हाइ टमप्रेचर यह लो टमप्रेचर यह तो हीट क्या होगी इधर से इधर फ्लो करेगी हीट के फ्लो करने की direction क्या है इधर से इधर इधर इसका मतलब system ने क्या है, heat निकाली है, तो इसका sign कैसा होगा, भाई कुछ निकाल ला है, तो minus, surrounding को क्या है, heat मिली है, surrounding का sign कैसा होगा, plus, भाई, system heat निकाल ला है, तो minus, क्यो, temperature high किसका है, system का है, तो जब system heat निकालेगा, तो heat आप system minus, और जो यह निकालेगा, वो गेन करेगा, तो surrounding क्या है, gain कर रहा है, तो उसका sign क्या हुआ, plus, अच्छा, अब की next, यदि माल लो ऐसा हो रहा हो, system का temperature T1, surrounding का temperature T2, मगर condition क्या लगी है, T1 कम है, T2 ज़्यादा है, तो इसका अब surrounding का temperature ज़्यादा है, अब surrounding का temperature ज़्यादा है, तो heat का flow किधर से किधर है, high temperature से low temperature क्यों है, इसका मतलब system को heat मिल लगी है, और surrounding दे रहा है, तो heat up system positive, मिलना क्या होता है, positive, और surrounding क्या है, निकालना क्या होता है, negative, तो sign ये आएगा, तब sign ये आएगा, ठीक, अच्छा, अगला point, heat exchange in adiabatic process, adiabatic process में heat exchange कितना आएगा, पता हो, adiabatic process का heat exchange कितना आएगा, heat up system कितनी आएगी, zero, क्यों, adiabatic process की definition यही होती है, कि heat का लेना देना नहीं होगा, जब कोई adiabatic process है, तो वहाँ पर heat का exchange आएगा ही नहीं, zero आएगा, क्यों, क्योंकि adiabatic process की condition प्रभू यही है, कि adiabatic process उस process को बोलेंगे, जिसमें heat का exchange नहीं हो रहा हूँ, तो q और dq दोनो एक्सचेंज ही है, q और dq क्या है, दोनो एक्सचेंज को represent करते हैं, इसलिए zero, अच्छा, heat in process, if wall of container is insulator, जब wall जो है, वो insulator है, इसका मतलब क्या है, heat का transfer होगा ही नहीं, तो heat up system क्या होई, और surrounding क्या होई, zero, यदि wall insulator की बनी है, तो इसका मतलब heat transfer, energy transfer नहीं हो रही है, और energy transfer नहीं हो रही है, तो heat नहीं हो रही है, भाई insulator है, तो insulator है, इसका मतलब क्या है, heat का transfer होगा ही नहीं, तो Q क्या है, Q absolute value नहीं है, exchange है, बार बार बोल ला हूँ, Q, W, DQ, DW, ये सब सेम बात है, और सब के सब difference है, exchange during the process जनलेट होते हैं, तो Q B क्या कर रहा है, difference को so कर रहा है, तो क्या है, जब heat का transfer ही नहीं हुआ, तो difference कैसे आएगा, तो Q की value क्या होगी, 0 होगी, यदि वॉल कैसी है, insulator है, यदि वॉल कैसी है, insulator है, तो क्या होगा, यह होगा, ऐसे, clear है, Q के बारे में detail दी, clear है, यह सारी बाते बुलना याद रखना, ज़रूरत परएंगी कोशनों में, यह सारी बाते याद रखना, work और इसकी, देखो मैंने इत्ते सारे point लिखे हैं, यह बार बार यूज होंगे, पूरे कोशनों में, बहुत तेजी से यूज होंगे, आप देखो कितने, मैंने point लिखे, एक, दो, तीन, और यह तीनों work और heat के बारे में है, तो work और heat की छोटी छोटी बाते याद रखना बहुत जरूरी है, concept याद रखना बहुत जरूरी है, work और heat के, क्यों, पूरी जगए पे लगेंगे, अब पीक बनना है, पढ़ाई का, मस्त मजा आ रहा है, आजो, लगते हैं, ठीके, बात समझ पाए, चलो, आंगे बढ़ते चलो भाई, अब बात करते हैं, internal energy की, यार, internal energy क्या है, देखो, internal energy क्या होती है, इस पर discussion करते हैं, ठीके, तो सभी बच्चे, आज़ाओ अब मैं इसको थोड़ा सा, different form में बताता हूं, different form में बताता हूं, गौर सुनिएगा, सभी तरह की energy का sum, internal energy होता है, all kind of, sum of all kind of energy, sum of, all kind of, energy, of system, energy of system, is known as, internal energy, system की हर तरह की energy का sum, internal energy के बराबर होता है, system के पास जितनी तरह की भी energy है, उन सब का sum, internal energy के बराबर होता है, मतलब, जैसे देखो, यह system है, यह हमारी gas है, यह हमारी gas है, और यह क्या है, gas हमारा system है, अब माल लो, इसके पास, कितनी टाइप की energy है, kinetic energy भी होगी, potential energy होगी, rotational energy होगी, हाँ ना, vibrational energy होगी, translational energy होगी, ठीक है, एस एक्टरा, जाने कितनी तरह की energy होगी, इस में से कुछ energy की value positive होगी, कुछ energy की negative होगी, कुछ energy की zero होगी, मगर यही इन सब का sum कर दिया जाये, तो वो internal energy बनता है, जितनी भी तरह की energy किसी के पास possible है, उन में से कुछ की value zero भी हो सकती है, कुछ की value हो भी सकती है, कुछ की value positive भी हो सकती है, ठीक है, उन सब type की energy का sum internal energy है, सब टाइप की इनर्जी का सम इंटर्नल इनर्जी है क्या इनर्जी क्या है सिस्टम की जितनी भी तरह की इनर्जी सिस्टम के पास है उन सब का सम इंटर्नल इनर्जी है जितनी भी तरह की इनर्जी सिस्टम के पास हो सकती है उन सब का सम इंटर्नल इनर्जी है अब देखो internal energy का CSD हैं गौर समझेगा सुनिएगा और करिएगा देखो internal energy क्या है पहले definition तो definition क्या है all kind of energy sum of all kind of energy जितनी भी तरह की energy है उन सब का sum internal energy जितनी भी तरह की energy हो सकती है translational, vibrational, rotational so on उन सबका sum internal energy है अब सुनते जाइएगा internal energy को हम represent करते है U से internal energy को generally हम represent करते है capital U से कहीं कहीं पर capital E भी लिख देते है मगर हम mainly इससे यूज़ करते हैं अब change in internal energy को कैसे represent करो हूँ change in internal energy को हम लोग represent करेंगे किस से DU से या फिर DE से DE या डिल्टा किलियर है DE या डिल्टा अब दोको ये energy है तो किसी भी तरह की energy कैसी होती है extensive property होती है क्या ये work है क्या ये heat है क्या ये heat capacity है क्या ये distance है नई तो ये कैसा होगा state function हो कैसा होगा state function होगा अब बच्चे सोच रहे होंगे कि सारी चीज़ों को तो आपने small letter में लिखा है state function capital letter में लिख रहे हो क्योंकि भाईया ये बहुत बड़ी चीज़ है इसको तुम फार्मूला समझो ये बहुत पगड़ा concept है जो बार बार use होगा कि इंटर्नल इनर्जी state function है तुम इसको हलके में मतलो है ना कि अच्छा state function है ठीक है अरे रोड़ होगे जरा ध्यान लखना कि ये state function है ये बहुत बड़ा concept है बार बार use हो रहा होगा और इसको use करना तुम्हें सीखना पड़ेगा और मैं इसी खाऊंगा अच्छा इंटर्नल इनर्जी पर मोल इंटर्नल इनर्जी पर मोल इंटर्नल इनर्जी पर ग्राम क्या हो जाएगा इंटेंसिव हो जाएगा क्यों दो extensive property का ratio है दो extensive property का ratio है तो एपसलूट वैलू ओफ इंटर्नल इनर्जी नॉट काउंटेबल इसकी एपसलूट वैलू काउंटेबल ही नहीं है इसलिए आप क्या निकालोगे ओल्ली चेंज चेंज आफ इंटर्नल इनर्जी मतलब डियू या डियू यह यह काउंटेबल है द्यान लखेगा हम कभी इसकी एपसलूट वैलू नहीं निकालेंगे चेंज निकालेंगे तो कोश्चन में जो वो पूछ रहा होगा बस हम उसकी बाते नहीं समझ पा रहु हो वो एपसलूट वैलू कभी नहीं नहीं पूचेगा क्योंकि एपसलूट वैलू इंटर्नल इनर्जी की काउंटेबल नहीं है और यह, अगला पॉंट इन केस अफ आईडियल गैस आईडियल गैस के केस ने इन्टर्नल इनर्जी अल्ली डिपेंड अपोन अल्ली डिपेंड अपोन टंप्रेचर जरा बात को समझो यदि आईडियल गैस है तो इन्टर्नल इनर्जी स्थिफ टंप्रेचर का फंचन है यदि आईडियल गैस है ये भी बहुत तगड़ा पॉइंट है ये बार-बार कोश्नों में यूज होगा यदि आईडियल गैस है तो internal energy स्रिफ temperature का function है मतलब temperature change होगा कभी value change होगी यदि temperature change नहीं होगा तो इसकी value भी कभी नहीं change होगी ध्यान लखेगा क्यों? क्योंकि internal energy स्रिफ temperature का function है in case of ideal gas के लिए इसका मतलब क्या हुआ? ideal gas के case में internal energy temperature का function है इसका मतलब जानते हो क्या हुआ आइसो थर्मल प्रॉसेस दियादी है तो बताओ इंटर्नल इनर्जी चेंज कैसा आएगा आइसो थर्मल प्रॉसेस तो आइसो थर्मल प्रॉसेस का मतलब क्या है तंप्रेचर कॉस्टेंट और temperature constant है तो internal energy constant है तो u equal to constant तो du equal to 0 तो change in internal energy कितना होगा change in internal energy कितना होगा 0 change in internal energy कितना होगा 0 क्यों क्योंकि temperature constant है और internal energy temperature का फंसन है ideal guys के respect में तो जब temperature नहीं change होगा तो internal energy की value चेंज नहीं होगी तो आइसो thermal process क्या होता है आइसो thermal process वो process है जिसमें temperature constant है तो यदि temperature constant है तो internal energy की value constant रहेगी internal energy की value क्या रहेगी constant तो change in internal energy कितना रहेगा जिरू अब इसी चीज को mathematical form में देखो कैसे लिखा जाता है internal energy change यह देखो जब pressure को change करते हो तो internal energy में कितना change आएगा at constant temperature प्रेसर को change करने पर internal energy में कितना change आएगा at constant temperature जिरू क्यों इंटर्नल इनर्जी में कितना चेंज आएगा जब वैलूम चेंज करोगे at constant temperature जिरू यह अब कितना आएगा नहीं पता है मगर आएगा temperature चेंज करने से internal energy में कितना चेंज आएगा at constant value आएगा क्योंकि temperature चेंज करोगे और मुन्ना वो सिर्फ temperature का function है यदि temperature चेंज करोगे तो internal energy में चेंज आएगा तो यह mathematical form लिखे है और यह language form में लिखा है यह language तो यार यह वाला point भी बहुत important है यह भी frequently use होगा question दो point बहुत तेजी से use होंगे आपको ध्यान लखने पढ़ेंगे कि हाँ एक internal energy state function है और दूसरा कि ideal gas की internal energy स्रिफ temperature पर depend करते है और किसी चीज पर depend नहीं करते है किलियर है किलियर है किलियर है बच्चोने का सर किलियर है एक्स्टेंसिव प्रॉपर्टी होती है पार मोल कर दोगे तो इंटेंसिव हो जाएगी ठीक है और यह energy है अब आंगे बढ़ा जाते unit क्या है भाई इनर्जी है तो unit क्या होगी जूल unit क्या होगी जूल हाँ अच्छा इतनी बात आपने कर ली अब इसको बताओ अब देखो हाँ यह बात मैं लिख देता हूँ वैसे तो आप चाहो तो निकाल लो अब बताईए साइक्लिक प्रोसेज है उसकी internal energy change कितना आएगा बताओ साइक्लिक प्रोसेज की internal energy साइक्लिक प्रोसेज की definition क्या है साइक्लिक प्रोसेज की definition क्या है आप धूम फिर के चाहिए चताव फरक पराता है भाई वो स्टेट फंसन है मतलब path depending नहीं करता है और state तो change नहीं हुआ अब जब state नहीं change हुआ तो इसकी value नहीं change जोगी तो cyclic process की internal energy change कितना होगा zero हो कोश्चन को कोश्चन करो change in internal energy is zero for किस किस process के लिए internal energy change zero होगा तो cyclic के लिए zero होगा क्यो state function है बाकी किसी में temperature constant रहता नहीं है isocoric में value constant है isobaric में pressure constant है adiabatic में q constant मतलब q zero है तो answer क्या होगा पहला अच्छा तुम लोग जिद कर रहो कि एक question और करोगे तो बताओ इस question का answer दो a system is changed from state a to state b देखो age से आप b पर जा रहा है ऐसे a system is changed from state a to state b by one path एक path से गय है path number one and from b to a by another path और b से a दूसरे path से आए ठीक है इफ delta e1 and delta e2 are corresponding change in internal energy इस पास से गए तो internal energy change यह है इस पास से गए तो internal energy change यह है तो क्या चीज सही है अच्छा बताओ इनीशियल और होगी क्योंकि यह state function कि state change नहीं हुए है तो value नहीं change होगी यहां से यहां गए यहां से वापस यहां पर आए तो क्या state change हुए है नहीं बस reverse हुए है जिसको पहले वाले में initial कहा गया दूसरे वाले में वह final हो गया तो numerical value same होगी equal with opposite sign क्यों क्योंकि direction opposite है तो यह value क्या होगी equal with opposite sign और जब equal with opposite sign होंगे तो इनका sum कितना आएगा जीरो के बराबर क्यों क्योंकि equal with opposite sign है इसका reason क्या है यह state function है और यही चीज मान लो क्यों के लिए लिखी होती जद इसमें मैं और जोड़ दू इस इस पास से गए तो w1 है इस पास से गए तो heat exchange q1 है इस पास से गए तो heat exchange q2 है आप नहीं लिख सकते हो कि w1 बराबर होगा w2 के क्यों क्यों क्योंकि यह दोनों path function है heat और work क्या है path function तो state तो same है मगर path अलग अलग है तो इनकी value same नहीं आएगी मगर internal energy की value same आएगी आप जिद कर रहे हो तो एक question और देख लो जंदी से इसका answer बताओ कि इस question का answer क्या होगा one more of ideal gas at 300 Kelvin is expanded isothermally isothermally का मतलब क्या है temperature constant है from an initial value of 1 liter to 10 liter the delta E of this process मतलब internal energy change पूछ रहा है सारे बच्चे बताए internal energy change कितना आएगा जल्दी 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 तो जब temperature constant है तो तो क्या internal energy में change आएगा, internal energy temperature का function है, तो जब temperature नहीं change होगा, तो internal energy में भी change नहीं आएगा, क्यों भाई, सही है कि नहीं, बताओ, भाई, जब temperature नहीं change होगा, तो internal energy में भी change नहीं आएगा, इंटर्नल इनर्जी में भी चेंज नहीं आएगा क्यों चेंज नहीं आएगा क्योंकि इंटर्नल इनर्जी टंप्रेचर का फंसन है क्योंकि इंटर्नल इनर्जी टंप्रेचर का फंसन है टंप्रेचर चेंज नहीं हो रहा है तो internal energy में change आएगा अब ज़र देखिए अब बात करते हैं first lap thermodynamics की आपने heat पर लिया आपने work पर लिया तो first lap thermodynamics की बात करते हैं देखो दिल धाम के बैठो इस पर question भी आते हैं और यह क्या होता है कैसे होता है इस बात को समझाता हूँ देखो first lap thermodynamics है क्या energy neither be create nor be destroy only convert one form of energy to other form of energy मतलब ना तो energy को तुम बनाओगे ना बिगाडओगे सिर्फ एक type की energy को दूसरे type की energy में convert दोगे इसका मतलब energy conserve रहेगी इसका मतलब energy conserve रहेगी तो देखो first lap thermodynamics का mathematical form क्या होता है first lap thermodynamics क्या है energy neither be create nor be destroy only convert one form of energy to other form of energy देखो यह एक system है समझेगा इस system की internal energy अभी यह है ठीक यह हमारा surrounding है अब इसको क्यों heat मिली है इसको कितनी मिल लगी है क्यों heat मिल लगी है इसको मिल लगी है तो यह दे रहा होगा इसको डबलू वर्क मिला यह मिला है तो यह दे रहा होगा ऐसा तो जब उसकी internal energy यू आई थी q heat मिली डबलू वर्क मिला तो final internal energy कितनी हो गई तो final internal energy हो गई initial internal energy प्लस q प्लस डबलू 100 रुपए थे 10 रुपए मम्मी ने दे दिये 10 रुपए पापा ने दिये तो final कितने हो गई 120 रुपए हो गई क्या किया एड कर किया तो यह देखो यह क्या चीज आ गई है यह आ गया internal energy का change final minus initial तो du equal to आ गया q प्लस डबलू यह हमारा first law of thermodynamics की equation है यह हमारे first law of thermodynamics की equation है क्या du equal to q प्लस डबलू du equal to q प्लस डबलू first law of thermodynamics है internal energy में उतना ही change होगा जितना आपने heat transfer की होगी यह exchange की होगी यह जितना work किया होगा उनके sum के बराबर जितना आपने work किया होगा जितनी आपने heat transfer की होगी उनके sum के बराबर internal energy में change आएगा clear first law समझ पाए first law thermodynamics क्या है energy neither भी create nor destroy only convert one form of energy to other form of energy पहले इसके internal energy युवाई थी आपने इसको q heat दे दी और w work दे दिया तो अब internal energy इतनी होगी तो अब इसको मैं इधर ले आया है तो यह change in internal energy आ गए क्यों क्योंकि absolute value countable नहीं है हमें हमेशा क्या count करना है change count करना है अब देखो इसको कितनी तरह से आप लिख सकते हो इसको आप कितनी तरह से लिख सकते हो देखिए कि हम इसको कितनी तरह से लिख सकते हैं तो देखो इस बात को जड़ा ध्यान लख कि हम लोग इसको कितनी तरह से लिख सकते हैं ठीक है सभी लोग तरह इस पर ध्यान देंगे आप first lab thermodynamics को ऐसे लिख लो कैसे लिख लो? देखो du equal to q plus w यह first lab thermodynamics है आप चाहे तो इसको ऐसे लिख ले du equal to dq plus w क्यों? क्योंकि q और dq सेम बात है और W और DW सेम बात है Q और DQ सेम बात है और W और DW सेम बात है इसलिए आप ऐसे भी लिख सकते हो मगर आप ऐसे नहीं लिख सकते हो कि इसको U equal to ऐसा लिखते हो क्योंकि ये सेम बात है इसलिए आप ऐसा लिख सकते हो अच्छा, वर्ड का फार्मुला आपको पता है तो आप चाहें तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं क्योंकि work equal to क्या होता है माईनज, P एक्स्टर्नल ढिवे माईनज, P, एक्स्टर्नल, ढिवे तो ये बच्चों, क्या है ये जर्नल फॉम है मतलब यह हमेचा वैलिड है। यह जर्णल फॉर्म आफ फर्स ला है, आप specify process के लिए specify first law हो जाएगा, मान्हो process आइसो थर्मल है तो first law कैसे काम करोगा, process Ediabetic है तो first law कैसे काम करेगा तो जबता आप इस बात को आपा बहुत अच्छे से देखें एस बात को आप बहुत अच्छे से देखें और ध्यान रखें देखो क्या है आपको मैं बताता हूँ कि क्या चीज है और कैसे काम करेगी ठीक है इस बात को आप लोग देखिए देखिए कि फर्स्ट लाग एक्वेशन कैसे काम करती है देखिए कि फर्स्ट लाग एक्वेशन हम लोग की कैसे काम करेगी ध्यान दीजिए आपके लिए वो बना रहा हूँ CSD कि कब कब कैसे कैसे काम करेगी देखिए यह भी हमारा कोई प्रॉसेस आईसो थर्मल है तो आईसो थर्मल प्रॉसेस के लिए फर्स्ट लाग कैसे काम करता है ज़रा इस बात को आप समझे आईसो थर्मल प्रॉसेस है तो यदि प्रॉसेस आईसो थर्मल है तो T equal to constant और temperature चेंज नहीं हो रहा है तो क्या internal energy में change आएगा क्योंकि internal energy किसका function है temperature का function है temperature चेंज नहीं हो रहा है तो क्या internal energy में change आएगा नहीं आएगा क्यों internal energy सिर्फ temperature का function है ideal guys के case में तो internal energy हो गए 0 तो फर्स्ट लाब थर्मो डाइनमिक्स हो गया ऐसा इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब ये हुआ कि heat और work numerically equal है with opposite sign मतलब जितनी heat दोगे पूरी की पूरी work में convert हो जाएगी जितना work करोगे वो पूरी की पूरी heat में convert हो जाएगा internal energy में कोई change नहीं आएगा यदि temperature constant है तो यदि temperature constant है तो internal energy में कोई change नहीं आएगा क्यों? क्योंकि internal energy temperature का function है इसलिए du equal to 0 है तो जितनी heat दोगे उतना ही काम होगा जितना work करोगे उतनी ही heat generate होगी दोनो numerically equal होंगे बिद opposite sign क्लियर अब माल लो isocoric process हो तो यदि process isocoric है तेक ना बच्चो यदि process हमारा isocoric है तो इसका मतलब क्या हुआ? वी equal to constant और जब वी equal to constant होगा तो डी वी equal to 0 होगा और डी वी equal to 0 हुआ तो work equal to 0 होगा क्योंकि work का formula यह होता है इसका मतलब work की value 0 आएगी तो work की value 0 आएगी तो first law thermodynamics कैसा हो गया? ऐसा मतलब constant pressure की heat जो होती है वो internal energy change के बराबर होती है देखो आईसो कोरिक प्रोसेस का work done कितना होगा? 0 आईसो कोरिक प्रोसेस का यह दि वर्क डन 0 है तो internal energy change किसके बराबर आएगा? Q के बराबर आएगा internal energy change किसके बराबर आएगा? Q? क्योंकि journal form आई first class thermodynamics के है? journal form यह है कि W equal to Q D U equal to Q plus W W 0 हो गया तो internal energy Q के बराबर आएगा? अब गौर सुनना यहाँ बच्चे गड़बर करते हैं constant value की heat internal energy change के बराबर है चिक करो constant value की heat internal energy change के बराबर है heat internal energy change के बराबर नहीं है heat change के बराबर नहीं है constant value पे जो heat होती है वो change के बराबर है तो यहाँ पर गौर से देखिए constant heat at constant value heat at constant value heat at constant value is equal to internal energy chain और यहाँ पर गौर सुनिए constant value की heat जो होती ही वो state function होती है मैंने आपको चिला चिला के पढ़ाया है कि heat क्या है path function मैंने आपको चिला चिला के पढ़ाया है कि heat क्या है path function heat कैसी है path function मगर constant value की heat state function होती है क्यों क्योंकि उसकी value क्या रही है db आप du state function है जख मारके constant value की heat को भी state function होना होगा क्यों क्योंकि उसकी value du है आप du जब state पर depend करेगा तो अपने आप constant value की heat को depend करना पड़ेगा तो गौर सुनो मैं क्या बोल ला हूँ से कॉंस्टेंट वेलून की हीट यिउ के बरावर होते हैं हीट पाप comum सभी के बरावर नहीं होते हैं को सभिस्ट या इनें पड़ेगी वह इंतर्नल इनर्जी चेंज की बरावर होगी वह स्टेर्ट फंसन होके अच्छा अब इसी तरह से ज़रा समझना आईसो बैरिक प्रोसेस आईसो बैरिक प्रोसेस का मतलब क्या होता है प्रेसर कॉस्टन आईसो बैरिक प्रोसेस का मतलब क्या है प्रेसर कॉस्टन पी कॉल्टू कॉस्टन तो P equal to constant तो DP equal to 0 मगर किसी के फार्मूले में DP आता ही नहीं है तो ये क्या हो गया? Q plus double और ये ऐसा ही लिखा रहेगा इसमें कुछ 0 नहीं है क्यों? क्योंकि constant pressure की heat है constant pressure की heat में ना तो DP equal to 0 DP फार्मूले में ही नहीं, वहां को सिर्फ P है तो इसलिए कोई भी चीज 0 नहीं होगे आइस तो baric process के लिए ऐसे लिखा जारेगा अच्छा, आप देखो, adiabatic process adiabatic process Q equal to 0 तो जब Q equal to 0 है, adiabatic process में तो DU equal to क्या हुआ? Q plus W तो इसका मतलब हुआ, DU जो हुआ, वर्क के बराबर हो गया अब यहां पर भी जखो एक खास बात आ गई वर्क done की value किसके बराबर आ रही है? DU के बराबर आ रही है और वर्क path function है मगर DU state function है तो adiabatic process का वर्क भी state function होता है वर्क path function है मगर adiabatic process का वर्क state function है क्यों? क्योंकि उसकी value DU है और DU state function है तो जब DU initial और final state पर depend करेगा तो जख मारके adiabatic process के वर्क को भी depend करना पढ़ेगा क्योंकि उसकी value DU के बराबर है तो गौर सुनिए वर्क डन of adiabatic process is a state function adiabatic process का वर्क भी क्या है? state function है adiabatic process का वर्क भी क्या होता है? state function होता है क्यों? क्योंकि उसकी value DU के बराबर होती है क्यों? क्योंकि उसकी value DU के बराबर होती है तो जब वर्क की value DU के बराबर है और DU state function है तो adiabatic process का वर्क भी state function होता है अब दिमाग की बत्ती जलाओ वर्क 5 फंसन है वर्क 5 फंसन है मगर एक particular situation का work state function होता है और वो particular situation adiabatic process है adiabatic process का work state function है और उसकी value DU के बरावर है अब जड़े देखो last and final यदि कोई process cycle हो तो देखो यदि process cyclic है तो cyclic process में क्या होगा initial और final state same होगी तो जब initial और final state same होगी तो du equal to 0 होगा तो q equal to किसके होगा minus w भाई process कैसा है cyclic तो जब process cyclic है तो initial state और final state same तो जब state में chain नहीं आएगा तो state function में chain नहीं आएगा क्योंकि du एक state function है du क्या है एक state function तो du की value chain नहीं हो रही है और du की value नहीं change होगी तो du equal to 0 तो work और heat आपस में numerical equal होगे बिद अपोजिट से हैं आपस में numerical equal होगे बिद अपोजिट से हैं तो हर एक process में work अपने को, first law अपने को, first law अपने को इस तरह से exchange करेगा, यह general form of first law है, आइसो थर्मल में इस तरह से हो जाएगा, आइसो कोरिक में इस तरह से हो जाएगा, आइसो बैरिक में इस तरह से हो जाएगा, एडियावेटिक में इस तरह से काम करेगा, और साइकलिक म क्या बात किलिए रही है आप देखो यार इन पर कोश्चन करते हैं यह CSDI अच्छे से ध्यान लख़एगा कप कैसे कैसे काम करता है अब ज़रा इनके कुछ कोश्चन कर लेते हैं जैसे आपको एक आईडिया हो जाए पहला कोश्चन आपकी स्क्रीन पर यह है कि कैसे कोश्चन आएंगे जब तक मैं तो गुट पानी मारता हूं ठीक है तब तक आप लोग जो है आंसर दो को विच आप दो विच वन आप दा फालोइंग एक्क्वेशन ड़स नौट करेक्टली रिप्रेजेंट अपस्ट लॉप थर्मो डाइनमिक्स फॉर्ड गिवन प्रॉसेस इन्वाल प्रॉसेस है तो डियू इक्वल टू जीरू है और डियू इक्वल टू जीरू है तो क्यू और डबलू आपस में बराबर होंगे बिद अपूजिट साइन तो यह तो सही लिखा है वो कह रहा है नौट रिप्रेजेंट तो यह तो सही लिखा है यह आंसर हो नहीं सकता है आ नहीं होगा एडियावैटिक प्रोसेस है तो q equal to 0 तो du equal to हुआ w के क्योंकि du equal to होता है q plus w तो q equal to 0 तो du equal to w के और यहां क्या लिखा है minus w यह गलत है और जो गलत है वही answer है जो गलत है वही answer आइसो थर्मल प्रोसेस है du equal to 0 तो q equal to minus w आएगा तो गलत कौन है b yes very good बहुत सही बहुत सही तो वह गलत पूछ रहा था कि इसमें से गलत कौन है अब एक एक करके बातों को समस्ते जाना है और आंगे बढ़ते जाना है ठीक है अब जैसे यह काम देखो इस question को देखो during compression of a spring the work done is 10 kJ with sign लिखने है work heat in case sign लिखने work का sign आपको पता होना चाहिए heat का sign पता होना चाहिए internal energy का sign पता होना चाहिए अब बताओ spring है spring system है अब spring compress हो रही है इसका मतलब work done on the system spring compress हो रही है तो system पर work काम किया जा रहा है तो वर्क मिलना है तो यह हुआ 10 kJ during compression आप a spring the work done is 10 kJ तो work spring को मिलना है क्यों spring compress हो रही है तो वर्क उसको मिलना है ठीक and 2 kJ is kept to the surrounding as a heat heat निकल लाई है heat निकल लाई है तो माइनस होगे है the change in internal energy du equal to q plus w minus 2 plus 10 पराबर plus 8 kJ minus वाला answer होगा कि plus वाला होगा तो plus वाला होगा बिद साइन लिखना है लाई साइन पर फसाएगा ठीक है plus वाला answer होगा अब इसको देए इस system done 200 J of work as the same time a system done मतलब system काम कर रहा है और इसका मतलब यह कैसा होगा minus यह कैसा होगा minus system काम कर रहा है work done by the system minus at the same time absorb इतनी heat और heat gain कर रहा है तो gain है तो plus भाई मिल लए यह तो plus the magnitude of the change in internal energy वो उसका magnitude पूछ रहा है यह value पूछ रहा है तो du equal to q plus w heat का साइन कैसा है positive work का साइन कैसा है negative तो du equal to i minus 50 J मतलब internal energy कम हो रही है मगर वो magnitude कह रहा है तो mod की बात कर रहा है तो answer आ गया 50 ठीक है ना answer आ गया 50 बात समझ पाई work done a system done तो system ने काम किया तो work negative और system ने काम करते समय heat absorb की तो heat जो हमें मिलेगा वो प्लस जो हमसे जाएगा वो माइनस है और यह सारे question exam में आ रहे है कोई ऐसा न सोचे क्या रहे यार यह तो बहुत easy है इसी इसलिए क्योंकि तुम समझ पा रहे हूं नहीं तो यही सारे question exam में आते है हर एक के for a particular process q equal to minus 10 किलो जूल w equal to 25 किलो जूल which of the following statement is true देख़ो यदि q इतना है w इतना है तो internal energy में change कितना आएगा sorry तो यार internal energy में change पास्ट्यू आ रहे है किलो जूल है किलो जूल है इसका मतलब internal energy बढ़ रही है और यदि internal energy increase कर रही है तो temperature increase कर रहा होगा क्यों क्योंकि temperature internal energy temperature का function है तो जब internal energy बढ़ेगी तो temperature बढ़ेगी क्योंकि internal energy temperature का function है अब देखो question क्या क्या कह रहा है heat flow from the surrounding to the system अब internal energy बढ़ रही है इसका मतलब heat देखो heat का sign कैसा है negative heat का sign negative है इसका मतलब system से heat जा रही है heat का sign कैसा है negative इसका मतलब system heat निकाल ला है तो heat किदर से किदर जा रही है system से surrounding जा रही है heat flow from the surrounding to the system wrong है the system does work on the surrounding work कैसा है positive ये भी wrong है system does work on the surrounding surrounding पर work नहीं कर रहा है system को work मिल ला है क्योंकि work का sign कैसा है positive delta equal to minus 35 kilo जो गलत है plus 15 आ रहा है none of the above is true सही है इन में से कोई true नहीं है भाई heat का sign minus है इसका मतलब system heat निकाल ला है तो heat किदर से किदर जा रही है system से surrounding है है कि नहीं और फिर वो कह रहा है कि system work कर रहा है वर्क असाइन कैसा है पास्ट्यू वर्क असाइन पास्ट्यू होने का मतलब वर्क डन ओन दा सिस्टम हो रहा है system को work मिल ला है system work कर नहीं रहा है अब तुम्हारा मन कह रहा है कि सर हम एक और question करेंगे तो मैंने का कर लो देखो 16 ग्राम बताओ 16 ग्राम आफ ओ टू expended at constant pressure 273.15 कल्विन टू अकुपाइड डबल लिट ओरिजनल वैलू अब यह देखो वर्क डन निकाता है तो यार वर्क डन इक्वल टू होता है माइनस पी इक्स्टर्नल डीवी चेंज इन वैलू है कि नहीं अब पी इक्स्टर्नल की वैलू प्रेसर उन्होंने दिया है constant pressure पे काम हो रहा है अब वो अकुपाई इतना the work done constant pressure अच्छा pressure कितना है यह नहीं दिया है मगर pressure constant ठीक है कोई बात नहीं यह पी है अब देखो dv क्या होगा double the value तो final कितना है to v initial कितना है v तो यह हमारा work done आ गया p into v इतना work done आ गया atmosphere into liter अब किसी तरह p into v की value मिल जाए तो यार यह gas है तो pv equal to nr t को follow करेगा तो हमें p into v की value चाहिए mole कितने है mole बना दिया mass upon molecular mass हमें p into v की चाहिए क्योंकि हमारा work done आया है p into v तो mole कितने है mass upon molecular mass R की value कितनी है answer देखो कैलोरी में चाहिए answer कैलोरी में चाहिए तो R की value 2 डाल दो कैलोरी में 2 होती है temperature कितना है 273.15 अब इसको solve पर दो तो देखो ये आएगा 2 2 से 2 कट गया तो इसका मतलब answer जो है आ रहा है इतना calculation देखो कितनी easy रखी गई है और question अच्छा खाता टब बना दिया गया है मैं calculation बहुत इती रखी तो minus 273.15 वर्क आएगा बास समझे वर्क कैसे आए भाई उसने कहा कि वर्क डन निकालो तो मैंने का formula P into dv है pressure throughout the process constant है और दिया नहीं है तो मैंने माना अभी P है value में change क्या है वो कह रहा है occupied double its original value जितना value था उससे double हुआ है तो final value 2v initial value भी तो हमारा work done ये आगया अब इसकी value पता नहीं है ना तो P पता है न भी पता है तो हमने का PV equal to nrt लगा देते हैं गय से तो PV की value निकल क्या गई nrt nrt की value डाल दिया अंसार गया अब ये बताओ इस question को करके आंसर बताइए du is equal to du किसके बराबर होता है भाई du यदि work के बराबर है यदि du work के बराबर है इसका मतलब इसको 0 की आगया है जब इसको 0 करोगे तब ही तो du work के बराबर होगा पर ये 0 किसमें होता है एडियावैटिक प्रॉसेज में Q equal to 0 होता है तो internal energy change एडियावैटिक प्रॉसेज वर्क के बराबर होती है इंटर्नल इनर्जी चेंज एडियावैटिक वर्क के बराबर होती है इंटर्नल इनर्जी चेंज एडियावैटिक वर्क के बराबर होती है अब इसको करो इसको करिए जल्दी से विच आप दा फालोइंग इस करेक्ट फॉर फ्री एक्सपेंशन आप आईडियल गैस अंडर आईसो थर्मल कंडिशन अब ज़रा गौर से समझे है एक्सपेंशन कैसा है फ्री यदि फ्री एक्सपेंशन है तो वर्क की वैलू जीरो होगी क्यों क्योंकि एक्स्टर्नल प्रेसर जीरो है तो वर्क की वैलू तो यार जीरो आनी है अब चेक करो वर्क की वैलू किसमें जीरो है इसमें जीरो है नहीं इसमें जीरो है नहीं तो यह तो गलत होगे या तो यह या तो यह अच्छा अब और समझो प्रोसेस कैसा है दिखो बहुत आराम से कोश्चन पढ़ा जाता है थर्मोडानिक्स का आइसो थर्माइश इसका मतलब टंपरेचर कॉस्टेंट है अब जब टंपरेचर कॉस्टेंट है तो du की value भी 0 होगी जब internal energy change नहीं है temperature change नहीं है तो internal energy change नहीं होगा thermodynamics का question formula based नहीं conceptual होता है मत्तब जो statement लिखा होता है उसमें कौन सा term use है उसको पढ़ना बहुत जरूरी है मुन्ना समझ रहे हो तो देखो isothermal का मतलब temperature constant temperature constant to the du की value 0 temperature change नहीं होगा तो internal energy में change नहीं आएगा क्योंकि internal energy सिर्फ temperature का function तो du equal to 0 तो temperature equal to 0 और temperature equal to 0 अब यह बताओ यार जब यह हमारा formula है यह 0 है यह 0 है तो जख मारके इसको भी 0 ही आना पढ़ेगा है कि नहीं तो तीनों 0 आए है यह answer आएगा यह वाला नहीं आएगा भाई वर्क जीरो है क्योंकि free expansion है इंटर्म ना isothermal condition है तो du 0 है तो वर q equal to अपने आप 0 हो गया अब यह बताओ इस question को करें और बताइए एंड आइडियल गैस एलाउट टू इक्सपेंड प्राम वन लीटर तो टेल लीटर अगेंस जे अब देखो वर्क डन का हमारा फार्मूला यह माइनस पी इक्स्टर्नल डीवी अब पी इक्स्टर्नल की वैलू कितनी अगेंस अगेंस इक्स्टर्नल प्रेसर वन बार और वैलूम कितना हो दस लीटर एक लीटर तो यह आया नाइन बार इंटू लीटर और आप्सन सारे किसमें हैं आप्सन मांग रहा है किलो जूल में तो यार तो पहले तो इसको जूल बनाओ है न आब यह जूल हुआ आब इसको किलो जूल बनाओ तो किलो जूल बनाने के लिए आपने क्या किया 10 की पावर माइनस 3 से मल्टीपलाई तो यह जो approximate माइनस का 0.9 आ रहा है यह करो approximate 0.9 आ रहा है minus का plus का नहीं है देखो यह 0.9 है यह 9 है तो माइनस का कितना आ रहा है, 0.9, approximate है, यह देखो, कर लोगे, तो देखो मैंने बहुत सारे question आपको first class thermodynamics में करके दिखा है, ठीक है, 8-10 question हम लोगों ने किये, एक question और कर लेते हैं, बहुत अच्छा है, इस question को भी करिए, और समझे, पढ़ो, देखो, अच्छा question है, 3, react with water in an open vessel at 27 degree centigrade against cost, against atmospheric pressure, work done is, तो देखो यार, work done का formula हमारा ये है, p external dv, dv का मतलब volume change, value change, अब pressure उन्होंने दे दिया है, one atmosphere, क्यों, क्योंकि वो कह रहा है, against atmospheric pressure, और atmospheric pressure की value हम in general one atmosphere मानते हैं, clear, अब हमें ना तो v final पता है, ना v initial पता है, आप बताओ, आपने शुरुआत में container में क्या ले रख रहा है, आपने शुरुआत में container में solid ले रख रहा है, देखो, आपने AL4C3 ले रख रहा है, और साथ में पानी ले रख रहा है, वो भी liquid है, तो यार, initial volume क्या है, लगबग 0 के बनाव रहा है, final volume क्या है, volume of gas, क्यों, जब ये reaction करेंगे, open container में, तो जड़ा देखो, बनेगा क्या, आप लोग ने organic में पढ़ा है, कि aluminium carbide जो होता है, वो methane बनाता है, कैसे, ये जो है, ऐसे break होता है, aluminium के उपर होता है, 3 positive, और carbon के उपर होता है, 4 negative, तो ये 4 proton लेगा, 4 proton लेगा, तो ये आजाएगा, चार proton लेगा, तो ये क्या है, gas है, तो final volume क्या होगा, volume of gas के बराबर, और volume of gas कैसे निकलेगा, n, mole कितना दिया है, 1, कैसे, देखो, 1 mole, यदि aluminium carbide की reaction होगी, तो 1 mole में थेन आएगी, चिक करो, 1 mole, sorry, ये गड़बड हुआ, 3 mole आएगी, balance नहीं है, carbon 3, carbon 3, aluminium 4, aluminium 4, ठीक है, और hydrogen 4 तहीं 12, तो च्छे, एक मिनट यार, 4 तहीं 12 हाँ, और 4 तहीं 12, और 4 तहीं 12, तो 24, ये देखो, अब balance है, तो 1 mole aluminium carbide, 3 mole मेथेन निकाल लई है, 1 mole aluminium carbide, 3 mole मेथेन निकाल लई है, तो mole आप गया है, 3, R की value, unit क्या चाहिए, कैलोरी, 2, ठीक है, भाई, क्या लगाओगे, V equal to क्या लगाओगे, n, R divided by P, तो mole हो गया 3, R हो गया 2, T कितना दिया है, temperature, 27 degree, 27 degree का मतलब 300, pressure, constant pressure है, one atmosphere, तो 3 दुनी 6, 6 दुनी, 16, 18, 1800 liter value मारा है, 16, 1800 liter value मारा है, mole आप gas, 3, भाई, gas के mole रखोगे, और 1 mole aluminium carbide, 3 mole methane gas निकाल ला है, यह देखो, यहाँ 1 है, और यहाँ 3 है, तो 1 mole aluminium gas, 3 mole methane निकाल ला है, तो value माप gas निकाल ला है, तो mole आप gas रखोगे, 3 हो गया, R की value, 2 मैंने क्यों रखी है, क्योंकि option calorie में है, और temperature, 27 degree को Kelvin में बना होगे, 300 हो गया, अब pressure, throughout the process, pressure constant है, open container, open container है, अब इसकी value डाल दो, तो यह कितनी आ गई, minus 1800 liter, नहीं नहीं, एक गड़बड हो गई मेरे से, कोई बच्चे बता सकता है, गड़बड क्या है, जब PV equal to NRT लगाते हैं, जब PV equal to NRT लगाते हैं, तो वहाँ R की value जो होती है, यह तो unit and dimension से कटेगा नहीं, लीटर नहीं आएगा, PV equal to NRT में R की value हमेशा वही रखनी पड़ती है, 0.821 into 300, ऐसा क्यों, क्योंकि R की unit यह होती है, 0.821, atmosphere, लीटर, mol inverse, Kelvin inverse, तब कटके लीटर आएगा, यदि कैलोरी रख देंगे, तो लीटर नहीं आएगा, तो मैंने वहाँ पर थोड़ा सगड़बड किया था, तो मैंने उसको सही कर लिया है, ठीक है, आप हो सकता है, पकड़ पाएगो, हो सकता है, ना पाएगो, बैसे पकड़ नहीं पाएगो, 0.0821, इन्टू, तीन तो, इन्टू तीन, तो यह आ रहा है, 73.89 लीटर, 0.0821, तीन, 73.89 लीटर, तो यार, 73.89 लीटर यहां रखने, आप इसको कैलोरी बनाओ, तो पहले आप बनाओगे जूल, यह बन गया जूल, ऐसे, आप जूल को कैलोरी बनाना है, तो जूल को कैलोरी बनाने के लिए क्या करोगे, 4.2 से डिवाइड, 1 कैलोरी इक्वाल टू, 4.2 जूल होता है, तो 4.2 से डिवाइड, तो अब इसको यार, 4.2 से डिवाइड करो, और 100 से मॉल्टिप्लाई करो, तो कैलोरी में आ रहा है 1760 के आसपास 1760 के आसपास आ रहा है कैलोरी में है ना 1760 मतलब वही 1800 के आसपास आ रहा है क्योंकि मैंने वैलू थोड़ी सी इधर उधर ले रखी है हम वैलू थोड़ी दर उधर रखी है ठीक है तो हाँ 1800 के आसपास आप आंसर लिख दीजी है कि 1800 तो आंसर कैसा आगा माइनिस का आंसर कैसा आइगा माइनिस गर्वो सतरफ यह देखे आ है इधर जब आएगा तो यूनिट कर जाएगी है ना मगर ना डालो तो भी ठीक है कोई दिक्कत नहीं है तो आंसर कैसा आएगा माइनस का क्यों क्योंकि वर्क डन आपको करना पड़ेगा एक्सपेंड हो रहा है और यहां साइन माइनस था माइनस चला आ रहा है तो देखो इस तरह से आपको कोश्यनों को करना है इस तरह से आपको कोश्यनों को करना है वर्क डन आप देखो यार इन्थल्पी आप सिस्टम क्या है जड़ा देखिएगा ठीक है यह क्या है जड़ा हीट एट कॉस्टेंट प्रेशर कॉस्टेंट प्रेशर की हीट को मुन्ना इन्थल्पी चेंज बोते हैं मतलब ऐसी हीट जो कॉस्टेंट प्रेशर पर मेजर की गई हो उसको हम लोग क्या बोलते हैं इन्थल्पी चेंज बोलते हैं ध्यान रखेगा यह ऐसा क्यों किया गया ऐसा इसलिए किया गया कि माक्समम प्रॉसेज कॉस्टेंट प्रेशर पे चलते हैं जितने भी प्रॉसेज ओपन वैसल में होंगे वो सब कॉस्टेंट प्रेशर पर होंगे हैं इतने भी process open vessel में होंगे वो सब constant pressure भी होंगे तो enthalpy at constant pressure heat at constant pressure is known as enthalpy clear आद देखो आँगे बढ़ते हैं जड़ा समझते जाईएगा इसके बारे में सारी बाते मैं लिख रहा हूं आप सभी लोग समझें सीच्टी भी देता जा रहा हूं साथ साथ में यह तो definition हो गई अब देखो अच्छो यह कैसता है extensive property है extensive property बट पर मोल पर मोल पर ग्राम इंटेंसिव है बट पर मोल पर ग्राम क्या है intensive property है दूसरा यह state function है यह क्या है state function है और कोई state function है यह बहुत बड़ी बात है मैंने आपको पीछे बताया इसको ध्यान नक्क है तीसरा गौर से सुनिएगा कि अब और आंगे क्या है state function है पर मोल पर ग्राम इंटेंसिव प्रापर्टी है और यह एक्स्टेंसिव है अब गौर से सुनिए यह देऊ इसका गौर से ध्यान दीजेगा मैं क्यार करूँ इंथल्पी ओफ आइडियल गैस ओनली डिपेंड अपॉन टमप्रेचर आइडियल गैस की इंथल्पी स्रिफ टमप्रेचर का function है सिर्फ temperature का function मतलब temperature change होगा तो इसकी value change होगी नहीं तो इसकी value change नहीं होगी नहीं तो इसकी value change नहीं होगी तो ideal gas की enthalpy जो होती temperature का function मतलब temperature constant है तो enthalpy change भी constant रहे ऐसा क्यों? क्योंकि इसका formula होता है ये h equal to u plus pv ये देखो h equal to u plus pv अब ये temperature पर depend कर रही है ideal गैस की तो ये भी depend कर रही है इसका मतलब यदि isothermal process है isothermal process है तो isothermal process की enthalpy change बताओ यदि process isothermal है इसका मतलब temperature constant है तो dh equal to zero है यदि इस तर्मल है तो temperature constant है तो dh equal to zero है क्यों? isothermal process की enthalpy change क्या होगा? zero क्यों? क्योंकि temperature constant है और ये temperature पर depend करती है जो जब temperature में change नहीं आएगा तो इसमें भी change नहीं आएगा अच्छा और आगी ज़रा समझो बापको cyclic process यदि process cyclic है तो यार ये state function है और जब ये state function है तो state पर depend करती है cyclic process में initial state और final state सेम होता है तो जब stage नहीं change होंगे तो इसकी value भी change नहीं होगी तो enthalpy change cyclic process का भी कितना होगा 0 cyclic process का भी enthalpy change कितना होगा 0 होगा ये बात clear रहे अब देखो mathematical form यदि मैं लिखो delta th upon गौर से देखते जाएए इसकी value बताओ क्या लिखोगे 0 क्यो pressure change करने पर enthalpy में कितना change आएगा at constant temperature और temperature पर डिपेंड करती है temperature change नहीं होगा तो enthalpy में change 0 आएगा volume चेंज करने पर enthalpy में कितना change आएगा at constant temperature 0 जीरो, वैलूम चेंज करने पर इन्थल्पी में कितना चेंज आएगा, आइट कॉस्टन टमप्रेचर, जीरो, टमप्रेचर चेंज करने पर इन्थल्पी में कितना चेंज आएगा, आइट कॉस्टन वैलूम, कुछ ना कुछ आएगा, मगर जीरो नहीं आएगा, कुछ ना कुछ आएगा मगर 0 नहीं आएगा यह देखो कुछ ना कुछ आएगा मगर 0 नहीं आएगा तो यह बास समझ गए क्या इंथल्पी extensive property है पर मोल पर ग्राम कर दोगे तो intensive हो जाएगी state function है सिर्फ temperature का function है आइडियल गैस के लिए आइडियल गैस की enthalpy सिर्फ temperature का function है टमप्रेचर चेंज नहीं होगा तो उसकी वैलू चेंज नहीं होगी formula होता है डी यू इक्वल टू यू प्लस पीवी आइस तो thermal process है टमप्रेचर कॉस्टेंट है तो इंथल्पी चेंज जीरो होगा cyclic process में initial और final state सेम होती है मतब state नहीं चेंज होगी state नहीं चेंज होगी तो value नहीं चेंज होगी क्योंकि यह state function है यह इसी चीज का mathematical form है अब जरा यार गौर से इस बात को समझी है ठीक है अब मैं इसको थोड़ा सा और explain करता हूँ फार्मूले को दिखिए देखो बच्चो फार्मूले को explain करता हूँ बहुत अच्छी असे ध्यान दिजीए को कैसे करता है देखो आपने formula पढ़ा है h equal to u plus pb ठीक है अब इसको differentiate करो तो dh equal to आ जाएगा du plus dpb ऐसे dh equal to du plus dpb अब गौर से समझते जाएगा और देखिएगा देखो यह हमारा formula है अब यह कैसे काम करेगा इसको देखिए देखिए h equal to u plus pb अब इसको differentiate करो तो differentiate करोगे तो आपके आप यह चीज आई ऐसे है ऐसे है रुप जो में थोड़ा सा लिख लेता हूँ है ऐसे ठीक अब गौर सुना यदि प्रेशर को हम कॉस्टेंट कर दें तो कॉस्टेंट क्या होता है differential से बाहर आ जाएगा तो यह फार्मूला हो जाएगा dh equal to du plus pdv इसका मतलब यह जो तुम फार्मूला पढ़ते हो dh equal to du plus pdv यह कॉस्टेंट प्रेशर पे होता है जब प्रेशर कॉस्टेंट होगा तो डिफरेंशियल नहीं होगा वह बाहर आ जाएगा तो यह ऐसा जाएगा इसका मतलब यह फार्मूला एट कॉस्टेंट प्रेशर चलता है है कि नहीं? अच्छा अब मालो नो प्रेसर वैरियेबुल है तो जब वैरियेबुल है तो ये फार्मूला कुछ इस तरह से हो जाता है P final v final minus P initial v initial इस तरह से हो जाता है P H equal to d h equal to du U plus P final V final minus P initial V initial तो DH equal to DU plus PDV तो यदि pressure variable है तो यह लगता है pressure constant है तो यह लगता है तो generally हम लोग यह ला यूज करते हैं क्योंकि यह formula as constant pressure है तो DH equal to आ गया DU plus PDV अब इसको देखो further यह कैसे change होता है जरा देखेगा आप सब लोग क्योंकि PV equal to होता है NRT PV equal to है NRT तो जब आप V change करोगे तो क्या क्या change होगा इधर से या तो N change हो सकता है या T change हो सकता है दो चीजे change हो सकती ही न जब आप differentiate करोगे V के respect में तो या तो N change होगा या ये change होगा तो ये कैसे अपने को change करता है जरा गौर से समझेगा इस formula को मैं फिर आपके सामने लाड़ हो देखो तो धु्षब देखिए, dh इकोल तो du U plus PDB, ठीक, अब जब क्या हो, temperature के form में लिखोगे, तो कैसे लिखोगे, N के form में लिखोगे, तो कैसे लिखोगे, देखो, हम सब को पता है, PV equal to होता है, NRT, clear, clear, मालो, chemical reaction नहीं हो रही है, कोई भी chemical reaction नहीं हो रही है, तो जब chemical reaction नहीं हो रही होगी, तो क्या mole change होगे, एक mole gas है, और उसका तुम temperature बढ़ा रहे हैं, तो क्या mole change नहीं जड़ाएंगे, mole change होने का मतलब chemical reaction होना, या तो वो dissociate होगी, या associate होगी, या किसी से reaction करेगी, वो सब तो हमने मना कर रखा है, कि chemical reaction नहीं हो रही है, तो chemical reaction यद अब इसका differential करोगे तो फिर इधार से किसका होगा टी का होगा मतलब टंप्रेचर चेंज हो रहा होगा तो यह चीज ऐसे आ जाएगे दी एच इक्वल टू डी यू प्लस और डीटी डीटी कहलो या डेल्टा टी कहलो यह और डीटी का मतलब क्या है अब्ल टंपरेचर मिनस इनिशल टंपरेचर फिर टंपरेचर मिनस इनिशल टंपरेचर जिरुग फाइनल टंप्रेचर माइनस इनिशियल टंप्रेचर अच्छा अब मालनो केमिकल रियक्शन हो रही हो केमिकल रियक्शन अकर्स यदि मालनो केमिकल रियक्शन हो रही है तो सिंपल्स की बात है कि एन वैरियेबुल होगा एन क्या होगा वैरियेबुल क्यों जब केमिकल रियक्शन होगी तो मोल चेंज होगे तो n variable होगा तो जब n variable होगा तो इस पर differential आ जाएगा तो हमारे पास pv equal to n r t अब n change हो गया तो n को हमने लिख दिया dn लिख दो या फिर इसी को delta n लिख दो और या फिर इसी को delta ng लिख दो तो अब हम इस formula को ऐसे लिख सकते हैं तो जब पच्चो chemical reaction हो रही होगी तब हम ऐसे करेंगे और delta ng equal to क्या है total mole of gaseous product minus total mole of gaseous reactant मतलब gas के mole plus minus करने है total mole of gaseous product minus total mole of gaseous reactant product में gas के mole और reactant में gas के mole को plus minus करना है अब गौर समें यदि liquid phase में reaction हो रही है या solid phase में reaction हो रही है तो delta h approximate equal to होता है delta uk क्योंकि वहाँ पर volume का change लगभग 0 होता है वहाँ पर volume का change क्या होगा लगभग 0 होगा तो यदि यह सब यह जो फार्मूले हैं यह सब gase के लिए है यदि liquid है और solid है phase change नहीं हो रहा है liquid phase में सब कुछ हो रहा है solid phase में सब कुछ हो रहा है तो delta v की value tends to 0 हो जाएगी तो dh और du लगभग बराबर होगे dh और du लगभग बराबर होगे इतनी बात के लिए है इतनी बात के लिए है सबको तो यह वाला कब लगेगा जब reaction नहों हो रही हो temperature change हो रहा हो यदि कहीं पर किसी भी तरह की reaction या physical change हो रहा है तो यह लगेगा प्रेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें अब देखो डेल्टा एंग वाला फार्मुला फिर चेन्ज वोड़ा है अब देखो यह भी डेल्टा एंग जीरो हो तो दी एच और डी यू बराबर होगे dh और du बराबर होगे यह भी delta ng की value greater than 0 है या positive है तो क्या होगा dh जो है वो बड़ा होगा du के क्यों जब delta ng की value positive होगी इसका मतलब du में rt जोड़ोगे तब dh के बराबर होगा यदि delta ng की value negative है तो यह छोटा होगा यह देखे और dh क्या होता है dh को मैंने अभी पढ़ाया है heat at constant pressure heat at constant pressure और dh क्या होता है heat at constant value यह देखो तो यह constant pressure की heat है और यह constant value की heat है यह constant pressure की heat है यह constant value की heat है यह देखिए आइसे clear है clear है clear है तो कब कब क्या क्या होगा इस बात का विशेज ध्यान लटना है पैसे होगा इसका भी ध्यान आप लोगों को रखना पते हैं अब देखो यह सारी बाते यदि पढ़ा दियें तो जड़ा देखो डेल्टा एंजी निकानना मैं थोड़ा सा सिखा देता हूं हो सकता है आप लोगों को दिक्कत आए तो मैं लिख के सिखा देता हूं जैसे यह है ammonia का formation है तो देखो डेल्टा एंजी निकानना है कि ईअइड तो डेल्टा एंजी क्या है टोटाल मोण आप गैस गैस कि प्रोड़क्ट क् firms वह डो कि तॉटल मोण गैसी सीसी प्रोड़क्ट माइनस टोटल मोलाप गैसी स्रेक्टिंट ये देखो आ रहा है ठीक है तो माइनस टू आ है अब जैसे ये रियक्षन है इसको देखो डेल्टा एंजी कितना है प्रोड़क्ट एक और रियक्टन जीरो क्यों सिर्फ गैस के काउंट करना है गैस सिर्फ ये है ये सॉलिड है ये सॉलिड है ये काउंट नहीं होगी सिर्फ गैस काउंट होगी और कुछ भी काउंट नहीं है जैसे ये देखो मैंने मेथेन को बर्न कर दिया तो कार्बन डाय ऑक्साइड आ गई वाटर आ गई ये देखो तो आप देखो delta ng equal to delta ng की value product कितने है एक reactant कितने है 3 minus क्यों ये liquid है 0 ये कैसा ये कैसा तो इस तरह से delta ng आप लोग निकालोगे इस तरह से से Dad NG आप पलोग निकालो के अब इसका डिल्टा NG बताओ जल्दी से सभी लोग है सभी लोग इसका जल्दी से बताएं ते सभी लोग इसका जल्दी से बताएं कि सभी लोग इसका जल्दी से बताएं जल्दी से बताएं पॉर्दा कंबस्ष्ण रियक्ष्ण एट टू-98 कैल्विन अब देखो यह पूछ रहा है डेल्टा एंजी कैसा आएगा तो डेल्टा एंजी की वैलू निकालनो डेल्टा एंजी कैसा होगा जीरो क्योंकि यह सॉल कर दो होका सिस्क्त माइनस हाफ आएगा यह देखोम माइनस हाफ इसकी वैलू निकेटीव है इसका मथलब डिय चोटा है डी यू बढ़ा है दिया चोटा है डी यू बढ़ा है ठीक है न यह दिकूंत अब आपका मन कर रहा होगा और क्तिंव करते इसका बताओ सारे जल्दी बताईए जल्दी बताईए जल्दी बताईए जल्दी बताईए जल्दी बताईए जल्दी बताईए यह एक जल्दी बताईए टाइए जीरो जीरो तैग्श एक्विल्टा टू डिल्टा यू के बराबर इसका मतलब डेल्टा एन जी की बैलू किस्तनी चाहिए जीरो देखो, delta ng की value 0 इसमें आ रही है, इसमें देखो, minus 1 आ रही है, minus 1 आ रही है, minus 2 आ रही है, तो यह आंतर क्या, clear, अब इसको करो, तो यह मैं h w में डाल देता हूँ, क्योंकि यार उसी जैसा question है, तो यह आप घर में करें, अब बात करते हैं इसकी, अब जा देखो यार बच्चो, heat capacity कैसे करोगे, तो गौर्स सुने, सब लोग heat capacity के बारे में, देखो, यह हमारे पास एक matter है, ठीक है, अब इस matter का temperature यार हमें 1 degree centigrade बढ़ाना है, तो अभी यह क्या था, टी कैल्विन पे था, अभी यह किस पर है, टी कैल्विन पे, और इसका temperature कितना बढ़ाना है, एक डिगरी सेंटिगेट, यह देखो, तो एक डिगरी सेंटिगेट, टमप्रेचर बढ़ाने के लिए, जो heat दोगे, उसे ही heat capacity कहा ज़ए, क्या, किसी matter का, एक डिगरी सेंटिग टमप्रेचर बढ़ाने के लिए, जो heat दोगे, उसे heat capacity कहेंगे, मतलब, total heat required to rise 1 degree centigrade temperature for one, sorry, for any matter any matter किसी भी matter का, एक डिगरी सेंटिगेट, टमप्रेचर बढ़ाने के लिए, जो heat दी जाती है, उसो heat capacity कहते है, इसको, बच्चों, हम लोग, रिपरजेंट करते हैं, किस से, इसको, रिपरजेंट करते हैं, सी से, और ये जो है, extensive property होती है, किसी ने का, सर कैसे, मैंने का, ये ब बनानी है, तो एक कप चाय बनाने के लिए, ज्यादा गैस लगेगी, एक कप चाय का, एक डिगरी सेंटिगेट टमप्रेचर बनाना है, चार कप चाय का, एक डिगरी सेंटिगेट टमप्रेचर बनाना है, दोनों में क्या गैस बराबर लगेगी, चार वाले में ज्यादा ल value चेंज हो रही है और यदि सिस्टम को बाइट पाड करने से वाईव चेंज हो रही है तो इसका मतलब वो क्या है मास पर डिपेंड है तो extensive हो गया extensive property अब formula क्या होता है c equal to q upon t कि कि कितना degree centigrade temperature change हुआ dt देखो कैसे समझना dt केलविन टमप्रेचर चेंज करने में हीट देनी पड़ रही है क्यों तो एक डिगरी सेंटिगेट टमप्रेचर चेंज करने में कितनी हीट देनी पड़ेगी तो 1 degree centigrade temperature change करने में जो heat दी जाती है उसी को heat capacity बोलते है तो c equal to आ गया q upon delta t c equal to कितना आ गया q upon delta t अब बताओ unit क्या होगी q की unit क्या होती है joule और divided क्या है t तो per Kelvin या joule per centigrade यह देखो यह इसकी क्या होगई unit होगई clear यह बत तो 1 degree centigrade temperature बढ़ाने के लिए जो heat देते हो उसे क्या कहते है heat capacity बच्चोंने का सर ठीक है अब जब देखो यार यह further दो part में divide हो जाती है यह further दो part में divide हो जाती है कौन कौन से दो part एक है इस specific heat capacity देखो heat capacity को further दो part में divide कर देते हैं एक क्या है specific heat capacity इसको represent करते है ऐसे और एक है molar heat capacity जिसको represent करते हैं cm से अब जड़ा देखो इस चीज को आंगे बढ़ाते हैं इस specific heat capacity मोलर heat capacity क्या होती है कैसे होती है ठीक यदि हम material का mass fix कर दे एक कर दे एक डिगरी centigrade temperature बढ़ाना है मगर एक ग्राम मैटर का तो उसको बोलते हैं specific heat capacity एक डिगरी centigrade temperature बढ़ाना है एक ग्राम मैटर का तो इस पेस्पिक हीट कैपिसिटी मतलब total amount of heat required to rise 1 degree centigrade temperature for 1 gram of matter एक डिगरी centigrade temperature बढ़ाना है एक ग्राम मैटर का तो उसको यह बोलेंगे अब देखो m gram matter का एक डिगरी centigrade temperature बढ़ाने के लिए आप कितनी heat देते हो इतनी तो एक ग्राम के लिए कितनी दोगे तो एक ग्राम के लिए आप इतनी दोगे तो एक ग्राम के लिए जितनी देते हो उसको हम क्या कहते है इस पेस्पिक heat capacity एक ग्राम मैटर का एक डिगरी centigrade temperature बढ़ाना है तो एक ग्राम मैटर का एक डिगरी centigrade temperature बढ़ाने के लिए जो heat दोगे उसको specific heat capacity बोलेगे है यह तो इसको represent करते है एस देतो एस इक्वल्टू हो गया q upon ms delta दी तो q equal to हो गया ms delta दी यह देखो अब इसकी unit क्या होगी तो जरह इसकी unit समझो इसकी unit क्या है जूल पर mass की unit क्या होती है तो mass की unit होती है gram और temperature की unit क्या होती है कैल्विन तो जूल पर क्राम पर कैल्विन आ ठीक है अब इसके बाद यह कैसी प्रापर्टी है इंटेंसिव प्रापर्टी है कैसी प्रापर्टी है इंटेंसिव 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 प्रापर्टी इसको लिए तो यह प्रापर्टी कैसी है इंटेंसिव प्रापर्टी देखो यह extensive है yes mass extensive है yes तो दो extensive property का ratio इस दो extensive property का ratio इंटेंस्य तो यह इंटेंसिव property है के लिए самом that what re þो curry क्या हुआ क्यों यह क्या एकrics fix कर दिया जाए तो molar heat capacity एक mole matter का temperature एक degree centigrade बढ़ाना है तो total amount of heat required to rise 1 degree centigrade temperature for 1 mole matter एक degree centigrade temperature एक mole matter का बढ़ाने के लिए जो heat दोगे उसे molar heat capacity बोला जाएगा अब देखो एक n mole के लिए suppose करो n mole के लिए कितनी heat देते हो q upon delta t तो एक mole के लिए कितनी दोगे अब ये क्या हो गई molar heat capacity हो गई एक mole matter का एक degree centigrade temperature बढ़ाने में जो heat दोगे वो molar heat capacity हो गई इसको represent कर देते हैं cm से आया क्या q upon n delta t तो अब ये क्या आगया q equal to n cm delta t अब बात करें unit के हैं तो unit के आएगी उपर क्या है जूल नीचे क्या है mole और क्या है कैल्विन अच्छा property कैसे होगी ये भी intensive property होगी क्यों intensive property होगी देखो extensive upon extensive mole क्या होता है extensive होता है mole क्या है extensive दो extensive property का ratio है इसलिए intensive है तो अब हुआ क्या किसी matter का 1 degree centigrade temperature बढ़ाने के लिए जो heat देते हो वो heat capacity यदि matter का mass 1 gram है तो वो specific heat capacity और यदि matter का mass 1 mole है तो molar heat capacity है heat capacity का formula c equal to q upon delta t specific heat capacity का formula q equal to ms delta t molar heat capacity का formula q equal to ms delta t अब देखो molar heat capacity further दो पार्ट में divide हो जाती है molar heat capacity further दो पार्ट में divide हो जाती है देखो कौन कौन से दो पार्ट में sorry कौन कौन से दो पार्ट में जरा देखो तेखो कौन कौन से दो पार्ट कौन कौन से दो पार्ट ध्यान दीजिए पहला molar heat capacity at constant pressure molar heat capacity at constant constant value constant value है तो cb constant pressure है तो cb अब ये क्या होते हैं किस तरह से डिजाइन किये जाते हैं जरा इन बातों को आप समझीएगा जरा इन बातों को आप समझीएगा गौर से 1 mole meter का 1 degree centigrade temperature बढ़ाना है at constant pressure तो ये क्या होई total ठीक है total amount of heat required to rise 1 degree centigrade temperature for 1 mole of gas add constant pressure pressure को constant रखते हुए add constant pressure pressure को constant रखते हुए 1 mole gas का 1 degree centigrade temperature बढ़ाते हो तो जो heat दोगे वो molar heat capacity add constant pressure अब देखो total amount of heat total amount of heat required to rise 1 degree centigrade temperature बढ़ाना है एक मोल गयस का add constant value तो क्या हुआ CV अब फार्मूला क्या होगा फार्मूला तो वही रहेगा बस सिंबल चेंज हो गया CV equal to Q upon M ठीक है CV equal to Q upon N delta T तो Q equal to क्या हो गया Q equal to हुआ N CV delta T CM की जगे क्या हो गया CV हो गया भाई अब ही फार्मूला क्या था अब ही फार्मूला हमारा ये था मोल एक है temperature एक डिगरी बढ़ाना है बस constant pressure पर बढ़ाना है तो CV है तो इस समय गौर सुना इस समय जो heat दोगे वो constant pressure की heat होगी total amount of heat required to rise one degree centigrade temperature one mole of gas at constant pressure तो constant pressure पर जो heat दे रहे होगे वो heat at constant pressure होगी और heat at constant pressure को हम लोग क्या कहते हैं heat at constant pressure को हम लोग क्या कहते हैं बताओ भाई जो आपने heat दी वो constant pressure पर दी और constant pressure, sorry, constant volume पर दी और constant volume की heat को हम क्या कहते हैं internal energy change constant volume की heat को हम क्या कहते हैं internal energy change internal energy change अब इधर आजाओ देखो total amount of heat required to rise one degree centigrade temperature for one mole of gas at constant pressure अब तो यह cp equal to हो गया symbol change कर दिया है अब आपने इसको कहा तो यह constant pressure पर आपने heat दी है तो यह ऐसा आगे रहा है अब constant pressure पर जो heat दी जाती है उसको क्या कहते हूं constant pressure पर जो heat दी जाती है उसको कहते हूं delta edge आपने अभी खुद पढ़ाया था थोड़ी देर पहले उसको क्या बोलते है delta edge ऐसे तो delta edge equal to आगया n cp d t और delta u equal to आगया n cv d t clear clear है सको clear अब देखो जड़ा हम बात करते हैं और रिलेशन बिड़ीन cp and cv दोनों में रिलेशन क्या होता है तो देखो हमें पता है delta h equal to delta u plus delta n g r t क्यों? क्योंकि आप देख रहे हो कि एक डिगरी centigrade temperature बढ़ाया जा रहा है सौरी ग्रल लिग गया पुछो क्यों? क्योंकि temperature constant नहीं है temperature variable है एक डिगरी centigrade temperature बढ़ा रहे हो तो जब एक डिगरी centigrade temperature बढ़ा रहे हो इसका हम तो temperature change हो रहा है मगर हम reaction नहीं करा रहे है तो यह वाला formula लगेगा न इसकी value क्या है? nr delta t यह कड़ गया ठीक है? n से n काट दो और चाहो तो ना काटो तो ncp ncv plus nr अब गौर सुनना मेरी बात को ठीक है? तो यह क्या हुआ? ncp minus ncv equal to nr यह कितने mol के लिए है? n mol के लिए n mol of gas अब एक mol के लिए निकालना हो तो यहार n से divide कर दो cp minus cv equal to r one mol of gas क्या यह बात समझ में आई? भाइट देखो dh equal to du plus nr delta t जब temperature change हो रहा हो तो मैंने आपको पढ़ाया है nr delta t डालते है पढ़ाया है कि नहीं पढ़ाया है? कि जब temperature change हो तो delta t delta t कट के है? यह आगया है इससे एक बात और पता चल लए है कि cp की value cv से बढ़ी है cp की value cv से बढ़ी है बढ़ी है तो क्यों बढ़ी है? भाई काम तो सेम कर रहे हो एक मल गैस है? हाँ गैस है एक degree centigrade temperature बढ़ा रहे हो? हाँ बढ़ा रहे है बत एक बार cost and pressure पर बढ़ा रहे हो और एक बार cost and value पर बढ़ा रहे हो वन डिग्री centigrade temperature वन बोल आप गैस एक कॉस्टन प्रेशर एक कॉस्टन वाइलू तो कॉस्टन प्रेशर पर ज्यादा हीट क्यों देनी पर रहे है क्या रीजन है? बताओ क्या रीजन है? वाई cp is greater than cv आप गौर्थ मनना है बहुस तिंपलती बात है देखो ये एक कंटेनर है ठीक है अब इसमें एक मोल गैस है है एक मोल गैस है और हमें एक डिग्री सेंटी के टंप्रेशर बढ़ाना है एक मोल गैस है एक डिग्री सेंटी के टंप्रेशर बढ़ाना है हाँ बढ़ाना है एक मोल गैस है और 1 degree centigrade temperature बढ़ा है अब constant pressure पर बढ़ाना है constant volume पर बढ़ाना है तो container रिजील है volume वैसा ही नहीं change होगा हमें कुछ करना ही नहीं आप 1 degree क्या 2 degree बढ़ा लो भाई आपका कमरा है कमरे का temperature 2 degree बढ़ा लो क्या volume change हो जाएगा नहीं, नहीं change होगा, तो हमें value को constant रखने के लिए कुछ करना ही नहीं है, ठीक मैंने heat दी, उसको आपने कह दिया QV या DU, heat at constant value is known as DU, अच्छा, अब यही काम constant pressure पर करो, एक mol gas है, एक degree centigrade temperature बढ़ाना है, तो जैसे ही तुमने temperature बढ़ाया, तो kinetic energy बढ़ जाएगी, भाई देखो, तुमने temperature बढ़ाया, तो gas की kinetic energy बढ़ गई, अब gas की kinetic energy बढ़ गई, तो यहार motion बढ़ गया, और motion बढ़ गया, तो क्या हुआ, भाई motion बढ़ गया, तो इसका मतलब collision बढ़ गई, अब कोलीजन बढ़ गई तो प्रेसर बढ़ गया अब प्रेसर तो कॉस्टेन डखना है तो यार यह तो प्रेसर बढ़ गया तो क्या करोगे तुम पिश्टन को ऊपर ले जाओगे वैलूम बढ़ा दोके है ऐसे तुम पिश्टन में धक्का मारके वैलूम बढ़ा दो परेसर कम कम हो जाएगा मतलब कॉस्टं मगर बढ़ाने के लिए काम कौन करेगा इनरजी कहाँ से आए सि Is तो इतने को बढ़ाने के लिए दिए गार से आए गाथ वह एक्श्रा है कौकि कॉस्टेंट प्रेसर को कॉस्टेंट रखने के लिए हमें पिष्टन को ऊपर करना पड़ता है और उपर करने के लिए कुछ एक्स्ट्रा इनर्जी चाहिए है क्योंकि यह भी काम तो करना है कि सीवी में तो यह काम नहीं करना था सीपी में यह भी काम करना है तो यह तो जितना CP, CV से जितना बड़ा होता है उतनी इनर्जी कहा जाती है मतनब यह ऐसे लिखा है तो उन दोनों की इनर्जी का जो डिफरेंस है वो जाता कहा है यह है work done by the gas work done by the one mole of gas one mole of gas two rise one degree centigrade temperature at constant pressure pressure को constant रखने के लिए किया गया work है तो जो CP और CV का डिफरेंस है वो work done है और उसकी value कितनी निकल के आती है एक mole के लिए उस work done की value निकल के आती है r क्यों क्योंकि इन दोनों का डिफरेंस यही तो है इन दोनों का डिफरेंस यही तो है तो एक mole के लिए r n mole के लिए कितना work करना पड़ेगा तो simple सी बात है n mole के लिए nr तो इसका मतलब जो तुम r देख रहे हो वो actual में उस work done की value है जो तुम r देख रहे हो actual में वो उस work done की value है जो pressure को constant रखने के लिए gas को करना पड़ा है pressure को constant रखने के लिए gas को करना पड़ा है वो r है वो क्या है r यह देखो तो वो r है पास समझ गये अच्छा समझ गये हो तो एक और note इसी में लिख देता हूँ note है न एक में अट यह सब तो पढ़ा चुका हूँ इसी में लिख देता हूँ गौर सुनिए अच्छा मगर यदि liquid और solid हो case किसका हो liquid का हो case किसका हो solid का हो यदि liquid और solid है तो क्या है cp की value cv के बराबर होगी यदि case liquid और solid है तो cp की value लगभख cv के बराबर होगी क्यों बराबर होगी क्योंकि वहाँ पर pressure constant रहता है एक डिगरी centigrade temperature liquid का बढ़ा होगे या एक डिगरी centigrade temperature solid का बढ़ा होगे तो pressure में कोई change नहीं आएगा gas में आता है क्योंकि gas की kinetic energy बहुत होती है gas में आता है क्योंकि gas की kinetic energy बहुत होती है तो वहाँ पर हमें कोई work done नहीं करना है क्यों? क्योंकि pressure constant रहता है हमें उसको constant रखने के लिए कोई महनत करनी नहीं है हमें pressure को constant रखने के लिए वहाँ कोई महनत नहीं करनी है क्यों पानी का एक डिग्री सेंटीगेट टंप्रेचर बढ़ाओ प्रेसर नहीं बढ़ेगा क्योंकि पानी की काइनेटिक इनरजी बहुत कम है सौलिड की और भी कम है गैस में बढ़ आ पाए तो गैस की प्रेसर को कॉस्टन रखना पड़ता है इस वजह से वर्क करना पड़ता है किलियर है यह बात किलियर है बच्चो ने का सर हाँ किलियर है तो मैंने का अब देखो इस पर कोश्टन कैसे आते हैं क्या इस पर हमारे पास question आ सकते हैं तो धमाक के दार हमारे पास इस पर question आते हैं ज़रा इस question को आप पढ़िए और करिए for all gases CP minus CV equal to R the R is R क्या है change kinetic energy when the temperature of one mole of gas is rise one degree centigrade mechanical work when the temperature of one mole of a gas is increased by one degree centigrade change kinetic energy when temperature of one mole of a gas increase by one kinetic energy नहीं होता है यह work done होता है यह work done होता है जो एक mole gas करती है एक डिगरी centigrade temperature ब्लाने के लिए add constant pressure add constant pressure अब इसको देखो अच्छे से समझो और करो अना add constant value देखो वैलूम क्या है यह कॉस्टेट यदि वैलूम कॉस्टेंट है तो वर्क तो 4 mole N की वैलू 4 होगे और आफ आइडियल गैस वेन हीटेड टमपरेचर इतना तू इतना यह इनिशल टमपरेचर हो गया यह फाइनल टमपरेचर हो गया यह फाइनल टमपरेचर हो चेंज इट्स इंटर्नल इनर्जी इतना इन्टर्नल इनर्जी चेंज की वैलू दिये डियू की वैलू दिय दे।-1 molar heat capacity at constant value cv की value पूछ रहा है तो यार सब कुस तो दिया है d u equal to n cv dt dt का मत्तब t final minus t initial इसकी value क्या है 5000 Joule unit का देहान रखना मोल कितने है 4 cv की value निकान नहीं है temperature 500 minus 300 तो 5000 Joule 4 cv 200 एक दो एक दो यह उड़ा दिया 25 आ गया कि यह आ गया क्या Joule Kelvin inverse mole inverse 6.25 तो वो क्या पूछ रहा है वैलू पूछ रहा है 6.25 मोलर heat capacity at constant value डारेक फार्मूला बेस्ट कोश्चन था फार्मूला लगा भी आप देखो यार एक और कोश्चन इस कोश्चन को देखिए देखिए पार वन मोल आप आईडियल गैस एंड की वैलू कितनी है एक विच आप दीज स्टेट्मेंट मैं मस्ट भी टू ठीक है यू एंड एक इस डिपेंड ओनली ओन टंप्रेचर प्रूप आईडियल गैस का इंटर्नल इनर्जी और इंथल्पी टंप्रेचर पर डिपेंड करता है लिखवाया है और फोकस भी कराया है अच्छा सी पी माइनस टीवी टू आर होता है एक मोल के लिए ट्रू अभी कराया है दी यू एक कवल टू एंड सीवी डी टी होता है फार एनी प्रोसेस अभी कराया है एन की वैलू क्याद कर दोगे बन डाल दोगे क्यों एक मोल गया से देख़ो उपर लिखी है तो यार यह भी ट्रू है थर्मो डाइनमिक्स के तीन इस्टेटमेंट से तीनो टू है अब कंप्रेशिविल्टी फेक्टर इस नाट इक्वाल टु वन यह रॉंग है पॉल्ज है क्यों आइडियल गैस है तो आइडियल का गैस का फेक्टर वन होता है आइडियल गैस है तो आइडियल गैस का compressibility factor 1 होता है तो सही कौन-कौन है A, C, D, A, C, D सही है, A, C, D, यह देखें तो इस तरह के question आ सकते हैं आपको इन्हों को बहुत अच्छे से ध्यान लखना है और करना है Clear? सभी बच्चों को यह बात Clear? चलो, आँगे बढ़ते हैं अब जड़ा देखो यार, degree of freedom क्या होता है? degree of freedom वैसे medical में जरूरत इसकी कमिश्टी में ना के बराबर है ऐसा कोई question जर्नली नहीं आता है कि जो degree of freedom से related हो और कमिश्टी में हो मगर पढ़ा इसलिए देता हूँ कि आप ही सकता है physics में तो इसकी detail पढ़ते हो क्यों? क्योंकि physics में इसकी जरूरत होती है तो दोस्त यार, degree of freedom का मतलब होता है कोई भी molecule कितनी direction में कितने तरह से rotate कर सकता है कोई भी molecule या कोई भी atom कितनी direction में कितने तरह से rotate कर सकता है तो यार, आपके पाद direction कितनी है? यदि आप देखो, तो आपके पाद direction है तीन, x-axis y-axis and z-axis इसका मतलब तीन direction में जा सकता है और जो rotation है, मतलब motion है तो motion भी हम तीन तरह के consider करते है translational vibrational and rotational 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 तीन तरह के motion consider करते हैं तीन तरह की direction, तीन तरह के motion इस में से इस motion को vibrational motion हम consider ही नहीं करते हैं तो क्या हुआ? कोई भी molecule कितने direction में कितनी तरह से motion करता है इसको measure करता है degree of freedom clear? clear अब देखो यह क्या होता है कुछ basic basic point बता रहा हूँ जो अपने काम के है ठीक है? जो अपने काम के है medical के exam के काम के है तो जब देखो each degree of freedom associate एज डिग्री आफ फ्रीडम associate associate half rt kinetic energy प्रतीक डिग्री आफ फ्रीडम half rt kinetic energy associate करता है तो बताओ f degree of freedom कितना associate करेगा? एफ डिग्री आफ फ्रीडम कितना associate करेगा? तो करेगा f r t by 2 और temperature कितना rise करा रहा हूँ? एक डिग्री तो यह हो जाएगा f r by 2 f r by 2 तो गौर से समझे क्या मैंने बताया? कि degree of freedom जो होगा वो कितना होगा? f r by 2 और यही होता है क्या? c v c v equal to होता है f r by 2 और c p equal to होता है f plus 2 by 2 r आपको c p याद रखना है c v याद रखना है और फिर इन दोनों का रेशियो c p upon c v होता है जिसको प्वाइशन रेशियो कहते है इसको क्या बोलते है? प्वाइशन रेशियो इसको क्या बोलते है? प्वाइशन रेशियो c v c p upon c v के रेशियो को प्वाइशन रेशियो तो इस डिगरी आप फ्रीडम अपने साथ अफ कि इनर्चिंवे जाता है डिग्री आफीडंग का फार्मूला होता है यह सीक विुकर टो एफ और भाइज है सीबी के थीद क्णों इस प्लस टू डिवाइड़़ट बाइड़ बाइड़ वार अब दोनों को डिवाइड कर दो तो गमा का फार्मूला कैं अ मैं अब प्लस टू डिवाइड बाई एफ अब देखो अब प्लस टू डिवाइड बाई एफ आ गया प्वेशन रेशियों का फार्म अब हमें यही करना है तो देखो जरा हमें बस इतनी बात याद रखनी है कितनी बात याद रखनी है डिगरी आफ फ्रीडम में पहली बात डिगरी आफ फ्रीडम क्या है तो डिगरी आफ फ्रीडम जो होता है वो क्या है कोई भी मालीक्यूल कितने डैरेक्शन में कितनी तरह से रोटेट करता है हाँ ना तो यहाँ पे क्या है molecule, एक line अपने को और चाहिए होगी, एक line अपने को और चाहिए होगी, यह देखो, यहाँ पे हो गया molecule, यहाँ पे हो गया degree of freedom, यहाँ पे हो गया cv, यहाँ पे हो गया cp, और यहाँ पे हो गया question issue, इसका फार्वुला क्या है, f by 2 divided by f, अब देखो किसका किसका क्या होता है जो अपने को याद रखना है सबसे पहले याद भी कोई मोनो एटोमिक गैस है मतलब जिसकी एटोमिसिटी वन है जैसे हिलियम नियॉन आरगन एस्ट तो इनका डिगरी आप फ्रीडम तीन होता है तो सीवी कितना हुआ थिरी आर बाइटू सीपी कितना हुआ फाइब आर बाइटू पैशन रेसियो कितना हुआ थिरी पैशन रेसियो कितना हुआ फाइट बाइ थिरी अच्छा दूसरा डाइटोमिक यदि डाइटोमिक है जैसे ओटू एंटू हा ना एच्टू तो इसकी डिगरी आफ फ्रीडम कितनी है फाइट तो यह कितना हुआ फाइब बाइट टू आर यह कितना हुआ 7R by 2 यह कितना हुआ 7 by 5 ठीक है आपको बस यह याद रखना है ट्राइटोमिक रेयर है कि आप कहां आ जाए वैसे तो डाइटोमिक भी नहीं आना है ट्राइटोमिक में दो केस होते हैं एक होता है लीनियर एक होता है नॉन लीनियर वैसे तो आएगा नहीं आज आए तो डिग्री आफ फ्रीडम मैंने लिख दिया है वैलू आप निकाल लोगे लीनियर के लिए 7 और नॉन लीनियर के लिए 6 लीनियर के लिए 7 नॉन लीनियर के लिए 6 तो गौर सुनों डिग्री आफ फ्रीडम क्या है कोई धी मालीक्यूल कितने डायरेक्शन में कितनी तरह से रोटेशन करता है मोनो अटामिक का डिग्री आफ रीडम 3 है डाई अटामिक का डिग्री आफ रीडम 5 सीवी इक्वार्टू होता है bạn डायर डू सीपीं क्वार्टू होता कि ए प्लस 2 आरवाई 2 ज़ियर की सब् Hess Usually विवाइदे बाइन इस बाथ को सब हाँ जनता है सभी चल ला है अब इस में से ज़्यादा अपने को कुछ याद नहीं रखना है और अपने पास आता भी नहीं है तो चलो एक इस पर एक कोश्चन कर लेते हैं कि डिगरी आफ फ्रीडम पर एक कोश्चन आएंगे उससे पहले मैं इस चीज बता दू है अब देखो हम लोग व्र को डिफाइन करते हैं अब व्र को डिफाइन करते हैं वरी इंड डिफ्रेंन प्रासरिसंक्रीं कि डिफ्रेंट्स में वर्क क्या-क्यों होगा जैसे वर्क ड करने के दो तरीके हैं ध्यान है सबको अब देखो वार्क डण इन डिफरेंट प्रोसेस कैसे किया जाता है गौर से मेरी बातों को समझेगा ठीक आईसो थर्मल रिवर्सेविल प्रोसेस आईसो थर्मल इन रिवर्स प्रोसेस अब जड़ा ध्यान दो देखो यह हमारा एक कंटीनर है बच्चो ने कहा है मैंने का देखो यह पिश्टन है और यह पिश्टन है बच्चो ने का ठीक मैंने का यार बच्चो यह पिश्टन एक्सपेंड कर रहा है मतलब गैस चो है उपर क्यों जा रही है ऐसे ऐसे यह है वी इनिशियल और यह है वी फाइनल इस तरह से यह है वी इनिशियल यह है वी फाइनल और हो क्या रहा है एक्सपेंशन वह क्या रहा है एक्सपेंशन इस तरह से अब ज़राद देखते जायेगा कैसा और ये हमारे पास गया स्ट है और इस पर लग रहा है एक्सटर्न वाहर से और ये प्रेसर आप गैस है और प्रेसर आप गैस किदर लगेगा उपर की ओर वह भाई पिश्टन को क्या करेगा उपर की ओर धक्का मारेगा यदि expansion हो रहा है तो simple सी बात है गैस का प्रेसर ज्यादा है external प्रेसर कम है अब expansion कब रुकेगा जब दोनों का प्रेसर लगभग बराबर हो जाएगा नहीं तो पिश्टन उपर जाता जाएगा भाई गयास का प्रेसर ज्यादा है गयस धक्का मारती रहेगी जब तक दोनों का प्रेसर सेम नहीं हो जाता है अच्छ वर्क इतना आएगा त तो w equal to minus p external dv और dv की value क्या है final minus initial तो इतना वर्क आएगा कितना वर्क आएगा इतना वर्क आएगा किलियर है देख लो आप किलियर है हाँ माल लो आपको question में value ना दिया जाए तो work कैसे निकालो भाई question में value दिया ही नहीं है तो यह हमारा work का journal formula है इसी को मैं थोड़ा और change क कि वी फाइनल की जिगा क्या लिख सकते हो तो यार हम लोगों को पता है कि वी equal to क्या होगा एन आर टी अपॉन पी आइसो थर्मल प्रोसेद है temperature constant रहेगा कोई reaction तो हो नहीं रहेगा आर वैत ही constant है तो इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ गौर से देखना कि एन ब टी बाहर आगया थी वहन अपान पी फाइनल माइनस वन अपान पी नीशन क्यों पिश्टन ऊपर जा रहा है तो वैलूम चेंज हो रहा है वैलूम चेंज हो रहा तो प्रेशर चेंज हो रहा है वाल ला कि थूख आइसो थर्मल है temperature से में कोई reaction नहीं हो रही है मोल से मैं और में बराबर होंगे जब पिश्टन रुख गया यदि प्रॉसेश इस्टाफ हो गया है तो एक्स्टर्नल प्रेसर फाइनल प्रेसर आपस में बराबर है और यही प्रेसर आप गया से बताओ यही प्रेसर आप गैसे क्यों पिश्टन जब रुकेगा तो क्या है बाहर का प्रेसर अंदर का प्रेसर बराबर होगा न तभी तो पिश्टन रुकेगा बताओ भई है कि नहीं तो आपको ये दो फार्मूले अच्छे से याद रखने है इन रिवर्च मिल में या तो ह है तो यह क्लियर बच्चों ने का क्लियर अब रिवर्सेविल में आजओ कि देखो अब यह रिवर्सेविल प्रोसेश है कि ऐसे कि इस तरह से यह देखो यह गया से अब मुझे बताओ कि अब एक्सपेंसन हो रहा है मगर रिवर्सेविल मेथड से हो रहा है अब रिवर्सेविल मेथड में हर समय एक्लूब्रियम होती है मतलब यह इस तरह से नहों कि इस तरह से हो रहा होगा हर समय एक्लूब्रियम होती है ऐसे ठीक यह इनीशियल हो गया यह फाइनल हो गया उपर से क्या लग रहा है पीग स्टर्नल नीचे से क्या लग रहा है पीग एस ऐसे कर क्या रहा हो एकस्पेंसें सुनते जाईएगा समस ते जाईएगा यदि एकस्पेंसें कर रहा हूँ तो यह कैसा एकस्पेंसें है रिवर्से Tech और इसमें पीख्टंड नील कोस्टेन्ट होता है किलियर किलियर अच्छा अब वर्क की बात आई तो वर्क इक्वर्टू है पी एक्स्टर्नल डीवी अब प्रॉब्लम यह है कि यह पिश्टन रुकेगा इंफनाइट बार प्रॉसेस खतम करेगा इंफनाइट इस्टिप में बताओ तो रिवर्सेबिल प्रॉसेस क्या है कि इंफनाइट इस्टिप में खतम होता है और इंफनाइट टाइम लेता है तो यार इंफनाइट बार वर्क आएगा जित्ते इस्टिप उत्ता वर्क छोटा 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 चोटा वर्क बहुत बार आएगा तो जब इंफनाइट का region यह बहने Libya आगया माइनर का अब टो टो पी की जिगह क्या डाले टो पिस्टन है कि एक्स्टरनल प्रेसर और ग्यास का प्रिस्ट लगभम बरावर है तो गया संब कि प्रेसर की जिगह डाल दिया भाई इसकी जिगह में क्या डाल सकता हूं इसकी जिगह में लिख सकता हूं ना प्रेसर आप गैस क्यों आपस में बरावर हैं दोनों और इसकी जिगह यह लिख सकते हो अब इसको इंट्रिगेट करों तो जब इंट्रिगेट करोंगे तो लगबग यह आ गया है डबलू इक्वार्टू माइनस NR T LN V final upon V initial अब यार इसी को आप लिख सकते हो माइनस 2.3032 log के फ़र्म में NR log V final upon V initial अच्छा कोई बच्चा जो है प्रेसर के फ़र्म में नहीं लिखना चाहता है क्यों नहीं लिखना चाहता है मान लो प्रेसर के फ़र्म में information नहीं है तो यार प्रेसर के फ़र्म में information नहीं है तो गैस है ना तो ideal गैस तो लगेगा तो बायस ला के हिसाब से यह हुआ तो final value upon पूर्ट इनिस्यल वैलूम हुआ जाकर इनिसयल प्रेसर अपन फाइन प्रेसर के ओ तो यदि प्रेसर क्यान हो वैलूम ना गिवें हो तो हम इस चीज को ऐसे लिख देंगे कि यही फार्मूला ऐसे हो या किसी बच्चे ने का नाई ताध आता है मैंनेगा प्तलब रहता ये है कि माल लो temperature लगीवेन हो gas का mole लगीवेन हो तो क्या करोगे तो मैंने का भाई जबो PV equal to NRT होता है process isothermal है तो PYVI equal to PFVF equal to NRT temperature chain नहीं हो रहा है mole chain नहीं हो रहा है R chain नहीं हो रहा है तो NRT की value किसके बराबर है PV के और PV आपस में सारे बराबर है इसका मतलब आप चाहो तो ये लिख दो इनकी जगह पे और आप चाहो तो इनकी जगह पे ये लिख दो ये देखो तो ये formula किसके आगा है ये सतारे formula आगा है reversible process के ये सारे formula किसके आगा है reversible process के आगा है अब graphical representation क्यों work क्या है एक path function और path दोनों में अलग अलग है उतना ही काम इसने एक step में किया है यहाँ से piston चला यहाँ पे पहुंचिया एक step में उतना ही काम इसने infinite step में किया है यहां से यहां तक जाने में इसने infinite step लिए है यहां से यहां तक जाने में इसने एक step लिए है इसका अलग लग है तो वर्क भी अलग लग होगा क्यों क्यों क्योंकि वर्क एक पाथ फंसल तो कौन सा वर्क बड़ा है कौन सा वर्क छोटा है अलग लग है न तो देखो जरा यादि हम इनका graphical representation करें तो देखो क्या आता है कि इसका ग्राफ कैसा बनेगा है कि अधर आती है इधर आए भी है यह इनीशियल स्टेज पिर आप यहां तक आए ऐसे करते करते आप कहां तक गए इन्फनाइट तक गए इन्फनाइट इस्टेप लिए है मैं तो सिर्फ दो इस्टेप का दिखा रहा हूं मैं तो दोष डिखा रहा हूं जब कि यह कैसे यूज वें इंफ़नाईट इस्टप यूज हूए मैं तो स्रीब दो इस्टप लिख रहा हूं रहा हूं ने यूज कितने हूए इंफ़नाइट рийूजám हूए हम सिर्फ दो इस्टेप को दिखाना चाहते हैं यह देखो यह फाइं अब बताओ तो पी इंटु डीवी एक्स इंटु वाई है ना देखो वर्क हमारा क्या है पी इंटु डीवी तो यह यह एक्स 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 तो यह एरिया ही तो बना एक्स इंटु वाई एरिया ही तो बना तो कौन सा एक्स कौन सा वाई आप प्रेशर कौन सा रखते हूं हमेशा एक्स्टर्नल प्रेशर एक्स्टर्नल प्रेशर कौन सा होता है जो फाइनल प्रेशर क तो जड़ा देखो इस चीज को दोनों तरफ का एक साथ बनाता हूं जैसे आप दोनों में डिफरेंसियेट कर पाओ यह इन रिवर्स विल का है यह इन रिवर्स विल का है अब वो रिवर्स विल का है यह देखो पी और यह वी और इसे गया वाई पी आई वी आई पी फाइनल वी और यह एक केंसिप में आ nutrient तो मैंने आपको क्या बताया at the pattern परेशर की वैलूर यह हम गई वैलूम की वैलूर क्या है initial यह आज़े तो यह क्या आप लिए और गार्रीम – War कितना है P external, final Eli – यह बना यह वैलू यह यह वाली है और यह Pressure wX external यह वाला है तो यह जो एरिया है यही तो आया भाई यह क्या है V final – V initial और यह क्या है P external कि वर्क मलब पिश्टन कब रुकेगा जब फाईनल प्रेसर आप गैस और एक्सटर्णल प्रेसर बराबर हो जैए तो वर्क याए अब यहाँ पी क्या हुआ है यह देखो initial है, अब यह infinite bar रुप रहा है, यह कितने बार रुप रहा है, infinite bar, मैं सिर्प दो बार माल लेता है, कि अभी दो बार रुप रहा है, यहां से चला, यहां पे आया, तो यह देखो यहां से चला यहां पर आए तो अब बताओ work क्या होता है P into V जब यहां पर रुका तो pressure कितना है P1 volume कितना है यह भाई यहां से चला और यहां पर रुका तो volume इतना है तो P into V यह आया area निकालना है न तो area क्या है X into Y इसाइड यहां से है यहां से चला यहां पर रुखा तो यहां पर प्रेसर कितना कितना है यहां से लेके यहां तक हैं तो एरिया इंटू है यह आगा paком X इंटू Y कि दो इस homem यहां छलते तो वर्क ज़्यादा आता है इतना ज़्यादा उतने जटएफ होते उतना जश्चैफ होता है देख़ो आप specific में चलो इतना वही काम मैंने किया तो वर्क और किया गयासे फारवला पी इंटू यार यार वाई इंटू एक्स एरिया है इस जगह से लेके इस जगह तक आए तो इस जगह पर प्रेसर कितना है पीवन वैलूम का डिफरेंस कितना है इतना तो यह आ गया पीवन हाइट इंटू यह और जब यहां से यहां पहुंचे तो वैलूम कितना है इतना प्रे उतना ज्यादा एरिया तो देखो यह भी कहीं आइसो थर्मल एक्स्पेंसन हो रहा कि तो जितना ज्यादा इस्टेप उतने ज्यादा वर्प इस टेप वन है तो कि डो estety में किया करका में फिरRI इस्टेब से ज़्यादा थीन stay अग्याक का म 59OC हराओ सबसे ज्यादा कभे होते हैं जब रिवर सीविल होता है कि भािर रिवर सीविल में कितने इस्टेफ होते हैं इफनाइट इसका कभर सबसे ज़्यादा क्वासिटेफ किसमें ? रिवरसबी तोय रिवर जेभिल वर्क सब से जादा आइसू थर्मल की मत्بब इसका मतलब इस रिवर्ज व線 से जाधा वर्क है रिवरसेभिल मगर यह कहां शब्सक्त किसके लिए है expansion के लिए for expansion वो भी कैसा reverse, आईसो थर्मल आईसो थर्मल expansion के लिए यह देखो अब यही यदि compression हो तो उल्टा हो जाएगा compress करोगे तो इन reverse will work जादा होगा reverse will work से for compression वो भी कैसा आईसो थर्मल compression वो भी कैसा आईसो यदि compression आईसो थर्मल है तो यह देखो यदि compression आईसो थर्मल है तो तो first step एक step से ज़्यादा दो step में दो step से ज़्यादा तीन step में तीन step से ज़्यादा चार में चार से ज़्यादा चीतने ज़्याद इसकि उतना ज़्यादा वर्क मगर ये मैंने एक्सपेंशन कमनाया था और और कंपरेशन में इसका जेस्ट होगा क्योंपि आपोजिट प्रॉसस है क्लियर है क्लियर है कि यह छोटी-छोटी बाते याद रखना हो सकथ सकता स्टेटमेंट वाइस पूछी जाए हो सकता स्टेटमेंट वाइस पूछी जाए अब जड़ा देखो यार बच्चो अब मैं आपको सारी बाते बहुत अच्छे से बता रहा हूं इनको जड़ा देखे रहीएगा और समझते जाए यह तो आपने पढ़ दिया अब इसको देखो गदन इन डिफ्रेंट प्रॉसेज में ए टो यार ब्रकम और अब बताओ मैं दो गूट पानी मारता हूं तुम लोग जड़ा इसके बारे में कुछ बताओ देखो गवर समझे फर्स्ट लाग थर्मो डाइनमिक्स क्या कहता है वो कहता है डी यू इक्वल टू होता है फ्यू प्लस डबलू प्रोसेस क्या है एडियावैटिक यदि प्रोसेस एडियावैटिक है तो क्यों इक्वल टू जीरो यदि प्रोसेस एडियावैटिक है तो क्यों इक्वल टू जीरो क्यों इक्वल टू जीरो तो डी यू इक्वल टू डबलू मतलब एडियावैटिक प्रोसेस का वर्क इस्टेट फंसन होता है देखो, वार्क दन, ओफ एडियावाइटिक प्रोसेस, इजे, इस्टेट फंचन, वार्क दन, ओफ एडियावाइटिक प्रोसेस, इजे, इस्टेट फंचन, और यदि इस्टेट फंचन है, तो पास से लेना देना नहीं है, भाई अभी इस्टेट फंचन है, तो पास से लेना देना नहीं है, तो आप चाहे, इर्रिवर्स विल मैथड से काम करो, या रिवर्स यहां पर देखको आप इनीश्वाल और फाइनल सेम है। यहां से चलाす comfortable आप चला we फाइनल उसे ऑऊछ रहो हो फ्या यह यह असे चला आप विट मच रहो हो तो डिश्च रह Wash और इनीश्च आ कि दर पाइनल सेम है इसका तो तो पास से लेना देने नहीं है क्यों क्योंकि वो इस्टेट पंसन है तो यह जो इन रिवर्स विल प्रोसेस का वर्ग कम होता है रिवर्स एविल का ज्यादा होता है यह सब बवाल सिर्फ आइसो थर्मल के है इडिया वैटिक वाले कहते हैं कि देखो भाई हमारा वर्क किसके बराबर आएगी डियू के बराबर इंटर्नल इनर्जी चेंज के बराबर आएगी किसके बराबर डियू के बराबर इसका मतलब जड़ा देखो कितने फार्मूले है आप वर्क का एक अपना सबसे फैमस फार्मूला पीक्स्टर्नल डिवी एक तो यह फार्मूला है एक दूसरा वर का फार्मूला भाई जो इंटर्नल इनर्जी का फार्मूला है इंटर्नल इनर्जी का फार्मूला क्या है एन सीवी डी टी और डी टी का मतलब टी फाइनल माइनस टी नीशिल डी टी का मतलब टी फाइनल माइनस टी नीशिल यह देखो तो हमारे पास दो फार्मुले वर्क या तुम पुराने फार्मुले से निकालेंगे या ncvdt से निकालेंगे ncvdt का मतलब हुआ internal energy वाला फार्मुला और वर्क क्या है state पंसम तो इसमें अब हमें यह करने की जोगत नहीं है कि irreversible है तो यह reversible है तो यह क्योंकि दोनों की वहल्व है अब बात आती है मेरे बचों की वर्क बढ़ा कौन सा है Adiabatic Process के Work बढ़ाया है कि Reversable Process अज्क मतलब Iso Θermal Process के Work बढ़ाया मतलब मैं यहाँ से यहाँ तक आया Temperature constant रखते हुए तो वर्क जदा मिलेगा कि मैं यहाँ से यहाँ तक आया Heat का बिना Exchange किये हुए मतलब Adiabatic Process के तो वर्क जदा मिलेगा तुझरा देखो यार इसके लिए आपको बताता हूँ देखो बात को समझे देखो ये P है ये V है ठीक दोनों लोग यहां से स्टार्ट करते है और आइसो थर्मल के लिए एक्वेशन होती है PV एक्वल टू के ये एक्वेशन आइसो थर्मल प्रोसेस की है और PV की पावर गामा एक्वल टू के होती है एडियावैटिक प्रोसेस की एडियावैटिक रिवर्सेबल प्रोसेस की अब गौर से देखो तो एक का ग्राफ exponential दूसरे का ग्राफ भी exponential तो देखो दोनों का end कैसे होता है कि देखो कि देखो ये वाला जो ग्राफ है ये आईसो थर्मन का है और ये वाला ग्राफ adiabatic का slope ज़्यादा होता है आईसो थर्मन से गामा टाइम्स ज़्यादा होता है तो area under the curve लोगे तो देखो किसका ज़्यादा आएगा आईसो थर्मन का ज़्यादा आएगा तो इसलिए आईसो थर्मन वर्क जो होता है वो ज़्यादा होता है adiabatic वर्क से वो उनकी equation की वज़े से है यदि हम slope निकाले तो slope क्या है dp upon dv तो आईसो थर्मन का slope एडियावैटिक का slope गामा टाइम्स ज़्यादा आता है आईसो थर्मल के slope ज़्यादा होगा तो वर्क कम होगा देखो यह slope ज़्यादा है तो वर्क कम है वर्क क्या है? area under the curve तो यहाँ area under the curve कम आएगा यहाँ पर area under the curve ज़्यादा आएगा तो ध्यान नखिएगा आईसो थर्मल वर्क ज़्यादा होता है area वैटिक वर्क से ठीक है? क्यों एक equation होती PV equal to K दूसरी equation होती PV की power gamma equal to K हाँ न? क्या यह बात के लिए रहे? ठीक है यह छोटे छोटे point याद रखेगा अब देखो यार अब मैं आपको एक table बना रहा हूँ मतलब CSD दे रहा हूँ इसको याद रखेगा बस इसके बाद हमारा वर्क खतम हो जाएगा इस table को बहुत अच्छे से याद रखना है ठीक है यह CSD है जित्ता अभी मैंने पढ़ाया है वो सारा एक जिगह पर summarize कर रहा हूँ एक जिगह पर आपका काम है इसको अच्छे से याद रखना है ठीक है नग अच्छा पहले वर्क आया फिर हीट अच्छा पहले इंटर्नल इनरजी यह अब देखो बच्चो अच्छे से ध्यान देना यार हाँ पहले मैं लिखे तो देखो यह क्या है यह है प्रोसेस कि कौन ते प्रोसेस की बात चल लएए यह क्या है उसका वर्क यह क्या है उसकी हीट यह क्या है उसकी इंटर्नल इनरजी चेंज और यह क्या है उसकी इंखल्पी चेंज किसी भी जगह पे हमसे इतनी बाते पूछी जा सकती है अब अच्छे से देखेगा इन सारी चीजों को कि कैसे करना है अपने को ठीक है देखो बच्चो पहला आपको अभी जित्ता मैंने एक डेड़ घंटे में पढ़ाया है वो सब एक जगए पर समराइज कर देखो यदि हमारे पास आईसो थर्मल प्रॉस्ट तो आईसो थर्मल में दो केस होते हैं एक इर्रिवर्ट प्रॉस्ट और आईसो थर्मल का वर क्या ह है पातफ solchen तो आईसो थर्मल का वर क्या है पहली बात पातबस अन्षें हैंcion करें तो आई तो आईसो थर्मल प्रॉस्ट है आई तो थर्मल तो इर्रिवर्ट फिल प्रॉस्ट है तो वर का फार्मूला होगा यह एक वर्क का फार्मूला होगा यह ठीक है जो मैंने अभी पीछे निकाला था यदि आपको याद हो तो यह है और जब प्रोसेज इस्टाफ होगा तो पी एक स्टर्नल पी फाइनल और प्रेसर आप गैस आपस में बराबर होगे प्रेसर आप गैस आपस में बराबर होगे यह क्या है इर्रिवर्सबिल आईसो थर्मल प्रोसेज किलियर किलियर अब आईसो थर्मल प्रोसेज है तो टंप्रेचर कॉस्टेंट है टंप्रेचर कॉस्टेंट है तो डी यू की वैलू क्या होगी जीरो और डी एज की वैलू क्या होगी जीरो क्यों ये दोनों स्रिफ टंप्रेचर का फंसन होते हैं अब दोनों में से किसी का भी टंप्रेचर चेंज नहीं हो रहा है तो इंटर्नल इनर्जी में भी चेंज नहीं आएगा इंथल्पी में भी चेंज नहीं आएगा और जब ऐ तो यदि तुम से क्यों पूछे तो यहीं वाले फार्मूले लगा दो कर लोगे ठीक है अब लिख नहीं रहा हूं इस दिगे से निकाल देड़ों यह इतना होगा यह इतना होगा अब वर के फार्मूले हमारे यह होगा क्यों क्यों क्योंकि पाथ फंसर अच्छा अब आज और अब ये तो irreversible बताया है न अब ये तो पात पंसर है तो reversible होगा तो क्या होगा आइसो थर्मल reversible process आइसो थर्मल reversible process होगा तो क्या होगा तो फार्वुला ये आएगा ये irreversible के लिए था तो ये reversible के लिए अभी जितने पढ़ाएं हैं वो सब लिख दो माइनस एनर्टी एलन लॉक तो बना लो भी ना यार लॉक वाले नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि जगह कम होती ही तो वाले जल्दी लिख जाएंगे है ना माइनस एनर्टी एलन पी नीसियल पी फाइनल यह प्रेशर के रिस्पेट में यह मादलो टंप्रेचर ना दिया जाएंगे तो आप ऐसे लिख सकते हो कैसे लिख सकते हो यह क्या है रिवर्सेविल प्रोसेस के वर्क है अब सिंपल सी बात है रिवर्सेविल प्रोसेस की हीट क्या होगी वर्क के बराबर विद अपोजिट सहीं होग क्यों ने का संधी च है प्राइब ओड्र tired अब इडीलावाटिक पे तो अभी ये दोनों जीरो है ञेंग mij हिर ग्यों क्यों कि प्राइब अब आओ यहाँ गीजा पर वा एडियाव jáटिक पे कि अब आओ ओडैयाव किर सोरी है कि यह अब रिवर्स एविल और एल रिवर्स अब देखो एडियावैटिक प्रोसेस का वर्क इस्टेट फंसन है और जब यह इस्टेट फंसन है तो दोनों की वैलू बराबर है ठीक ठीक अब एडियावैटिक प्रोसेस है तो q equal to 0 है तो देखो वर्क की वैलू है किसके बराबर तो वर्क की जो वैलू है वो डियू के बराबर है तो वर्क की यार हमारे पास यहां पर इतने फार्मूल है या तो यह हम अपना जर्नल फार्मूला लगा दे है यह हम डियू वाला फार्मूला लगा दे हैं एन सीवी डिटी डिटी के मतलब टी फाइनल माइनल टी नहीं जींगा कुछ है कि रिवर्क की वालू किसके बराबर है डियू के बराबर है तो जो डियू की वालू है इसकी वेल्यinek तो डियू अला फार्मूला अच्छा अप आपक्यू एक्कुल टूं जीरो है तो इसका ते जुज़ दो डीयू की वैलू क्या होगी वर्क के बरावर होगी और ncvdtt होगी डी घ की वैलू क्या होगी ncpdtt होगी ये यूनिवर्सल फार्मूला है ncpdt ncvdt हाण ना ये बताओ कोई भी दिक्कत इस्टेट खमसां इसले अपना ऐसे रहें अब जड़ा देखो यार यह भी प्रॉसेज आइसो कोरिक है अइसो कोरिक है आइसो कोरिक प्रॉसेज है तो वेलूं कॉस्टन है और वेलूं कॉस्टन है तो वर्क इकवल तू जीरो अब वर्क equal to zero है तो constant value की heat को क्या कहते हो डी यू कहते हो तो जो डी यू का formula वही heat का formula और डी यू का formula हमेशा fix है ncbdt और dh का formula भी हमेशा fix है यूनिवर्सल है ncpdt हर केस के लिए स्क्राइब है यह अब माल लो प्रॉसेश आइसोबेरिक है तो आइसोबेरिक प्रॉसेश का वर्क वही फार्मूला इसमें कुछ जीरो नहीं है जब इसको सॉल्व करोगे तो यही चीज ऐसे आज़ाती है nr delta t ऐसे अच्छा अब आप बताओ आइसोबेरिक में प्रेसर कॉस्टेंट है तो यार प्रेसर कॉस्टेंट प्रेसर की हीट को क्या कहते हो इंटर्नल सॉरी इंथल्पी चेंज मतलब हीट की वैलू वही होगी जो इंथल्पी चेंज की वैलू क्यों क्यों क्योंकि यह क्योंकि काउस्टेंट प्रेसर की हीट को हम कहते है dh और dh का फार्मूला क्या मैं एंट cp מכद वही है और द्एज का वही है ओ घीट कवल टू एंट cp ॡॵ्ट कैसे आए समझ पाई कास्टेंट प्रेसर की हीट को इंथल्पी चेंज बोला दाता है कॉस्टन प्रेसर की हीट को इन थल्पी चेंज बूला रहा है अब ज़रा देखो कुछ पॉइंट जो मैंने वहां बताया थे अब उनको समराइज कर देता हूं जल्दी से जल्दी ध्यान नखिएगा है एक श्टेब वरक से ज़दा वरक होता है दो श्टेब का वरक मॉन फामीले रहए धेहन नखिड़ , हैं रहर दोस्त ज़ादा है तीन श्टेब का वरक और सब्से ज्यादा वरक होगा Reversible Work क्यों? क्योंकि इसमें Infinite Step होते है ये जो order है ये Expansion के लिए है Expansion उभी कैसा Expansion? Isothermal Expansion Clear? Isothermal Expansion अब ज़रा देखो Irreversible से ज्यादा वर्क होता है Reversible Work किसके लिए? Isothermal Expansion के लिए ये सब मैं पीछे अभी पढ़ा क्या गया हूँ ये देखो अब इसके बाद Irreversible Work जाबा होता है Reversible Work के लिए तब जब आईसो थर्मल कम्प्रेशन हूँ फिर मैंने आपको पढ़ाया Work आईसो थर्मल वर्क बड़ा होता है Adiabatic Work से और Expansion Expansion के केस ये देखो अब मैं इक और बात पढ़ा रहा हूँ सबसे बड़ा वर्क कौन सा होता है सबसे बड़ा वर्क तो आईसो बैरिक वर्क आईसो बैरिक वर्क सबसे बड़ा फिर आईसो थर्मल फिर Adiabatic और आईसो कोरिक का वर्क तो जीरो होता है इसलिए फिर आईसो कोरिक ये देखो यादि डिफरेंट प्रोसेस के वर्क का compare करें तो ये ये सब physics में ज़्यादा आता है कमिश्टी में कमाता है ये वाला है जैसे ये वाला है जैसे ठीक है मगर मैं पढ़ा दे रहा हूँ मतलब statement लिख दे रहा हूँ कि माल लो statement पूछा जाए तो तुम कर पाऊ माल लो statement पूछा जाए तुम कर पाऊ ये जो मैंने एक अभी लिखा है ये जो table है ये बहुत काम किये है इसमें मैंने सारी बाते आपको बहुत अच्छे तरीके से समझा दी थी अब वो मैंने लिख भी दी है आप इनको देहान ना करें किलियर है अब बच्चे जीद कर रहे हैं कि सर कुछ कोश्चन भी करा दो बच्चे जीद करर रहे हैं कि सर कुछ कोश्चन भी करा दो तो चलो कोशन कर लो When 5 mol of hilium gas अब 5 mol of hilium gas expend isothermally and reversibly 300 kelvin temperature fromור इतना टु इतना the magnitude देख और magnitude पूछ रहा है magnitude of work done, यह पूछ रहा है, अब आप सबसे पहले तो मुझे यह बताओ, कि यार यह process कौन सा है, 5 mole hillion, आराम से question पढ़ा करो, N equal to क्या है, 5, गैस कैसी है, monoatomic, साइच जरुवत पढ़ा है, एक्सपेंड, temperature constant, process reversible है, ठीक है, वैलूम यहां से यहां तक चेंज हो रहा है, initial और final, magnitude पूछ रहा है, तो इसका अब रिवर से विल प्रॉसेस के work done का फार्मूला लगाना है, और आईसो थर्मल प्रॉसेस है, तो हमें पता है, माइनस 2.3032, n, r, t, log, v, final, upon v, initial, n की वैलू कितनी है, 5 mol, r की वैलू कितनी है, जूल में, 8.31, t की वैलू कितनी है, 300, log, final कितना है, 20, initial कितना है, 10, अब इसको और कर लो, log 2 की वैलू कितनी होती है, 0.3, अब इसको multiply कर लो, बस, formula based question था, formula लड़किया, देखो, 2.3032, 5, 8.3, 300, 0.3, यह आ रहाए, 8,602, माइनस का, और यूनिट क्या होगी, जूल, क्यों, क्योंकि r की वैलू आपने जूल में डादी, अब कितना वर्क आप्टेन होगा, तो जूल में है, तो 8,602, अब यह सोचो, integer में question है, direct formula based है, मगर यह भी करना tough होगा, यदि आप process ना पकड़ा पाये तो, हाँ ना, आप चीज़े को पकड़ा पा रहे हो, इसलिए आपके लिए इसलिए है, नहीं तो यह भी question tough है, अब इसको करो, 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 एक पिश्टन फिल्ड बिल, 0.04 मोल आप आइडियल गैस, अब देखो, एन की वैलू दी है, गैस आइडियल है, एक्सपेंड हो रहा है, रिवर्सेविल मेठ़ से हो रहा है, अच्छा, 50 ml to 375 ml at a constant temperature, temperature constant है, तो यदि temperature constant है, आइडियल गैस है, तो यह भी 0, और यह भी 0, temperature constant है, आइडियल गैस है, तो इंटर्नल इनर्जी में चेंज जीरो और इंथल्पी में चेंज जीरो, at 37 degree centigrade, as it does so, it absorb, heat absorb हो रही है, यदि system heat gain कर रहा है, तो positive, and the value of w और q and w for the processes, तो यहाँ देखो, जब इंटर्नल इनर्जी की value 0 है, तो q और w आपस में बराबर होंगे, बिद अपोजिट साइन, यदि q की value आ रही है, प्लस 208 joule, तो w की value आएगी, माइनस 208 joule, है, ऐसा कहीं है, करने में दिख्कत तो नहीं हो, इस question को, करने में दिख्कत तो नहीं, यह question तब तक नहीं हिलेगा, जब तक तुम्हें याला point याद नहीं हो, कि enthalpy और internal energy temperature का function होते है, ideal gas में, अब तुम्हें याद है, तुमारे लिए रद्धी question है, अरे, ऐसा कैसे पूछ रहा है, कमटीशन में, और जिसको नहीं याद है, वो सोचरा निकलेगा कैसे यार, निकलेगा कैसे, तो यह छोटे-छोटे जो points है, thermodynamics के, यही concept है, यह जो मैं points लिखाता हूँ, समझाता हूँ CSD में, यही concept है, इनको ध्यान लखना है आपको, यह जो ध्यान लखोगे, तो देखते ही question हो जाएगा, आपको कुछ करना ही नहीं पड़ेगा, आप जैसे इसको करते, 5 mol of ideal gas, अभी किया था, क्या वही है क्या, उसमें भी तो साथ 5 mol था, 5 mol of ideal gas, gas कैसे है, ideal, at 293 Kelvin temperature is expand, isothermally, आपको जैसे ही, isothermally का temperature constant, temperature constant है, तो du और dh, दोनो की value 0 है, from initial pressure, pi, final pressure, at constant external pressure, p external constant, इतना, the heat transfer in this process is, heat transfer in this process is, क्यों पूछ रहा है, क्यों पूछ रहा है, तो अब क्यों की value वही होगी, जो w की value होगी, with opposite sign, क्योंकि internal energy 0 है, इसका मतलब ले दे के work निकालना है, अब work निकालने में दो समस्षे आए, आई इस तो thermal process है, तो हमें देखना पड़ेगा, reverse evil है या irreversible, क्योंकि reverse evil का अलग formula है, irreversible का अलग, अब बताओ कैसे पुखनोंगे, कहीं नहीं लिखा है कि ये reverse evil है, मगर उसने mention किया, और मैं मारूंगा बहुत क्योंकि मैं, जब भी मैंने पढ़ाया है, इस बात को बार-बार और काफी force के साथ बोला है, काफी force के साथ बोला है, समल्लियों, बताओ जल्दी से comment करके, क्या लिखा है, constant external pressure, external pressure constant कब होता है, किस process में होता है, irreversible में होता है, है, भसे थे, तो ध्यान लखना हो, वो देगा सब कुछ, irreversible process का work लगा दो, कौन सा formula लगेगा, pressure के form में equation दिये, देखो मैं यही पढ़ा रहा था, कि यदि value नहीं दिया होगा, तो कैसे करूँ गे, यह भी पढ़ा है, external pressure दिया है, लगा दो, क्या दिया है, mega pascal, ठीक है, mole दिया है, लगा दिया, आर की value क्या रखने कह रहा है, 8.314 रखने कह रहा है, temperature कितना कह रहा है, भाई temperature दिखना, वह टमपरेचर नहीं दिया क्या, अच्छा, 293, final pressure, 1.3, initial pressure, 2.1, अब क्या करना है, solve, solve करना आपका काम है, अब इसको करो यार, मैं थोड़ी करूँगा, छोड़ दू मैं, बच्चों, कर डालोगे, अब यार, छोड़ देने जो मुझे, 1 divided 1.3, 0.7, 69, 1 divided 2.1, 0.4, 76, अब कर लेते हैं, minus 0.769, ठीक है, into 293, into 8.314, into 5, into 4.3, तो यह आएगा, minus का, minus ही आएगा, 5, 0.6, जूल, अब यूनिट देख लो, क्या पूछ रहा है, जूल में पूछ रहा है कि, कैलोरी में पूछ रहा है, कैलोरी पर मोल में पूछ रहा है, तो कैलोरी पर मोल मिले जाओगे, तो यार यह आजाएगा, minus का, 15.3, 3.5, तो यह value आगई, minus, magnitude पूछ रहा है, नहीं, कितनी heat transfer होगी, तो transfer, heat निकलेगी, कितनी निकलेगी, 15.3, 3.3, मतलब, approach 15, किलो जूल, क्यों, nearest integer में पूछ रहा है, 15 किलो जूल, heat लगभग निकलेगी, और यह question बहुत अच्छा है, क्यों, बच्चे के यहीं नहीं समझ में आएगा, कि formula काउंसा डाले, reverse evil वाला है, irreversible, मगर यदि मेरी बाते, ध्यान से सुनते हो, तो पता चल जाएगा, इसको करो, यह last 10 final, इसको करो, यह कोई और देखूं, एक question मैं और लाया था है, यह सब तो उसके हैं, वो in trophy के, चलो, इसी को कर लो फिर, बताओ, वो पहले करा दिया होगा, बताओ बाई, 2 mole of ideal gas, gas ideal है, X temperature constant, reverse evil expansion है, what is the enthalpy change, इतनी सारी चीज़े दे देता है न, कि तुम कोई न कोई formula डाली दोगे, जोस में आके, तुम जोस में आके, कोई न कोई formula डाली दोगे, एक तो आईसो थर्मल है, तो temperature constant है, ideal gas है, तो ideal gas है, temperature constant है, तो enthalpy किसका function है, temperature का, तो जब temperature नहीं चेंज हो रहा है, तो enthalpy change कैसे आएगा, 0 आएगा, और देखो, mole भी दे रहा है, expansion का volume भी दे रहा है, temperature भी दे रहा है, ऐसा क्यों कर रहा है, कि तुम कुछ डाल दो formula, और formula डाल के गलत कर दो, तो दिमाग की बत्ती जला के रखना, अच्छे दिन, ठीक है, चलो, अब next heading पर चलते हैं, आप ज़र देखो यार बच्चो, अब discuss करने जा रहा है, entropy क्या होती है, entropy क्या होती है, तो बताओ, सारे बच्चे बताएं कि यार, entropy क्या है, entropy क्या होती है, कोई बच्चे बता सकता है, entropy क्या है किसको कहते है entropy बताई entropy क्या होती है बताओ entropy क्या है यह measure करती है measure randomness randomness of system system की randomness सो measure करती है इसी को कहते है disorderness कि system के disorderness को measure करती है कौन? entropy मतलब कितना ज़्यादा randomness है arrangement में कितना ज़्यादा variation है इसको measure करता है entropy इसको किसे represent करते हो इसको बच्चों represent किया जाता है S से इसको represent किया जाता है S से और change in entropy को represent किया जाता है change in entropy को change in entropy को बच्चों हम represent करते है ds equal to entropy final minus entropy initial entropy final minus entropy initial को यह देखो इंट्रॉपी क्या है randomness को measure करती है मतलब जड़ा गौहर से समझीएगा देखो अब मैं आपको कुछ लोग बनाता हूँ उनको जड़ा समझो जैस दे उदर नहीं इधर बनाता हूँ देखो यह है इलू इलू को बना दू और यह है इनके दोस्ट तीलू जल्दी जल्दी बना देते हैं यह देखो कट यह देखो यह इलू इलू के दोस्ट तीलू तीलू के दोस्ट मिलू मिलू के दोस्ट पीलू पीलू के दोस्ट चीलू और चीलू के दोस्ट चिंटू अब देखो यह चार है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे लोग है, अब मैं कहा रहा हूँ कि यह location 1 है, यह 2 है, यह 3 है, यह 4 है, यह 5 है, यह 6 है, अब सुनो, डाक्टर, लतीफा, गौर से देख, इस बात को जरा देहम दो, सुकला जी को हम कितने लोगों से explain कर, exchange कर तकते हैं, जैस कितने लोगों से exchange हो सकते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, तो randomness क्या है, वो 6 लोगों से exchange हो सकते हैं, हो सकते हैं, बिलकुल, यदि मैं system को आधा कर दो, तो अब कितने से हो पाएंगे, तीन से exchange हो पाएंगे, तो number कम हो गए ना, कितने जादा लोगों से exchange हो सकते हो या कितनी ज़्यादा location में बैट सकते हो इसी को कहते है randomness इसी को कहते है randomness तो यार यह बताओ यदि मैं system को by part करूँगा तो randomness कम हो चाहिए और randomness कम हो गई इसका मतलब system के amount पर depend कर रही है इसका मतलब यह क्या है extensive property है तो यह कैसी प्रॉपर्टी है extensive property है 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 तो अब देखो मैं इसके ccd लिख रहा हूं सारे बच्ची इस पर focus करेंगे गौर से देखते जाएंगे entropy के ccd क्या है यह entropy तो पहली बात entropy क्या मेजर करता है मेजर रेंडम ने को मेजर करेगा डिस ओडर नेस को मेजर करेगा ठीक है इसकी absolute value क्या होती है यदि मैं representation पूछू तो entropy को किससे रिप्रजेंट करोगे तो यदि रिप्रजेंट करने की बात आएगी तो बच्चों रिप्रेजेंट करेंगे से चेंज इन इन ट्रॉपी को किस से रिप्रेजेंट करोगे चेंज इन इन ट्रॉपी को तो चेंज इन इन ट्रॉपी को रिप्रेजेंट करोगे डी एस ते और ये किसके बराबर होगी final entropy minus initial entropy सुनते जाईएगा डरिएगा नहीं entropy क्या होगी extensive property होगी क्या होगी extensive property मगर entropy per mole entropy per gram कैसी हो जाएगी intensive क्यों दो extensive property का ratio है दो extensive property का ratio है ये बच्चों state function होती है और कोई भी value state function है तो ध्यान लखना ये बड़ा concept है इसको हम लोग frequently use करते है तो entropy एक state function होता है clear extensive property है और state function है इतनी बात clear होगी definition क्या है? randomness को measure करता है अब randomness किसकी कैसे कैसे होगी और क्या होगा entropy change का order क्या होगा gas liquid solid पचास लोग है तो हम पचास लोगों से exchange हो सकते हैं दस लोग है तो हम दस लोगों से exchange हो सकते हैं तो ध्यान लखना entropy जो है वो number के directory proportional जितने जादा number होंगे उतने जादा entropy होगी number लिख लो या more लिख लो ऐसे इसी वज़े से mixing of gas of gas के entropy क्या होगी? positive होगी मतलब increase कर रही है क्यों? number बढ़ रहे ना? number बढ़ेंगे तो entropy बढ़ेंगे तो मतलब entropy increase कर गई क्यों? number increase कर रहा है mixing of liquid यादि दो liquid को मिला आप दे तो बताओ number बढ़ेंगे ना? बिल्कुल बढ़ेंगे entropy बढ़ेंगे mixing of solid number बढ़ेंगे बढ़ेंगे entropy बढ़ेंगे इनके entropy कैसा है का change? इन सबका entropy change पास्ट हूँ क्यों? number बना रहा है ठीक है? जैसे ये दिखो number जादा तो entropy जादा जैसे किसी ने मेरे से कहा गौर से देख जाओ जैसे किसी ने मेरे से कहा एक mole carbon dioxide gas है अब दो mole carbon dioxide gas है बताओ entropy किसकी जादा है? बताओ ये A है ये B है तो entropy किसकी जादा होगी? जिसके number जादा है physical state तो save है इसका मतलब B की जादा होगी A से number जादा तो entropy जादा clear और जब भी mix करोगे entropy बढ़ेगी clear है? बच्चों ने का clear है अच्छा माल लो number constant कर दिये जाए तो कैसे पैचान होगे? entropy directory proportional है temperature के माल लो number constant है तब क्या है? number क्या है बच्चों? constant rule समझते जाईएगा तो temperature जादा होने से vibration जादा होता है randomness बढ़ती है temperature जादा होने से kinetic energy बढ़ेगी तो temperature बढ़ाओगे तो randomness बढ़ेगी मतलब यदि इसी question को मैं ऐसे कर दूँ देखना एक मोल कारवन डाई ओक्साइड गैस 100 डिग्री सेंटिगेट और एक मोल कारवन डाई ओक्साइड गैस 50 डिग्री सेंटिगेट अब randomness बताओ entropy बताओ तो मोल तो सेम है temperature अलग लग है तो एक entropy जादा होगी B से जितना ज़धा temperature उतनी ज़धा entropy मगर मोल सेम होने चाहिए यहां चेक कोड़ो मोल सेम है अच्छा next rule सुनते जाईएगा मतब समझते भी जाईएगा entropy directory proportional होगी किससे atomic city के atomic city के यदि क्या है number constant है physical state constant है temperature constant है इन तीनों में कुछ नहीं चेंज हुआ है तो फिर entropy atomic city के proportional होगी for example ज़र देखो जैसे मैंने कहा एक मोल oxygen gas एक मोल ozone gas अब यार आप चेप करो physical state same दोनों के दोनों gas मोल same temperature दिया ही नहीं है तो same होगा तो entropy किसकी ज़्यादा होगी तो simple सी बात है जिसकी atomic city ज़्यादा है atomic city किसकी ज़्यादा है ozone की ozone O3 है तीन आटम है oxygen में O2 है दो आटम है तो atomic city ज़्यादा तो entropy ज़्यादा ठीक अब ज़र देखिए अगले पेज़ पे और rule माल लो कोई बच्चा और बदमासी कर दे वो क्या करे atomic city भी constant कर दे तो तो entropy directory प्रपोर्शनल होती है molecular weight के मगर ये तब होगा मेरे दोस्त जब ये सारी चीजे constant क्या number physical state ठीक है atomic city यदि ये सारी चीजे constant है तब क्या होगा तब entropy molecular weight के प्रपोर्शनल होगी तब entropy क्या होगा molecular weight के प्रपोर्शनल होगी क्लियर क्लियर है बात आप लोग जामते ही हो वही आ गए थे हैं परेसान करने लाब कुश तो देखो इस बात का ध्यान नख्येगा जैसे ये question देखो मालो किसी ने ऐसे कह दिया कि यार वन मोल औक्सीजन गैस है और वन मोल नाइक्ट्रोजन गैस है अब अप आओ entropy किसकी जाता है तुझरा चेक करो वच्चो molecular weight चेक करो physical state दोनों कैस है मोल दोनों के बराबर है temperature दिया नहीं गया semi होगा atomicity बराबर है फिर किससे निकलेगा माली प्लॉरवेट माली प्लॉरवेट किसका ज़्यादा है oxygen का कित्ता होता है 32 nitrogen का कित्ता होगा 28 है देखते जाहिए आप अब माल दो entropy जो है और की entropy और की entropy उसके प्यवर फर्म से ज़्यादा होती है क्यों और में randomness ज़्यादा है और प्यवर फर्म बिल्कुल प्यवर होता है तो जैसे माल लो पूछ लिया जाए copper paride 10 gram copper paride 10 gram copper entropy बताओ देखो मैंने लिया 10 gram प्यवर copper ठीक है और 10 gram लिया copper paride copper paride क्या है copper का और है और ये क्या है प्यवर copper है यार तो अब entropy किसमें ज़्यादा होगे तो entropy किसमें ज़्यादा होगी और में ज़्यादा होगी entropy इससे और में entropy जो होगी ज़्यादा होगी किलियर है किलियर है यस अच्छा अब कहानी को और आगे बढ़ा लेते इसको जड़ा देखें तो प्योर फॉर्म की entropy से ज्यादा होगी और की इंट्रॉपी अब इसके बाद जड़ा देखो यार गौर से देखो यदि कहीं पर वैपराइजेशन हो रहा हूँ तो भाई मेरे वैपराइजेसन में क्या होता है लिक्विड जो है वो वैपर में कनवर्ट हो रही है मतलब गैस में कनवर्ट हो तो इंट्रॉपी क्या होगी पाजट्यूट क्यों क्योंकि आप लिक्विड से गैस में जा रहे हो और गैस की इंट्रॉपी लिक्विड से ज्या तो यार आप सॉलिट से वैपर जा रहे हुग तो हिंट्रपी जैंज कैसा होगा पाजिटिक है इसी तरह से आप देखो यार किस्टलाइजेशन में क्या करते हैं की ONE से लीकविड से सॉलीड जाते हैं और जब लिक्विड से सॉलिड जाएंगे तो इंट्रॉपी क्या होगी निगेटिव क्यों क्योंकि लिक्विड की इंट्रॉपी ज्यादा है सॉलिड की इंट्रॉपी कम है लिक्विड की इंट्रॉपी ज्यादा है और सॉलिड की इंट्रॉपी कम है यहां क्या है इंट्रॉपी ज्य कि नहीं कि यस अब इसी तरह से और प्रोसेस देख लो आप ठीक है गौर से देखिएगा एक और मैं बताता हूं यदि कोई केमिकल रियक्षन हो केमिकल रियक्षन के इंट्रॉपी चेंज कैसे निकालोंगे तो दियान लखना इंट्रॉपी चेंज डायरेक्टरी पॉजिट्यू होगा यदि डेल्टा एंजी का साइन निगेट्यू है तो इंट्रॉपी चेंज का साइन भी निगेट्यू होगा और यदि डेल्टा एंजी का साइन जीरो है तो इंट्रॉपी चेंज का भी साइन जीरो होगा जब कोई केमिकल रियक्षन चल लगी हो फॉर देखो मैंने का यार इस रियक्षन की इंट्रॉपी चेंज कैसी होगी बताओ तो आप क्या करो डेल्टा एंजी का साइन निकालो निगेटिव तो इसका मतलब इंट्रॉपी चेंज निगेटिव आएगा गैस के चार मॉल है वो दो मॉल में कनवल्ट हो रहे हैं रियक्टेंड में क्या है चार मॉल में और कनवल्ट किसमें हो रहा है दो मॉल में तो इंट्रॉपी चेंज कैसा आएगा निगेटिव आएगा है और यदि यह देखो ऐसे की आपने अब चिप करो यह गैस यह सॉलिड यह सॉलिड अब डेल्टा एंगी की वैलू कैसे आए प्रोड़क्ट माइनस रियक्टेंड पाजितिव तो डी स की वैलू भी कैसी आएगी पाजिटिव ऐगी डीस की वैलू भी कैसी आएगी, पसिट्व आएगी, किलियर है सबको, क्या किलियर है यह बात है, तो जो डेल्टा एंगी का साइन होगा, वही इसका भी साइन होगा, बच्चों ने का सथ ठीक है, बाद समझे गाएं, और बताइए, और देखे, यदि आप किसी इस्ट्रॉं बेस या सॉल्ट को पानी में डाल लाएं तो इंट्रॉपी इंक्रीज करेंगी क्यों क्योंकि नंबर आप आयन इंक्रीज करेंगे भाई इनको पानी में डालोगे तो नंबर आप पार्टिकल्स increase कर जाएंगे क्योंकि ये dissociate होते हैं ये dissociate होते है तो random less increase कर जाएगी strong acid is strong base salt को पानी में डालते हो तो entropy increase कर दी दो क्योंकि ये dissociate होगे तो आयन बढ़ जाएगे जैसे एक م마ल alcohol को पानी में डाला एक मल NACL को पानी में डाला अब बताओ entropy किसमें increase कर रही है ज्यादा तो NACL वाले में क्योंकि NACL एक मॉल डालोगे वो दो मॉल हो जाएगा अलकोहल एक मॉल डालोगे एक ही मॉल रहेगा वो आयोनाइस थोड़ी होता है तो यदि आप salt को strong acid strong base salt को पानी में डाल यह जो entropy increase हो रही है entropy increase क्यों क्योंकि नंबर आप आयन बना रहे है इस नंबर आ आएंब रहे हैं यह बस स्मूझ पा रहें थो के लिक लिएर यस बच्चे केरें सरक्रिक्षेर नमेंने कि ठीक है और अगला सब्सक्राइब अगला पाइंट है तो यार वह वाला कि रेक्सन करके ऐसा हो जाता है ऐसे इस तरह से तो देखो रस्टिंग आफ आइरन में क्या है हल्चल बढ़ा रही है जब केमिकल रियक्शन होगी तो हल्चल बढ़ेगी यदि आइने मतलब आइरन ऐसा होता तो यह सॉलिड है इसमें कोई हल्चल नहीं है मगर जब यह रस्ट बनाएगा तो एलक्टॉन का ब्रिश्ट लेना देना होगा और एलप्टॉन का लेना देना होगा तो सारी चीजों के चेन्ज आएगा ड़ क capacidad की नहीं है कि यह वाज चलिकी तो अहूं स्हुंझा थिन एंट कि अंटक्री क्टिश से मएड चाहएं कि अक ओन च्रौन रास्मझ गया है सब लो अब देखो adsorption of gas यदि आप किसी solid surface पे gas को absorb करा रहे हो यह gas है और यह solid surface है तो बताओ gas के नमबर बढ रहा है कि कम हो रहे है solid surface पे gas को absorbed करा रहे हो हो तो गैस के नंबर बढ़ा रहें की कम हो रहें सॉलीर सर्पिस पे गैस को एब्सॉर्ब कर वागए तोефर्ण वह गैस के यां है टोल रहां हो हो और गैस के नंबर कम हो तो इंट्रॉपी कीसा आएगा निगेट्व इंट्रॉपी जैंड कैसा आ हो गई अब चलते हैं आंगे अब इसके mathematical form की बात करते हैं अभी तक तो हम लोग इसके definition form की बात कर रहे हैं चलो उसमें से कोश्चन आप करो यह आ गया इस कोश्चन को सभी लोग करके बताएं क्या अंसर आएगा है कि दली ट्रेंडम स्टेट आप वार्ट रिद है कि आपने स्कुली समीजों लार्ट की फिर सॉने की तो लीस्क रेंडूम क्या होगा solid, ice form क्या होता है solid, है ना, तो least randomness किसकी होगी, इसकी होगी, अब जड़ाब अच्छों देखो, mathematical form, mathematical form of entropy, बताओ भाई, mathematical form of entropy क्या आएगा, तो मतलब formula form, तो देखो, entropy change equal to होता है, Q reversible upon T, मतलब entropy change के formula में जो heat लिखनी है, वो reversible process की heat है, Q क्या है, Q reversible का मतलब है, heat at, reversible process, heat at, reversible process, reverse process की heat हमेशा इस जगए पर रखनी है, इस जगए पर हमेशा किसकी heat रखनी है, Q reversible process की heat रखनी है, और कोई heat नहीं रखनी है, heat at, reversible process, upon T equal to entropy change, यह इसका journal form है, यह क्या है, journal formula है, यह इसका journal formula है, यह देखो, ऐसे, clear है, yes, clear है, अब जड़ना देखो यार, इसी बात को थोड़ा आने बढ़ाते है, जड़ा गौर सदिक, अब मैं आपको बताता हूँ, कि यह formula अपने को कैसे कैसे change कर सकता है, अपने को कैसे कैसे change कर सकता है, अब फिर इसके question करते हैं, फिर इसके question करते हैं, clear, clear, देखो, सबसे पहले, यदि एडियावाटिक reversible process, आप एक बात भ्यान लखना, हम सिर्फ reversible process की heat रखनी हैं वहाँ पर, आपको किसकी heat रखनी है, heat at reversible process, मतलब heat किसकी होनी चाहिए, reversible process की होनी चाहिए, इसी लिए एडियावाटिक reversible process है, और एडियावाटिक process की heat क्या होती है, 0, क्यों, एडियावाटिक process क्या होता है, जब heat का transfer ना हो, तो Q की value 0 है, तो Ds equal to क्या है, 0, एडियावाटिक process में entropy chain 0 होता है, Adiabatic Process में Entropy Change 0 होता है Cyclic Reversible Process यदि Cyclic Reversible Process हुआ तो क्या हुआ अब जब बताओ क्या Entropy State Function है Entropy क्या है State Function तो जब यह State Function है तो यार Entropy में Change आएगा नहीं आएगा क्यों नहीं आएगा क्योंकि reversible process का मतलब होता है initial state और final state सेम है रिवर्सेबल process का मतलब होता है initial state और final state क्या है सेम तो जब initial और final प्रॉसेट क्या है तो entropy में change कैसे आएगा क्योंकि entropy तो state function है state पर different करता है isothermal तो तो डीयत एक्वल्टू खुण क्यों क्यों रिवर्सेबल अपॉन्टी क्यों कि माइनस डबलू है रिवर्सेबल अपॉन्टी पच्चों ने का कैसे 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 हमने का बहुँद मारे जाऊगे reverse isothermal process है, तो du equal to kya, 0 जब du equal to 0 होगा, तो क्यों क्या होगा, w के बराबर होगा लोग दिएब सेबिल प्रोशेस की heat है, वो w के बराबर होगी, और w का फार्मुला आपको पता है reversible work done तो आपको आता है क्या nr ln v final minus v initial upon t माइनस माइनस क्या हो गया प्लस तो t से t कर गया तो ds equal to nr ln v final minus v initial और इसी को आपको पता है यह लिख सकते हो nr ln p final minus p initial तो दो फार्मूले आगे तो इंट्रॉपी चेंज का फार्मूला क्या हो गया nr ln v final minus v initial nr ln p final minus p initial कैसे निकला समझ पाए जर्नल फार्म क्या है q reversible upon t q की वैलू w के बराबर है क्यों isothermal process as a du equal to 0 है तो minus w के बराबर है तो w equal to होता है minus nrt ln v final minus v initial तो minus minus plus हो गया अच्छा बच्चों ने का साथ ठीक है अब माल लो isocoric process हो isocoric river table process तो कैसे करोगे तो देखो हमारा जर्नल फार्म है ये अब बताओ isocoric process है इसका मतलब क्या है heat at constant volume है और heat at constant volume को क्या कहते हो दी यू और दी यू equal to क्या होता है ncv dt पताओ भाई isocoric process isocoric का मतलब volume constant होगा तो यहां पर जो heat होगी वो क्या होगी constant volume की heat होगी और constant volume की heat को मुन्ना क्या कहते है heat at constant volume is known as दी यू तो दी यू equal to ncv dt अब दोनों तरह इंटिगेट कर दो n बाहर हो गया cv बाहर हो गया अब करोगे तो क्या हैगा delta s equal to n cv ln t final minus t निस है आपको यह formula याद रखने है मैं तो प्रूप्मेंट कर रहा हूं मगर आपको फार्मूले याद रखने है ठीक है अब माल लो isobaric process हो isobaric reverse मतलब क्या हुआ journal form हमारा यह है मगर isobaric का मतलब हुआ pressure constant इसका मतलब यह heat कहा है constant pressure की heat है और मुन्ना constant pressure की heat को क्या बोलते है सब लोग जल्दी बताओ constant pressure की heat को क्या बोलते है enthalpy change अब integration कर दो तो isobaric process की heat आ गई NCP LN T final minus T ने से लोग यह देखो यह किसकी आ गई आइसो आइस तो बैरिक प्रोसेस की heat आ गई clear है clear है yes अब देखो face transfer यह भी कहीं पर face transfer हो रहा है sorry तो जैसे आप लिक्विड से वैपर में जा रहा है मतलब वैपराइजेशन कर रहे है कि आप सब्लीनेशन कर रहे हो सॉलिड से वैपर में जा रहे है आप आइस को मेल्ट कर रहे हो लिक्विड से सॉली सॉलीड से लिक्विड जा है यह जितने भी process है यह सब के सब process equilibrium पे होते है all time add यह सभी के सभी process equilibrium पे होते है यह सभी के सभी process कैसे होते है equilibrium या भी कोई process equilibrium पे है और उस समय heat exchange है तो वो क्या होगी क्यों reversible होगी इस वज़े से इस process में जो भी heat release होती है वो reversible process की होट होती है reversible process की heat at constant pressure क्यों vaporization equilibrium पे है sublimation equilibrium पे है freezing equilibrium पे है melting equilibrium पे है तो ये सारे process कैसे है equilibrium पे है equilibrium को सब? reversible तो इसका मतलब इन process में जो heat release होगी वो reversible की heat होगी क्योंकि हमारे पाथ जो journal form है उसमें reversible process की heat रखनी है कोई भी heat नहीं रख सकते हो वो heat रखनी है जो reversible की हो तो ये सारे process reversible process है पर ये सारे process open vessel में होते है इसलिए ये हुआ reversible process की heat at constant pressure तो reversible process की heat at constant pressure सब्सक्राइब को डिल्टा जय क्याते हूं कि कि देल्टा इच अफ फिस्ट ट्रांसफर में यह मैं है तो जर्नल फर्म क्या हो गए ठोजर्नल हो गया डिल्याक्षी को लिएवर्सेबिल को शुठ है अपन्टी तो यह उसकी ज़ Quindi दो गें डिल्टा E Mitch of phase मतलब क्या हो रहा है वैपराइजेशन हो रहा है जो भी हो रहा हो अप आप अप अपां टम्प्रेचर तो जर्नल फॉर्म यह बन गया । जर्नल फॉर्म यह बना अब जैसे मालो कोई वैपराइजेशन कर रहा है माल लो कोई वैपराईजेशन कर रहा है तो भाई जब आप वैपराईजेशन कर रहा है तो आप कहां जा रहे हैं लिक्विड से वैपर में जा रहे हैं तो इसका डेल्टाइज क्या होता है इन्थल्पी आप वैपराईजेशन तो इसका ds क्या हो जाएगा enthalpy of vaporization और ये किस temperature पे होता है boiling point पे होता है enthalpy of vaporization और sign कैसा होगा past two delta जो भी आएगा past two आएगा sublimation आप solid से vapor भी जा रहे हो तो delta जो भी आएगा delta h of sublimation upon temperature जिस temperature पे sublimation हो रहा हो आप देखो यदि कहीं पर freezing हो रही हो तो freeze में क्या करते हो solid से liquid liquid से solid में जाते हो तो ये क्या है enthalpy of freezing है कि नहीं enthalpy of freezing delta h अब इसकी वालिव क्या होगी ये ये देखो ऐसे तो जब भी कहीं पर ऐसा आएगा तो ध्यान लखना enthalpy of vaporization enthalpy of freezing enthalpy of sublimation क्यों reversible की जिगए वही रख दोगे क्यों रख दोगे क्योंकि ये सारे प्रॉसेस हमारे reversible process है और reversible है तो हम ऐसा लिख सकते हैं ऐसा लिख सकते हैं क्लियर अब देखो entropy change of reaction मालो कोई reaction हो तो यार कोई reaction होगी तो कैसे निकालोगी जैसे ये reaction अब वो इसका entropy change पूछ रहा है तो भाई entropy change क्या होता है entropy of product minus entropy of reaction ठीक entropy of product minus entropy of reaction अब product की क्या लिख होगे N3 into entropy of C product होगया minus N1 entropy of A plus N2 entropy of B ऐसे ये निकल के आई product minus reactant for example देखो एक question कर रहता हूँ जैसे आपको ये बात समझ में आए है ना नहीं तो आप समझ नहीं पाऊगे एक मिट है तेखो हमारे पास ये ये question दिया nitrogen plus hydrogen plus ammonia calculate entropy change of reaction आपको दी क्या है देख लो entropy of ammonia आपको दी है मैंने माल लिया एक्सवन ठीक है जूल पर मोल पर कैल्पि entropy change of nitrogen एक्सटू जूल मोल entropy change of hydrogen अब बताओ तो entropy of reaction क्या आएगी product की entropy minus reactant की entropy अब value डालो तो product कितना है ये पर मोल है पर मोल है और यहाँ product दो मोल है तो 2 into x1 minus 1 into nitrogen की कितनी है x2 plus 3 into hydrogen की कितनी है x3 तो value क्या आई तो value आई 2 x1 minus x2 minus 3 x ये आया entropy change of reaction ये क्या आया entropy change of reaction 2 x1 minus x2 minus 3 x बास समझ पारो कैसे चिन करो क्या आप समझ पारें कैसे करेंगे येस very good तो चलो अब जरा इसको आंगे बढ़ा देते हैं सब लोग इस question का जवाब दे सब लोग इस question का जवाब दे कैसे करोगे बखब when 2 mole of ideal gas n equal to किसना है तो gas कैसी है ideal cp की value कितनी इदी है 5 by 2 r heated from temperature initial final temperature at constant pressure यदि pressure constant है तो क्या है isobaric process the change in entropy is isobaric process के entropy change का formula होता है ये ds equal to n cp ln t final upon t initial फूटा लिखे है t final upon t initial अब log के form में लिखना है तो 2.3032 अच्छा नहीं नहीं answer इस form में है तो n की value रखो बच्चो कितनी है 2 cp की value 5 by 2 r ln t final 600 t initial 300 2 से जो कर गया 5 r ln log 2 इसा कहीं है इसा कहीं है इसा कहीं है भाई constant pressure पर प्रोसेस हो रहा है इसका मतलब isobaric process है isobaric process के entropy change गुरू कितना है isobaric process का entropy change क्या है n c p l n t final upon t initial बस लगा दिया अच्छा तुम जीद करने लगे कि एक question और करोगे लेको तुम्हाएं अंदर जिद्धी पन बहुत आयार है हाना आओ अनुराथ करो 5 mole of ideal gas n equal to कितना है 5 mole ideal gas expand reversibly मतब reversible process initial volume कितना है 8 decimeter final volume कितना है 80 decimeter temperature कितना है 300 Kelvin entropy change तूच रहा है सबसे पहली बात यह process कौन सा है क्योंकि entropy change तो निकाल देंगे मगर process तो पता चले पूरे process में temperature constant है 5 mole ideal gas expand reversibly from volume इतना तो इतना volume change हो रहा है तो pressure change हो रहा है मगर उसले temperature के change को नहीं बताया वो कह रहा है कि यह पूरा का पूरा process सबता है डिगरी पे हो रहा है तो यह ISO thermal हो गया at temperature 27 degree centigrade वो कह रहा है gas expand हो रहा है 27 degree centigrade पे इसका उन्दब gas expand होते समय temperature change नहीं हो रहा है और जब temperature change नहीं हो रहा है तो भाई यह ISO thermal हो आगा दोगे minus sorry plus 2.3032 and R R की वैलू भाई नहीं दिए तो मैं अपनी तरफ से रख दे रहा हूँ जूर वाली R 2.3032 and R T T की वैलू कितनी है 300 log V final V initial अब यार multiply कर लो log 10 की वैलू अब यह जूल कैल्विन इन्वर्थ क्या आइसा कहीं आज पर है मुन्या ऐसा अउसर को कहीं है नहीं चक्रो something कारो है तो क्या मैंने कहीं गलती कर दिये साजिंआ यार दोस्त जर्टेफ करना कहां करको पड़ा है डिक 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 कोई लँंडो हाँ बताऊ का गर्वाँ कोई बच्छे बता सकता है गरप्र का ये बताऊ बढ़े मैंने एक बहुत बड़ा ब्लेंडर किया है तुम बताऊ तो बताए यार यह तो वर्क-फार्वुला लगा दिया है भाई वर्क इकवल्टि इतना होता है जो जो उसमें मैंने क्या किया वर्क वाला फारूला चिपका दिया और जब लिखा जाता है तो उसमें टी नहीं होता है टी तो कट जाता है ना फार्मूले याद रखना टी क्या होता है कट जाता है और देखो मैं टी यहां लिखे रैठा हूं है है तो यार आंसर जो है ना उसमें टी नहीं होगा यह यह गलद लिखा यह बास समझ पर है अब करो टू पॉइंट्री जीरो थी टू इंटू पाइग इंटू एट पॉइंट्री वन पू मैं भी कि जल्दी कैसे गलती कर सकता हूं तो मुझे लगा कि मेरी कल्क्लेशन मिस्टेक रहती है करता हूं तुम ही किया होगा मगर यहां कॉंसेप्च्छल मिस्टेक था बात समझ पाए पकड़ पाए मैंने क्या गलती की थी मुन्ना पकड़ पाए प्लस वाला होगा क्योंकि दियस इक्वाल टू एन आर एल एन वी फाइनल अपॉन वी निजिया है ना चलो अब हम लोग इतने कोश्चन करने के बाद चलते हैं किस पर गिफ्स फ्री इनर्जी पर लास्ट एन फाइनल हेड़िंग बताओ गिफ्स फ्री इनर्जी क्या होता है तो देखो सब लोग और ध्यान आकना आज हम लोग फर्मो टमस्टी नहीं कर रहा है तर्मोकमस्ट लक्ट से आएगओ ठीक है न a अक dá देखो या जिफ्स फ्री इनर्जी क्या होता है अब इसके बारे में बताते हैं यह क्या मेजर करता है यह सी काम करता है Gibbs free energy जो बच्चों होता है वो measure करता है spontaneous of process मतलब process होगा की नहीं होगा कोई भी process होगा या नहीं होगा उसको measure करता है गिफ्स प्री इनर्जी ठीक है इसका फार्मूला होता है जी इक्वल टू एच माइनस टी ऐसे यह इनर्जी है तो एक्स्टेंसिव प्रॉपर्टी होता है ठीक है बच्चो जैसे ही इसमें गिफ्स प्री इनर्जी पर मोल कर दोगे गिफ्स फ्री इनर्जी पर ग्राम कर दोगे तो यह इन्टेंसिव प्रॉपर्टी हो जाए तो यह इन्टेंसिव प्रॉपर्टी हो जाए ऐसे ठीक है न तो यह क्या हो जाएगा इन्टेंसिव प्रॉपर्टी हो जाएगा इस तरह से अच्छा दूसरा यह स्टेट फंसन होता है यह क्या होता है इस ट्रेट पंसन होता है इस तरह जए कि गिप्स प्री इनरजी जो है वह इस ट्रेट के लिए रहे बच्छोंने का सर्ट मस्त के लिए रहे कोई दिक्कट की बात नहीं है और बताई तो जड़ा देखो यार और बात को समझेगा और सुनेगा अब हम इसके mathematical form को बढ़ाते हैं G equal to क्या है H minus Ts यदि मैं इसको करूं तो यह ऐसे आ जाएगा देल्टा G equal to delta H minus T delta S यह जो फार्मूला है यह है add constant pressure and temperature यह constant pressure और temperature पर फार्मूला होता है क्या delta G equal to delta H minus T delta S बच्चों ने का ठीक है सर अब गौर सुनेगा यदि डेल्टा यह तो फार्मूला हो गया अब इस फार्मूले को और कैसा लिख सकते हो देखो यदि बच्चों हमें enthalpy आप reaction ना दिया हुआ तो तो enthalpy आप reaction की जिगह आप यह डाल सकते हो डेल्टा यू प्लस PDB minus T delta S माल लो किसी कोश्चन में enthalpy आप reaction नहीं दिया है तो यार हमें यदि enthalpy आप reaction नहीं दिया होगा तो internal energy और प्लस PDB डाल देंगे डाल दोगे की नहीं डाल दोगे बच्चों ने का सब CSD दे दो तो मैंने का अच्छा चलू गिर्च फ्री energy के सारे CSD देता हूँ जड़ा गौर समझीगा देखो डेल्टा जी क्वल्टू होता है डेल्टा एच टी डेल्टा एस ये क्या है ये एक फार्मूला है ठीक है at constant temperature and pressure बच्चों ने का ठीक है यदि हमारे पास डेल्टा एच नहीं दिया होगा तो हम ये रख देंगे माल लो हमारे पास प्रेसर ना दिया हो तो यही फार्मूला ऐसे भी लिखा जाता है ध्याने आपको अभी पढ़ाया है वन सौर्ट चलना है तो सभी कुछ अभी अपढ़ाया है मुन्ना दियाच इक्वाल टू डियू प्लस डेल्टा एंजी आर्टी जब रियक्शन हो रही होगी तो डेल्टा एंजी आर्टी और ये प्रेसर वैलूम का चेंज होगा तो ये तो इस फार्मूले को आप ऐसे भी सकते हों है जहां कर जिसकी जरूरत होगी हम यूज कर लए आच्छा यह क्या होता है एक्स्टेंसिव प्रॉपर्टी होता है कि quedreating डी पर म्लल हो और डेल्टा जी परग्राम इंटेंसियो होगा क्यों क्यावकि दो extensive property का ratio है दो extensive property का ratio है, clear है एक बात clear है, अच्छा साथ में ये state function है साथ में क्या है ये state function है ये क्या है, एक state function है अब और आने बढ़ते हैं देखो यदि delta g की value negative है तो process spontaneous होता है तो spontaneous किधर से किधर होता है तो spontaneous होता है lack to right, मतलब forward direction क्योंकि जितने भी statement हम लोग पास करते हैं, सब forward direction की respect में पास करते हैं यदि delta g की value positive है तो non spontaneous होता है किधर से किधर non spontaneous है left से right क्योंकि और non spontaneous ऐसे, तो left से right क्योंकि और non spontaneous है, तो right से left क्योंकि और spontaneous होगा क्यों delta g state function है, तो left से right की यदि positive value है, तो right से left की negative value है मतलब backward reaction spontaneous है backward क्या होगा, spontaneous है मगर सारे statement हम लोग forward की respect में पास करते हैं और यदि delta g equal to zero है, तो हुआ equilibrium है यह देखो, clear होई बात अच्छा, अब delta g negative होने की किछनी condition है, किस किस condition पे delta g negative हो सकता है, क्योंकि delta g negative होगा तो spontaneous होगा, तो spontaneous की condition क्या है, देखो condition of spontaneous, किसी process के होने की condition क्या क्या है उसको जरा देखो किसी भी process के होने की condition क्या क्या है, जरा गौर से देखो हमारा formula यह है और हमारा target है कि delta g को negative लाना है तो देखो, case number one यदि हम delta h की value negative डाल दें और delta s की value past to डाल दें तो आप चेक कर लो, always डेल्टा जी निगेटिव आएगा और इसकी value तुम past to डाल ला हो, चाहे कोई भी value डालो तो sine तो हमेशा negative रहना है, क्योंकि यहाँ पर भी negative है, यहाँ पर भी negative है तो value चाहे कोई भी डालो negative आएगा तो इस case में क्या है, delta जी हमेशा negative रहेगा और इनकी कोई भी value डालो अब इसको देखो, case number two यदि हम इसकी value past to डाल दें और इसकी value भी past to है तो बताओ, यदि इसकी value past to है, इसकी भी past to है तो यह minus है, यह plus है तो इसका मतलब यह बड़ा होना चाहिए तो सभी value के लिए नहीं है यह भी plus डाल दिया, यह भी plus डाल दिया तो हमें तो minus 9 लाना है तो यह बड़ा होना चाहिए इसके और यह बड़ा होना चाहिए इसके तब delta g negative आएगा इसका मतलब सारी वैलू के लिए निगेटिव नहीं है इस पेस्पिक कंडिसन है यह अब केस नमबर ती यह भी डेल्टा एच इक्वल टू आपने निगेटिव डाला और डेल्टा एच इक्वल टू पास्टिव डाला तो जब इसको निगेटिव डाला यह वाला तो हो चुका है इसको भी निगेटिव डाला इसको भी निगेटिव डाला यह भी निगेटिव है तो निगेटिव निगेटिव प्लस और यह निगेटिव है तो माइनस तो यह माइनस है यह प्लस है तो इसका मतलब यह बड़ा होना चाहिए तभी डेल्टा जी निगेटिव आएगा और प्रोसेस स्पॉंटेनियस है चाहे डेल्टा एच और डेल्टा एस की कोई भी वैल्टा बागी कंडीशन में प्रोसेस स्पॉंटेनियस है है मगर कुछ स्पेस्पिक बलिए उन वैलो के लिए जिसमें टी डेल्टा एस की वैल्लु ग्रेटर है डेल्टा एस ठीमी वैल्टा एम्थव consistency यह की कैस यह एन यां और ये पूछी गारिए आपर देख़ो आप देखें जैसे ये देखो q execution which of the following condition is not favorable for feasibility of a process कौम सी condition में process feasible नहीं होगा इसका मतलब डेल्टा जी पास्ट्यू आएगा तो process feasible नहीं होगा तो डेल्टा जी पास्ट्यू कब आएगा अब देख लो भाई डेल्टा जी पास्ट्यू कब आएगा देखो जल दीसे यह दोनों निगेट्यू है और यह बड़ा है तो कोई दिक्कत नहीं माइनस साइन आ रहा है यह पास्ट्यू है और यह भी पास्ट्यू है और यह बड़ा है तो भी माइनस साइन आएगा क्योंकि इसके आनि माइनस लगाए ना यह निगेटिव है और यह पास्टिव है और यह बड़ा है तो भी माइनस साइन आएगा यह पास्टिव है यह पास्टिव है और यह बड़ा है तो अब तो प्लस साइन आएगा ना क्योंकि यह माइनस होता है तो इस पर प्रॉसेस फिस्बिल भाई प्लस माइनस और यह बड देखो यह वाला कोश्चन सबसे अच्छा कोश्चन देखो साइन आप डेल्टा एच एंड डेल्टा एस रिस्पेक्टिवली नेचर आप रियक्षन अब हमारा फार्मूला यह है अब इसको मैच करो दोनों का साइन निगेटिव है यह भी निगेटिव है यह भी निगेटिव है तो इसका मतब यह निगेटिव रहेगा यह पास्ट्यू होगा अब यह स्पॉंटेनियस तब ही होगा जब यह बढ़ा हो अब ऐसा कहां लिखा है इस्पॉंटेनियस ओनली एट लो टंप्रेचर spontaneous only at high temperature spontaneous at all temperature non-spontaneous at all temperature अब देखो यदि ये बड़ा रखना है तो temperature छोटा रखो तो ये बड़ा है ना नहीं तो ये value कैसे बढ़ी आई इस value को छोटी रखनी है ना तो temperature कम होना चाहिए तो spontaneous at low temperature पर ये फिस भी लो जाएगा एक answer P किसमें है अब दूसरा लगाओ इसकी value minus और इसकी value plus तो जब यार इसकी value minus और उसकी value plus रखोगे तो always minus आ रहा है दोनों minus है तो अब किसी भी value के लिए spontaneous है तो spontaneous है इस all temperature temperature कुछ भी रखो कोई फरक नहीं पड़ता क्योंकि दोनों का sign minus है तो B equal to ये गलत हो गया बस ये सही है ये सही है क्या है ये सही है अब आप चाहो तो तीसरा चेक कर लो अब दोनों को जब plus रखोगे तो भाई ये भी plus ये भी plus तो ये बड़ा होना चाहिए अब यदि temperature जादा होगा तो ये बड़ा आएगा तो इसका मतलब इसका क्यों होना चाहिए अच्छा बच्चों ने का सब ठी है बास समझ में आ गई और question मैंने का और question करा देखो अब जरे देखो बच्चों ये वाली बात अच्छे समझना कि मैं क्या लिखने जा रहा हूं क्या पढ़ा रहा हूं गौर समझेगा देखो मैंने का spontaneous temperature spontaneous and equilibrium temperature of process इस बात को जड़ा समझो कि spontaneous and equilibrium temperature of process क्या होता है गौर सुनिएगा सब लो डेल्टा जी इक्वल टू है डेल्टा एच माइनस टी डेल्टा एस यदि डेल्टा जी की वैलू मैं 0 डाल दू तो ये process किस पे हुआ equilibrium पे क्योंकि equilibrium पे डेल्टा जी की वैलू 0 होती है equilibrium पे क्या होता है डेल्टा जी 0 होता है तो यदि डेल्टा जी इक्वल टू 0 डिख रहा है इसका मतलब process equilibrium पे तो जब equilibrium पे है तो ये ऐसे होगा इसका मतलब ये जो temperature आया ये equilibrium temperature आया equilibrium temperature क्या होता है delta H मतलब enthalpy of reaction और entropy of reaction के ratio के बराबर यहाँ 0 डालोगे तो यही तो आयेगा equilibrium temperature क्या होता है enthalpy of reaction और entropy of reaction के ratio के बराबर अच्छा यदि मैं delta G की value negative डालो जब negative डालता हूँ तो process क्या है spontaneous अब process spontaneous है तो delta G की value negative कैसे आएगी जब यह बढ़ा हो इससे तभी तो negative है यह और यह बढ़ा है इसका मतलब हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं बच्छों ने का हाँ लिख सकते हो तो इसका मतलब क्या हुआ T T spontaneous क्या है इस ratio से बड़ी value T spontaneous है चेक करो T spontaneous क्या है इस ratio से बड़ी value T spontaneous है इस ratio से बड़ी value टी इस पॉंटेनियस है और इते रेसियों के बराबर वैलू है इस को सबक्लोब्रह तंप्रेचर इसका मतलब साफ साफ समझ में आ रहा है कि यह इस पॉंटेनियस के ब्राबर है waking लेओं तो T spontaneous बड़ा है T equilibrium से, इसका मतलब साफ साफ समझ में आ रहा है, चिक कर लो, इस ratio के बराबर equilibrium temperature होता है, इस ratio से बड़ा temperature spontaneous temperature होता है, ठीक है कि नहीं, और इस से छोटा temperature non spontaneous temperature है, यदि equilibrium से छोटा temperature है, तो non spontaneous है मतलब process नहीं होगा, non spontaneous process, यह देखो, अब इस पर question कैसा आ सकता है, तुझरा यह देखो, नहीं यह वाला नहीं है, मैं लाया तो था यार बच्चों तुमारे लिए एक question ऐसा, equilibrium temperature होला, I think यह है, देखने देखो, देखो, A plus B, reversible C plus D, delta S equal to इतना, at what temperature the reaction will occur spontaneous for left to right, अब spontaneous temperature पूछ रहा है, spontaneous temperature की value इस ratio से बड़ी होती है, अब यह ratio निकालो, इसकी value कितनी है, 10,000 Joule, और इसकी value कितनी है, 33.3 Joule, unit का ध्यान नखना, अब divide करो, तो जब आप divide करोगे, देखो, 10,000 divided by 33.33, तो वो आ रहा है, 300.3 Kelvin, तो इस temperature पे, यह तो equilibrium temperature है, इसका मतलब spontaneous होने से के लिए इससे बड़ी value होनी चाहिए, इससे बड़ी value की चाहिए, तो ऐसा कौन सा temperature है, यह तो equilibrium temperature है, यह तो non spontaneous temperature है, यह answer, तो इस तरह का question आ सकता है आपके लिए, clear, clear, अब जड़ा देखोंगे यार बच्चों, इसके बाद, last and final, subtopic, मतलब इसी में है, छोटा सा, क्या है, छोटा सा ज़रा देखोंगे, किसी reaction का delta G कैसे निकालोंगे, बस यार 5 मेंट और लूँगा आपके, आना, देखोंगे, delta G standard क्या होता है, पहले वो पढ़ा देखोंगे, standard, gives free energy, इस tender gives free energy क्या होता है, इसको बोलते हैं, delta G not, तो यह क्या होता है, if gives free energy measured at 298 Kelvin temperature and one atmospheric pressure, यदि delta G, तो जब standard form में होगा, तो सब कुछ standard form में चलेगा, ऐसे, सब कुछ standard form में चलेगा, इस तरह से, clear, अच्छा, delta G, standard और delta G के बीच में यह relation होता है, यह question ratio है, यह सब कुछा होता है, delta G standard और equilibrium constant के बीच में यह relation होता है, direct relation based question आएंगे, यह देखू, delta G not equal to minus RT log equilibrium, clear, अब एक और बात, वो क्या है, देखो, गवर सुनिया, delta G standard of, standard state, of element, is supposed to be zero, देखो, delta G standard को zero suppose किया गया है, किसका, natural form का, जैसे hydrogen किस form में एक्जिस्ट करता है, gas, तो उसकी value zero, oxygen किस form में एक्जिस्ट करता है, gas, तो उसकी value zero, delta G standard zero, iodine किस form में एक्जिस्ट करता है, solid, तो उसकी value zero, मगर iodine gas की value zero नहीं होगी, हमने किसको zero suppose किया है, हमने उसको suppose किया है, जो उसका natural form हो, delta G standard of natural form, मतलब most stable state of element is zero, जिस form में वो nature में एक्जिस्ट करता है, उस form को हम लोगों ने zero suppose किया है, जिस form में वो nature में एक्जिस्ट करता है, उस form को हम लोगों ने zero suppose किया है, ठीक है, जैसे आयोडीन solid form में exist करता है तो solid की value आप 0 डाउस रखते हो मगद delta G standard को 0 suppose किया है delta G को नहीं किया है ध्यान लखना delta G standard को 0 suppose किया है delta G को नहीं clear यह वाला point बहुत important है question करते समय काम आएगा clear बच्चों ने का sir clear है तो मैंने का यार एक question हो जाए है बच्चों ने का हो जाए है मैंने का ठीक है अब देखें मैंने इस तरह से पूछा देखो मैंने का यार यह एक reaction है ZN solid plus oxygen gas plus ZN O 2 as a solid मैंने का अब गुलेट delta G standard of reaction if delta G standard of ZN O solid is minus या plus इतना किलो जूल पर मोट अब बताओ answer क्या आएगा option मैं दे रहो so minus of none अब delta G आप reaction कैसे लिखोगे delta G standard of reaction delta G standard of product minus delta G standard of reaction अब देखो product कौन है यह इसके कितने मोल है दो दो into delta G standard of ZNs इसके कितने है दो दो into delta G standard of ZN plus one into delta G standard of oxygen इसकी value आपने 200 यह 100 डाल दी किलो जूल अब इसकी value क्या रहा ZN किस form में नेचर में exist करता है solid form में तो इसकी value अपने तरफ से डाल दो 0 जो जिस form में नेचर में exist करता है उस form का delta G 0 सपोस किया गया है delta G standard जो जिस form में नेचर में exist करता है उस form का delta G standard 0 सपोस किया जडन solid form में एक जिस्ट करता है आउकसीजन गैस form में exist करता है इसलिए जी रूख तो आंसर क्या आगया है कि देखो है कि एक है कि लिए कि लिए कि लिए है हाँ है तो बच्चों सारा चैप्टर खतम कर दिया है ठीक है पूरा थर्मोडाइंस खतम कर दिया है हो सकता है लास्ट में थोड़ी स्पीड ज्यादा रही हो मैंने स्रिफ बोर्ट पर फोकस किया हो मगर मैं बस इतना चाहे रहा था कि आप लोगों को क्रिस्प फाम में सारा चैप्टर कम से कम टाइम में करा दूँ और बिद कोश्यन हम लोगों ने 120 स्लाइड कर ली है वही 120 स्लाइड और मेरे इसाफ से तो आप इसको बहुत अच्छे से इंज्वाई करिए पढ़ाई करिए थोड़ी बहुत चीज़े यादि किसी को कन्फ्यूज है तो फिर से रिवीजन करिए और यह बेस्ट है थर्मुनाइं बहुत बड़ा चैप्टर है इसको बहुत अच्छे से क्रिफ्ट करके हम लोगो कोई और है मगर अपना काम हम लोग बेस्ट करें ठीक है तो फिर मिलेंगे किसी दूसरे चैप्टर के वन सॉट के साथ और वो होगा थर्मो कमिष्टी यह थर्मो डायनमिक्स था थर्मो कमिष्टी के वन सॉट के साथ अगले बार मिलेंगे ठीक है अपना ध्यान लखेगा पढ़ाई करते रहेगा बाई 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 बच्चों बाई परॉप्चों